टेली प्राइम का परिचे किसे भी बिजनेस को ठीक धंग से चलाने के लिए उससे लाब कमाने के लिए ये आवश्यक है कि हम सही तरीके से उसका हिसाब किताब रखें पहले ये काम पूरी तरह से मैनुवल होता था यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे वर्तमान में अकाउंटिंग से संबंधित पूरा काम कम्पिटर की सहता से हो रहा है साथी व्यवसाय से संबंधित अधिक्तम गतिविधियां भी कम्पिटर की सहता से ही संचालित की जा रही है पहले हम जो manual accounting कई घंटों या कई दिनों तक करते थे अब वो computer की सहायता से बिना किसी गलती के कुछ ही मिंटों में हो जाती है बारत में GST लागू होने के बाद तो इस field में अपार संभावनाएं पैदा हो गई है computer पर accounting करने के लिए हमें accounting software के मदद लेना होती है और टेली उसी प्रकार का एक software है टेली accounting software की सबसे खास बात ये है कि इस पर काम करना बहुत ही आसान है भारत और बाहर के कई देशों में ये सबसे ज्यादा लोग प्रिय accounting software है टेली company ने accounting को सरल बनाने के उदेश्य से समय समय पर accounting software के नए नए वर्जन निकाले है अभी टेली का सबसे latest वर्जन टेली प्राइम है टेली प्राइम को काम करने की दृष्टी से बहुत ही सरल बनाया गया है और इसमें काम की गती को भी काफी तेजी प्रदान की गई है इस वीडियो सिरीज में हम आपको टेली प्राइम पर काम करना सिखाएंगे अब बात करते हैं objective of teaching टेली प्राइम यानि टेली प्राइम सिखाने के उदेश्य की टेली सिखानी का हमारा पहला उदेश्य तो ये है कि जो commerce background के या बिना commerce background के वेक्ती हैं उनको computer accounting सिखाई जाए जो commerce के विद्यार्थी हैं या commerce background के हैं उनको तो commerce की basic जानकारी होती है उनके लिए computer पर accounting करना आसान भी होता है पर हमारा उदेश्य ये है कि जो बिना commerce background के वेक्ती या विद्यार्थी हैं वे भी इन वीडियोस को देख करके टेली पर आसानी से computer accounting करना सीख सकें हमारा दूसरा उदेश्य है रोजगार प्राप्ती में सहायता प्रदान करना ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा पढ़ाई नहीं कर पाए हैं वो भी अगर computer accounting सीख लेते हैं तो accounting का काम कर सकते हैं इस प्रकार से टेली उनको रोजगार प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है चुकि पहले manual accounting होती थी तो जो लोग शुरू से manual accounting करते आये हैं उनको computer पर accounting करना थोड़ा सा कठिन लगता है हाला कि उनको accounting कैसे करना है ये तो आता है पर computer accounting कैसे किया जाए या टेली software का उप्योग करके accounting कैसे किया जाए ये नहीं आता है उनको भी इससायता मिल जाए ये हमारा उत्देश्य है साथ ही अगर आपका अपना कोई छोटा मुटा बिजनस है तो उसकी accounting आप स्वयम कर सकें उसमें भी ये वीडियो आपके मदद करेंगी अब हम आपको बताते हैं basis of teaching टेली प्राइम यानी टेली प्राइम सिखाने के अधार के बारे में यहां हमारा टेली सिखाने का अधार है simplicity यानी सरलता हमसी कोशिश की है कि टेली को एक सिरे से ना सिखाते हुए जो सरल चीज़ें है वे पहले सिखाई जाए जैसे कि school में जब कोई छोटा बच्चा जाता है और उसको ABCD लिखना सिखाया जाता है तो सबसे पहले ये दियान रखा जाता है कि शुरू में A से लेकर Z तक ना सिखाते हुए जो अक्षर उसके लिए बनाना आसान होते हैं वो पहले सिखाया जाते हैं और relatively जो थोड़े कठिन हैं वो बाद में सिखाये जाते हैं उसी तरह हमने भी टेली सिखाने का आधार सरल्टा को रखा है जो चीजें सरल हैं वे पहले सिखायी जाए और फिर धीरे-धीरे कठिन की और बढ़ा जाए इसलिए हमने shortcut जिसमें कठिनाईया या complexity ज्यादा हो उसके स्थान पर थोड़ा long route लिया है हमने कोशिश की है कि भले ही रास्ता थोड़ा लंबा हो पर आसान हो और आपको टेली सोफ्ट्वेर पर काम करना सरल लगे मुश्किल ना लगे हम आपको fear free यानी भैरहित बनाना चाहते हैं टेली पर काम करने में आपको डर ना लगे घबराहट ना हो या ऐसा ना लगे कि टेली सीखना बहुत मुश्किल काम है इस आधार को ध्यान में रखते हुए हमने अपनी वीडियोस को इस तरह से बनाने का प्रयत्न किया है कि ये simple हो, ज्यादा explanatory हो, जिसमें कि अच्छे से सभी बाते समझाई गई हो जैसा कि अभे हमने आपको बताया टेली सिखाने का हमारा आधार सरलता यानी simplicity है और इसी आधार पर हमने टेली प्राइम सिखाने के काम को अलग-अलग स्तर यानी levels में पाट दिया है पहला है basic level basic level के कुछ वीडियोस में हम आपको बताएंगे कि accounting क्या है, इसका basic क्या है इसके आधार पर काम कैसे किया जाता है और इसके बाद हम टेली पर काम प्रारम करेंगे जिसमें टेली से संबंधित सरल पर आवश्यक जनकारिया होंगी यहाँ पर हम टेली में बहुत ज्यात गहराई में नहीं जाएंगे बेसिक लेवल पर आप जो सीखेंगे उससे आपको पता चलेगा कि टेली सॉफ्ट्वेर को यूज करना इतना कठिन नहीं है जितना लोग समझते हैं यह बड़ा ही आसान है दूसरा लेवल है intermediate लेवल इस लेवल पर accounting के वे सारे काम आ जाएंगे जो कि एक accountant के तौर पर आपको regularly करना होते हैं यानि जिस तरह से किसी भी business का account maintain करना होता है वो सारी बातें आप इस लेवल पर सीख पाएंगे तीसरा है advanced level इसमे managerial level पर काम आने वाली जानकारियां होंगी यह उन लोगों के लिए भी उप्युक्त है जिनका खुद का business है और वे इस लेवल में सिखाई जाने वाली reporting सीख कर अपने business की पूर्ण जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं जो लोग टैली सीखना चाहते हैं निश्चत रूप से उन्हें मालूम है टैली एक accounting software है पर क्या आप जानते हैं accounting क्या है उसको कैसे करते हैं उसके क्या सद्धानत हैं उसके क्या लाब है इत्यादी शायद कुछ लोग जानते हैं और कुछ नहीं इसलिए हम टैली सिखाना शिरू करने से पहले प्रारंभ की कुछ वीडियोज में बहुत ही सरल तरीके से accounting से संबंधित कुछ पेसिक जानकारी जो हमें टैली सिखानी के लिए आवश्यक लगी उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं और हमारे ख्याल से टैली में काम करने के लिए ये जरूरी भी है कहते हैं ना foundation यानि new मजबूत होती है तो building भी मजबूत होती है चलिए पहले समझ लेते हैं accounting क्या है किसी व्यापार या व्यवसाई के विट्टिय यानि financial लेंदेन का लिपिपध रिकॉर्ड रखने उसका वरगी करन यानि classification करने सारांश प्रस्तुत करने और उसका विवरेंड यानि report तयार करने और उनका analysis करने की कला को ही accounting कहते हैं हम इस वीडियो सिरीज में आगे बढ़ते हुए इन सभी बातों को एके करके समझेंगे यहाँ पहले हम इस lesson में उप्योग होने वाले technical शब्दों के अर्थ समझ लेते हैं सबसे पहले समझते हैं व्यापार यानि trade क्या है लाब कमाने के उद्देश से किया गया वस्तूओं का क्रे या विक्रे व्यापार कहलाता है अब हम देख लेते हैं पेशा यानि profession क्या है आय अर्जित करने के लिए किया गया कोई भी काम या कोई भी साधन जिसके लिए पूर्व प्रशिक्षन की आवशिक्ता होती है वो पेशा कहलाता है डॉक्टर, वकील, शिक्षक, इंजिनियर आदी द्वारा किये गए काम पेशा कहलाते है अगली टर्म है व्याफसाय यानि बिजनिस ऐसा कोई भी वैदानी काम जो आय या लाभ प्राप्त करने के उदेश से किया गया हो व्याफसाय कहलाता है व्याफसाय एक व्याफक शब्ध है जिसके अंतरगत उत्पादन, वस्तू या सेवाओं का क्रे, विक्रे, बैंक, बीमा, परिवहन, कम्पनियां आदी आते हैं व्याफार वो पेशा भी इसी के अंतरगत आते हैं अब बात करते हैं ट्रंजिक्षन यानी लेंदेन की व्याफसाय में माल, मुद्रा या सेवा के पारस्परिक व्यावार या आदान प्रदान को लेंदेन कहते हैं और ये सभी मुद्रा द्वारा मापे जाते हैं चुंकि ये मुद्रा से संबंदित हैं, इसलिए इन्हें financial transaction भी कहते हैं। इसमें मुद्रा का भुकतान तुरंत या भविश्य में हो सकता है। जब सौदे का तुरंत भुकतान किया जाता है, तब वह नकद लेंदेन यानि cash transaction कहलाता है। और जब भुकतान भविश्य में किया जाता है, तब उसे उधार लेंदेन यानि credit transaction कहते हैं। अब समझते हैं माल यानि goods किसको कहते हैं। माल उस वस्तू को कहते हैं जिसका क्रे, विक्रे या व्यापार किया जाता है। माल के अंदर खत वस्तू के निर्माण है तू, प्राप्त, कच्ची सामगरी, अर्ध, निर्मित, सामगरी या तयार वस्तूएं भी हो सकती हैं। उदारन के लिए वस्त्र विक्रेता द्वारा खरीदा गया कपड़ा, शक्कर मिल द्वारा खरीदा गया गन्ना व निर्मित शक्कर, फर्नीचर के व्यापारी द्वारा फर्नीचर बनाने के लिए खरीदी गई लकडी व तयार फर्नीचर, अनाज के व्यापारी द्वारा खर परिदा गया माल, क्रेय या खरीदी कहलाता है। व्यापार में माल को नकत या उद्हार खरीदा जा सकता है जिसे कैश पर्चस या credit पर्चस कहते हैं. यहाँ एक बात का ध्यान रखें व्यापारी जिस भी वस्तु का व्यापार करता हो उसके अलावा यदि कोई अन्य वस्तुएं खरिता है तो वो खरीदी पर्चिस नहीं कहलाएगी जैसे यदि कोई कपड़ा व्यापारी व्यापार के लिए कपड़ा खरिता है तो यह पर्चिस के अंतरगत आएगा पर यदि वो अपनी दुकान के संचालन के लिए कंप्यूटर खरिता है तो यह पर्चिस के अंतरगत नहीं आएगा क्योंकि उसने ये computer अपनी दुकान को संचालित करने के लिए खरीदा है बेचने के लिए नहीं किसी भी व्यापार में कोई माल लाब कमाने के उद्धेश से बेचा जाता है तो ये sales कहलाता है व्यापार में माल को नकद या उधार बेचा जा सकता है जिसे cash sales या credit sales कहते है नकद और उधार विक्रे को मिला कर कुल विक्रे यानि total sales को turnover कहा जाता है यहां महतुपुन बात ये है कि हमारा व्यापार जिन वस्तू या सिवाओं का है उनकी अलावा जो भी बेचा जाता है वो sales या विक्रे नहीं कहलाता है उधारन के लिए माल लीजे आपका electronics आइटम का showroom है और आप electronics का सामान बेचेंगे तो इसे sales कहा जाएगा लेकिन यदि आप अपने showroom का पुराना furniture बेचते हैं तो ये sales नहीं कहलाएगा अगली term है राजस्व यानि revenue revenue से आशय ऐसी राशी से है जो माल अथवा सेवाओं के विक्रे से नियमित रूप से प्राप्त होती है साधी व्यवसाई के दिन प्रतिदिन के क्रिया कलापों से प्राप्त होने वाली राशियां जैसे किराया, ब्याज, कमीशन, डिसकाउंट आदी भी revenue कहलाते हैं आई यानि income एक व्यक्ति या संगठन की आई यानि income वो धन है जो वो कमाते हैं या प्राप्त करते हैं वैसे आई एक व्यापक शब्द है इसमें लाभ भी शामल रहता है आई दो प्रकारकी होती है प्रत्यक्ष आई यानि direct income इसके अंतरगत ऐसी सभी प्राप्तियां आती हैं जो हमारे मुख्यकारे से प्राप्त होती हैं जैसे व्यापार के स्थिति में यदि आप कुछ बेच रहे हैं तो उसका जो भी मुल्य प्राप्त हो रहा है वो direct income में आएगा मालीजे आपका मुख्य व्यापार कपड़े का है तो कपड़े की सेल्स से होने वाली प्राप्ति आपकी direct income कहलाएगी दूसरी तरह की आए होती है अप्रत्यक्ष आए यानि indirect income मुख्य व्यबसाई के अलावा जो भी इंकम होती है वो अप्रत्यक्ष आय यानि इंडिरेक्ट इंकम क्यालाती है उधारन के तौर पर यदि आपका कपड़े का व्यापार है तो उससे प्राप्थ होने वाले आय के अतिरिक्त जो भी आय होती है जैसे आपने कुछ गोदाम किराये पर दिये हुए हैं तो उनका किराया या फिर आपने कुछ रुप्या बाजार में उधार दिया हुआ है तो उससे प्राप्थ होने वाला व्याच आपकी इंडिरेक्ट इंकम कहलाएंगे अगली time जो हम आपको समझाने जारे हैं वो है व्य यानि expenses एक व्यक्ति या संगठन का व्य यानि expenses वो धन है जो हम अपने काम के दौरान कुछ करते हुए खर्च करते हैं ये वी दो प्रकार का होता है पहला है प्रत्यक्ष व्य यानि डिरेक्ट इंक्स्पेंस इसके अंधरकरत हमारे मुख्यकारे से संबंदें जो भी सीधे खर्च होते हैं वे आते हैं जैसे व्यापार के स्थिती में यदिया बेचने के लिए कुछ खरीटते हैं या खरीदे हुए माल पर सीधे कोई खर्च करते हैं तो उस पर जो भी धन खर्च होता है वो प्रत्यक्ष व्याय यानि डिरेक्ट एक्सपेंसिस कहलाता है उधारण के लिए आपका मुख्य व्यापार कपड़े का है तो आप जो कपड़ा खरीते हैं उसका मूलिफ उसे अपने गो डाउन या फैक्टरी तक लाने के लिए जो गाड़ी भड़ा देते हैं यदि कपड़े पर कोई एम्ब्रोइडरी करते हैं यानि कपड़े को बेचने योगी बनाने के लिए जो भी खर्चा करते हैं ये सब खर्चे आपके डारेक्ट एक्सपेंसिस माने है सरल शब्दों में कह सकते हैं मुख व्यावसाइसे संबंदित जो भी सीधे खर्च होते हैं उनको छोड़कर शेश सभीktor इसके अंदर गताते हैं जैसे व्यवसाई या व्यापार को चलाने में सहयोग करने के लिए जो भी खर्च होते हैं जैसे ओफिस से संबंधित कर्मचारियों की तंख्वा, ओफिस का बिजली बिल, स्टेशनरी खर्च, टेप्रिसियेशन, इत्यादी. अगली टर्म है इंटरिस्ट, यानि ब्याज. व्यापार में जब हम किसी से कर्ज लेते हैं या फिर किसी को लोन देते हैं, तो उस लोन राशी के उप्योग के बदले में लोन देने वाले को एक निश्यत तर से प्रतिफल, यानि कंसिडरेशन के रूप में कुछ राशी देन पड़ सकता है. इसके विपरेद यदि हमने किसी कस्टमर को लंबी अवधी के लिए उधार माल बेचा, तो उस पर हम ब्याज ले सकते हैं. फिर है छूट, यानि डिसकांट. व्यापारी द्वारा अपने ग्रहकों को दी जाने वाली छूट या रियायत को ही डिसकांट कहत हैं. जब हमें किसी से डिसकांट प्राप्त होता है, तो उसे डिसकांट रिसीवड कहते हैं, और जब किसी को डिसकांट दिया जाता है, तो उसे डिसकांट अलाउट या डिसकांट गिवन कहा जाता है. ये डिसकांट दो प्रकार का हो सकता है. पहला है व्यापारिक यानि Trade Discount व्यापारी माल बेशते समय ग्राहक को माल के मुल्ले में कुछ राशी कम करता है या बिल की राशी में से कुछ राशी कम करता है इस तरह के छूट को बिल में ही कम कर दिया जाता है इसे ही Trade Discount कहते है प्राया ये छूट ग्राहकों को अधिक माल खरीदने के लिए प्रेरित करने के लिए दी जाती है दूसरा है नकत बट्टा यानि cash discount व्यापारिक चलन के अनुसार प्रते ग्राहक को एक निश्यत अवधी में भुकतान करने के सुविधा प्रदान की जाती है अगर ग्राहक निश्यत अवधी के पहले ही भुकतान कर दे तो उसे कुछ शूट दी जाती है जिसे cash discount यानि CD भी कहा जाता है प्राय ये discount प्रतिशत के रूप में दिया जाता है जैसे 2% cash discount या 3% cash discount त्यादी cash discount के लालच में ग्राहक शीग्र भुकतान करने के लिए प्रुचसाहित होता है अब आता है commission जब किसी व्यक्ति या संस्था को किसी का काम करने जैसे कुछ खरीदने या बेचने में सहायता देने या आने कोई काम करने के प्रतिफल स्वरूप कुछ पारिश्रमिक मिलता है तो उसे commission कहते हैं कई बार विक्रेटा अपने कर्मचारियों को सेल बढ़ाने के लिए प्रोचसाहित करने के लिए भी तनख्वा के साथ इस तरह का commission देता है या पारिश्रमिक साधारन तया निश्चित प्रतिशत से दिया जाता है पर कभी-कभी यह निश्चित राशी में भी दिया जा सकता है अगली term है सेवा यानि service वर्तमान में सेवा का अर्थ बड़ा व्यापक हो गया है अपने website में हम कई प्रकार की सेवाओं का उप्यो या उपभोग करते हैं जैसे हम अपने computer supplier से अपना computer सुधरवाते हैं या computer में कोई नया software इंस्टॉल करवाते हैं तो यह उसके द्वारा दी गई सेवाए हैं इसे तरह मान लीजिए हमने किसी electrician से अपने यहाँ AC ठीक करवाया तो यह भी उसके द्वारा दी गई सर्विस ही है ग्राहक यानि customer हम जिसे माल बेचते हैं वो हमारा customer कहलाता है विक्रेता यानि supplier हम जिससे माल खरीते हैं उसे supplier कहते हैं हम सभी जानते हैं कि पहले accounting manually होती थी यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे और अब ये computer की साहता से होता है पर इसके मूलभूत तत्वों में कोई परिवर्टन नहीं हुआ है आईए पहले कुछ वीडियोस में हम समझ लेते हैं कि जो manual accounting होती थी वो किस तरह होती थी साथ ही ये भी देख लेते हैं कि accounting computerized होने से क्या फर्क पड़ गया है व्यापार या व्यवसाय में जब भी कोई वित्ती यानि financial transaction होते हैं तो उनका record रखने के लिए हमें उन्हें कहीं लिखना होता है संसारभर में इसके लिए अलग-अलग पथतिया हैं जिनमें सबसे महत्पून और scientifically proven है double entry system यानि दोहरा लेखा प्रणाली जैसा कि नाम से ही सपष्ट है इसमें प्रत्यक लेंदेन दो खातों को प्रप्धावित करता है एक खाता पाने वाला होता है और दूसरा खाता देने वाला होता है और इसमें प्रत्यक लेंदेन के लिए समान राशी एक खाते के नामपक्ष यानि देविट साइट और दूसरे खाते में जमापक्ष यानि क्रेडिट साइट में लिखी जाती है जैसे हमने बैंक से 10,000 रुपए नगर निकाले अब यहाँ पर दो खाते प्रभावित हुए है नकद यानि कैश और बैंक इसकी एंट्री इस प्रकार होगी चित्र में आप देख रहे हैं कि दो खाते प्रभावित हुए है जिसमें देने वाला बैंक अकाउंट है और पाने वाला कैश अकाउंट है और दोनों पक्षों में जो राशी लिखी गई है वो समान है एक खाते को debit किया गया है और एक खाते को credit किया गया है यहाँ आपके मन में तीन सवाल उठेंगे पहला खाता क्या होता है तो इसका जवाब हम आपको अगली वीडियो में विस्तार से देंगे दूसरा कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit होगा इसके कुछ नियम हैं जिनने हम आपको Golden Rules of Accounting में आगे बताएंगे और तेसरा आप ये जो प्रारूप देख रहे हैं उसके बारे में हम आगे जर्णल के अंतरकत विस्तार से समझाएंगे यहाँ पहले हम इस लेसन में उपयोग होने वाले टेक्निकल शब्दों के अर्थ समझ लेते हैं लेंदार यानि Creditor वो व्यक्ति या संस्था जो किसी अन्य व्यक्ति या संस्था को उधार माल या सेवाएं बेचती है या रुप्या उधार देती है रिनदाता या लेंदार यानि Creditor कहलाती है लेंदार को भविश्य में रिनी से धनराशी प्राप्त होना होती है संख्शेप में जब हम किसी से उधार माल खरीदते हैं तो वो हमारा Creditor कहलाता है उधारन के लिए पारस ने राहुल से 10,000 रुपय का माल उधार खरीदा यहां पारस की बुक्स में राहुल Creditor कहलाएगा अब हम समझते हैं देंदार यानि डेटर के बारे में वो व्यक्ति या संस्था जो किसी अन्ध्य व्यक्ति या संस्था से उधार माल या सेवाई खरीदती है या रुपया उधार लेती है रिनी या देंदार यानि डेटर कहलाती है देंदार को भविष्य में एक निश्चित दिन यानि एक निश्चित अवधी के बाद पैसा चुकाना होता है संग्शेप में जब हम किसी को उधार माल बेचते हैं तो वो हमारा डेटर कहलाता है उधारन के लिए अनिल ने राज को 5000 रुपे का माल उधार बेचा यहां अनिल की बुक्स में राज डेटर कहलाएगा और राज की बुक्स में अनिल क्रेडिटर कहलाएगा अब हम समझते हैं पूंजी यानि कैपिटल के बारे में व्यापार का स्वामी यानी ओनर जो रुप्या माल या संपत्ती व्यापार में लगाता है उसे पुझी कहते हैं व्यापार में लाब होने पर पुझी पढ़ती है और हानी होने पर पुझी घटती है यहां एक बहुत महतुपुन बात ध्यान रखें कि अकाउंटिंग में व् व्यापार के लिए ओनर द्वारा लगाई गई पूंजी व्यापार के लिए कर्ज है उदारण के लिए विकास ने 20,000 रुपए नकद और 10,000 के माल से कपड़े का व्यापार प्रारंब किया तो ऐसी इस्थिती में उसकी व्यापार में लगी हुई इस पूंजी की राशी 30,000 रुपए होगी अब हम देखते हैं कि स्वामी यानि ओनर कोन होता है वो व्यक्ति या व्यक्तियों का समूँ जो व्यापार में आवश्यक पूंजी लगाते हैं व्यापार का संचालन करते हैं व्यापार की जोखिम सहन करते हैं तथा लाब और हानी के अधिकारी होते हैं व्यापार के स्वामी कहलाते हैं यदि किसी व्यापार का स्वामी या मालिक एक व्यक्ति है तो वह एका की व्यापारी यानि प्रॉपराइटर कहलाता है और यदी मालिक दो या दो से अदिक व्यक्ती हैं, तो साजेदार यानी partners कहलाते हैं, पर यदी बहुत से लोग मिलकर संगठित रूप से कंपनी के रूप में कारे करते हैं, तो वे उस कंपनी के अन्शधारी यानी share holders कहलाते हैं. अगली परिभाशा है आहरन यानि drawings व्यापार का स्वामी अपने निजी खर्च के लिए समय समय पर व्यापार में से जो रुपिया या माल निकालता है वो उसका आहरन या निजी खर्च कहलाता है उदारन के लिए यदि कोई व्यापारी दुकान के कैश में से अपने निजी खर्च के लिए 500 रुपे निकाल लेता है तो ये उसकी drawings कहलाएंगी संपत्ति यानि assets व्यापार या व्यावसाई की ऐसी समस्त वस्तुएं जो व्यापार या व्यावसाई के संचालन में सहयक होती है और जिन पर व्यावसाई का स्वामित्व होता है संपत्ति कहलाती है ये दो प्रकार की होती है स्थाई संपत्तियां और चालू संपत्तियां स्थाई संपत्ती यानि Fixed Assets से आशे उन संपत्तियों से है जो व्यावसाय में दीरककाल तक रखी जाने वाली होती है यानि जिनका लाभ व्यापार में कई वर्षों तक मिलता रहता है और जो पुना विक्रे के लिए नहीं होती है उदारन के लिए जमीन, बिल्डिंग, फरनीचर, कम्प्यूटर, वाहन, मशीन, आदी और चालू संपत्ती से आशे उन संपत्तियों से है जो आम तोर पर एक वर्ष से कम समय में उप्योग की जाती है यानि जो लंबे समय तक व्यापार में नहीं रहती है जैसे नकदी या जिन्हें आसानी से नकदी में बदला जा सके जैसे देंदार, बैंक बलेंस, स्टॉक, इत्यादी अब हम बात करते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज की वे सभे रिण या लोन जो व्यापार को आन्य व्यक्तियों अथवा अपने स्वामी या स्वामियों को चुकाने होते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज कहलाते हैं ये दो प्रकार के होते हैं स्थाई दायत्व यानि Fixed Liabilities जिने हम लंबी अवधी की देंदारियां यानि Long Term Liabilities भी कहते हैं और चालू दायत्व यानि Current Liabilities जिने हम कम अवधी की देंदारियां यानि Short Term Liabilities भी कहते हैं इस्थाई दायत्व से आशय ऐसी देंदारियों से है जिनका भुकतान दीर्गकाल के पश्चात या व्यापार की समापती पिर करना होता है, जैसे दीर्गकाल इन रिंड, लॉंग टर्म लोन, पूंजी, बिल्डिंग या लेंट को गिर्वी रखकर बैंक से लिया हुआ लॉ व्याय एक साल से कम समय में चुकाना होती है, यानि ये अस्थाई होती है, और व्यापार संचालन में घट्ती बढ़ती रहती है, जैसे अल्ब कालिन रिंड, यानि शॉट्टम लोन, लेंदार, बैंक लोन, सीसी लिमिट यानि कैश क्रेडिट लिमिट आदि, अब हम बात क मुल्य का भुकतान अभी तक नहीं किया गया है, जैसे कि वर्ष समाप्ति पर कर्मिचारी की सालरी बाकी है, या मकान मालिक का किराया बाकी है, यानि देना है, किन्तु दिया नहीं गया है, तो वर्ष समाप्ति पर इसका प्रोविजन करना होगा, इस तरह के प्रावधान क को अदत्त व्याय कहते हैं अब हम बात करते हैं मुल्य रास यानी डप्रिसियेशन की किसी वस्तु या संपत्ति के उप्योग से समय वितीत हो जाने पर मुल्यों में परिवर्तन से नश्ठ हो जाने या अन्य किसी कारण से जब संपत्ति के मुल्य में कमी आ जाती है तो इस वाली कमी को depreciation कहते हैं उदारन के लिए हमारे पास कोई machine है और हम उसका लगातार उप्योग कर रहे हैं इस उप्योग से उसका मुल्य कम हो जाएगा मुल्य की यही कमी मुल्य रास या घिसारा या depreciation कहलाती है अब हम समझ लेते हैं वित्तिय वर्ष यानी financial year को यह बारा मां क होती है जिसका हम लेखा जुखा प्रस्तुत करते हैं चूंकि यह अवधी 12 मां की होती है इसलिए एक वर्ष कहलाती है हमारे भारत में यह अवधी यानी वित्तिय वर्ष एक अप्रेल से प्रारंभ होकर 31 मार्च को समाप्त होता है उदारन के लिए 1 अप्रेल 2020 से कहेंगे चले आगे बढ़ते हैं जैसा कि हमने आपको इस वीडियो के आरंभ में बताया कि डबल एंट्री सिस्टम में हर लेंदेन दो खातों को प्रभावित करता है तो पहले हम यह समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति, विशेश, वस्तु, सेवा या आयव इत्यादी से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमानुसार रखे जाते हैं तो उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसी भी खाते के दो पक्ष होते हैं डेबिट साइट यानि नाम पक्ष और क्रेडिट साइट यानि जमा पक्ष debit side बाईं तरफ होता है और credit side दाईं तरफ होता है हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से एक लाख रुपए उधार लिए और टुकडों में उसे वापस चुका दिए देखिए राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा यहां आप देख सकते हैं जब हमें राम से रुपए प्राप्थ हुए हैं तो हमने उन्हें credit side में लिखा है और जब हमने राम को रुपए वापस किये हैं तो उन्हें debit side में लिखा है पहले हम यह समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति, विशेश, वस्तू, सेवा या आयवे इत्यादी से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमानुसार रखे जाते हैं तो उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे पर खाते के दो पक्ष होते हैं डेबिट साइड यानि नामपक्ष और क्रेडिट साइड यानि जमापक्ष डेबिट साइड बाई तरफ होता है और क्रेडिट साइड दाई तरफ होता है हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से एक लाख रुपए उधार लिए और टुकडों में उसे वापस चुका दिये देखे राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं जब हमें राम से रुपए प्राप्थ हुए हैं तो हमने उन्हें credit side में लिखा है और जब हमने राम को रुपए वापस किये हैं तो उन्हें debit side में लिखा है खाते तीन प्रकार के होते हैं व्यक्तिगत खाते यानि personal accounts व्यक्ति, संस्था या उनके प्रतिनिधी से संबंधित खातों को व्यक्तिगत खाते कहते हैं इन्हें तीन श्रेणियों में बाटा गया है पहला है प्रकृतिक या स्वाभविक खाते यानि natural personal accounts सुरिष्टि के सुरिजन के द्वारा व्यक्ति बना है ये प्रकृति प्रदत है अता सभी व्यक्तियों के नाम से संबंधित खाते जैसे राम, श्याम, मोहन, व्यापार के स्वामी का पुंजी खाता इत्यादी खाते इसी श्रेणी में आएंगे दूसरा है कृत्रिन खाते यानि artificial personal accounts कृत्रिन खातों में व्यवसाय से जुड़ी हुई निगम और संस्थाओं से संबंधित खाते आते हैं बीमा, बैंक, व्यापारिक संस्था सभी लेंदार और देंदार इत्यादी तीसरा है प्रतिनिधित्व खाते रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट्स प्रतिनिधित्व खाते व्यक्तिया समों का प्रतिनिधित्व करते हैं जैसे अधत यानि आउटस्टेंडिंग वेतन का खाता जो उस कर्मचारी के खाते का प्रतिनिधित्व करता है जिसकी सैलरी ड्यू हो चुकी है यानि देना थी पर दी नहीं गई, सिर्फ उसका प्रोवीजन कर लिया गया है ये तो हमने बात की परस्वनल अकाउंट्स की, अब हम देखते हैं दूसरी प्रकार के खाते जिनको हम कहते हैं रियल अकाउंट्स यानि वास्तविक खाते फरनीचर अकाउंट, वीकल अकाउंट, मशीनरी अकाउंट, कैश अकाउंट इत्यादी। दूसरा है इसमें अमुर्द खाते यानि इन टैंजिबल रियल अकाउंट। जिन संपत्तियों को छुआ न जा सके उन्हें अमूर्थ संपत्तियां कहते हैं और इनके खातों को अमूर्थ खाते जैसे goodwill, trademark, patents, copyrights, इत्यादी तीसरे टाइप के खाते हैं नाम मात्र के खाते यानि nominal accounts ऐसे खाते जो income, expenses, profit और loss से संबंधित होते हैं nominal accounts कहलाते हैं जैसे की purchase account, sales account, interest account, discount allow, discount to receive, salary account, depreciation account, advertisement, expenses, insurance account, इत्यादी इस तरह के खातों की अवधी मात्र एक वर्ष रहती हैं वर्ष के अंत में इस तरह के सभी खातों को trading and profit and loss account में transfer करके बंद कर दिया जाता है trading and profit and loss account क्या होता है इसके बारे में हम आपको आगे आने वाली वीडियो में बताएंगे जब कोई transaction होता है तो सबसे पहले देखा जाता है कि transaction में प्रभावित होने वाले दोनों खाते कौन से हैं और किस प्रकार के हैं और फिर कुछ नियमों के अनुसार जिने golden rules of accounting कहते हैं किस खाते को debit और किस खाते को credit करना है ये निरने करना होता है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि खातें तीन प्रकार के होते हैं तो आईए पहले इन तीनों टाइप के खातों के लिए golden rules of accounting को समझ लेते हैं सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिकत खातों के लिए नियम यानि rules for personal accounts ये नियम है पाने वाले को debit करो यानि debit the receiver और देने वाले को credit करो यानि credit the giver वास्तविक खातों के लिए नियम है जो वस्तु व्यापार में आए उसे debit करो मतलब debit what comes in और जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो यानि credit what goes out nominal accounts यानि नाम मात्र के खातों के लिए नियम है सभी खर्च एवा महानियों को debit करो मतलब debit all expenses and losses और सभी आय और लाभों को credit करो यानि credit all incomes and gains अभी जो हमने golden rules बताए उनमें जो terms आई है उसमें से income और expenses के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं अब हम losses और gains के बारे में बता देते हैं सबसे पहले देखते हैं हानी यानि losses क्या होते हैं जब व्याय या खर्च मतलब expenses राजस्व यानि revenue से अधिक होते हैं तो व्याय का आधिक यानि ज्यादा खर्च हानी कहलाता है जो पूंजी में प्रिथी की बजाय कमी करता है इसे एक उधारन से समझ लेते हैं माल लीजे हमें revenue के रूप में 10,000 रुपे प्राप्त हुए और इस revenue को प्राप्त करने के लिए हमने 12,000 रुपे खर्च कर दिये इसका मतलब यह हुआ कि हमें 2,000 रुपे की हानी हुई पूंजी पर इसका प्रभाव यह होगा कि पहले हमारी पूंजी एक नाख रुपे थी जो अब 2,000 रुपे घटकर 98,000 र अधिक होता है तो राजस्व की यह जो अधिकता है वो लाप कहलाती है यह एक प्रकार की मौद्रिक प्राप्ती है जो व्यवसाई के व्यभार के फलस्वरू प्राप्त होती है जैसे हमें revenue के रूप में 2,000 रुपे प्राप्त हुए और इस revenue को प्राप्त करने के लिए हमन देड़ लाख रुपए खर्चा के तो इन दोनों का पचास हजार रुपए का अंतर लाब यानि प्रॉफिट कहलाएगा पूंजी पर इसका प्रभाव यह होगा कि पहले हमारी पूंजी एक लाख रुपए थी जो आप पचास हजार रुपए बढ़कर देड़ लाख रुप तो उसमें से मूल लागत कम करने के बाद जो बशता है वो गेन कहलाता है जैसे हमारी कोई संपत्ती जिसका बही खातों में 8000 रुपए मूल ले था उसे हमने 10,000 रुपए में बेचा यानि हमें 2000 रुपए की प्राप्ती हुई यह जो प्राप्ती है वो आमदनी यानि गेन कहलाएगी तो यहां आपने देखा कि आमदनी में राजस्व में से केवल कॉस्ट घटाई जाती है जबकि लाग निकालने के लिए राजस्व में से मूल लागत के साथ अन्य खर्चे भी घटाए जाते हैं आगे बढ़ने से पहले एक बार दोहरा लें कि अभी तक हमने आपको क्या-क्या बताया है शुरू से लेकर अभी तक के वीडियोस में आपने जाना कि अकाउंटिंग क्या है डबल एंटुरि सिस्टम क्या है अकाउंट क्या है ये कितने प्रकार के होते हैं और गोर्डन र accounting की process को समझना शुरू करेंगे जिसमें सबसे पहले किसी transaction से प्रभावित होने वाले खातों को पहचानना उसके बाद ये देखना कि खाते किस प्रकार के हैं और कौन सा खाता debit होगा कौन सा खाता credit होगा और साथ ही समझेंगे journal क्या है और उसमें entry कैसे करते हैं आईए अब ह एक website आरंभ किया जिसमें कुछ transaction हुए हैं जिने हमने अपनी सामन्य भाषा में लिख लिया है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंभ करने के लिए एक लाख रुपए नकट पुंजी यानि कैपिटल लाए पाँच अप्रेल को हमने बीस हजार रुपए स्टेट बैंक आफ इंडिया में नकट जमा करके खाता खुला 6 अप्रेल को राम शर्मा को नकट 2,000 रुपए उधार दिये और 6 अप्रेल को ही व्यापार के लिए 51,000 रुपए का माल नकट खरीदा 6 अप्रेल को हमने जो माल खरीदा था उसका गाड़ी भाड़ा 100 रुपए नकट दिया जो माल हमने खरीदा था 7 अप्रेल को उसे 75,000 रुपए में नकट बेश दिया 9 अप्रेल को हमने 10,000 रुपए नकट देकर एक मुबाइल खरीदा 10 अप्रेल को हमने State Bank of India का 3,000 रुपए का चेक देकर साइकल खरीदी 11 अप्रेल को हमने 5,000 रुपए नकट अपने ओफिस का किराया दिया एक मही को हमने मोहन को अप्रेल महा की तनखवा 5000 रुपए State Bank of India के चेक से दी एक मही को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशोक ट्रेडर्स से दिलवाया था अशोक ट्रेडर्स से हमें उसका कमीशन 5000 रुपए चेक द्वारा प्राप्थ हुआ जो हमने State Bank of India के खाते में डिपॉसिट किया एक मही को हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपए का माल उधार खरीदा यह अभी हमने 1 अप्रेल से 1 मई तक के कुछ ट्रांजिक्शन्स देखे इन ट्रांजिक्शन्स के आधार पर हम मैन्यूल अकाउंटिंग के तरीके को स्टेप बाइ स्टेप समझ लेते हैं सबसे पहले हमें इन ट्रांजिक्शन की एंट्री जर्नल ने करनी होगी पर उसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि जर्नल क्या है जर्नल प्रारंभिक लेखे की उस पुस्तक को कहते हैं जिसमें व्यापारी द्वारा अपने सौदों की तिथिवार, क्रमा अनुसार तथा दोहरा लेखा प्रणाली के सिध्धानतों के अनुसार संक्षिप्त विवरिन के साथ विदिवर डेबिट तथा क्रेडिट पक्ष में एंट्री की जाती है यहां हम आपको एक जर्नल एंट्री दिखा रहे हैं जब हैं हमें जर्नल में कोई ट्रंजेक्शन रिकॉर्ड करना होता है तो उस पर काम करने के कुछ नियम है यह हमेशा ध्यान रखें, यह बहुत इमध्वकून है टैली में भी हमें इनी नियमों के अधार पर काम करना होगा यह नियम हम आपको बता देते हैं सबसे पहले आप ट्रंजेक्शन सामने रखकर यह देखें कि प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं उनका नाम क्या है या उनका क्या नाम दे सकते हैं दोनों खाते किस प्रकार के हैं जैसे परस्नल अकाउंट, रियल अकाउंट या नॉमिनल अकाउंट इन में से किस तरह के खाते हैं, इन दोनों खातों के बारे में golden rules of accounting क्या कहते हैं, यानि इन में से कौन सा account debit होगा और कौन सा credit होगा, तो ये तीन बातें आपको ध्यान में रखनी है, अब हम अपने transaction देखते हैं, हमारा पहला transaction है, एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंब करन के लिए एक लाख रुपए नकत पुझी यानि capital लाए, अब सबसे पहला सवाल है कि हमें ये देखना है कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं, transaction को धियान से देखें, यहां नकती आई है, तो ये हुआ एक खाता, अब दूसरा खाता देखते हैं, नकती क capital के परिभाशे में बताया था कि जब कोई व्यापार में कोई संपती या माल या नकती लाता है, तो ये उसकी पुझी कहलाती है, तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता, यानि इस transaction से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं, नकती यानि cash और पुझी यानि capital, अब दूसरा सवा है कि ये खाते किस प्रकार के हैं, types of account के आधर पर आपको ये निर्ने करना है, देखिए, नकती का खाता real account है, और पुझी का खाता personal account, आगे हम आपको एक list of accounts देंगे, जिससे आपको खाता किस प्रकार का है, ये ढूनने में आसानी होगी, अब तीसरा सवाल है, कौन सा खा accounting के हिसाब से देखें, तो personal account के अंतरगत पुझी आई, यानि प्राप्त हुई, तो हमें देने वाला हुआ capital account, और golden rules of accounting के आधार पर इसका नियम है, देने वाले को credit करो, मतलब capital account credit होगा, अब हम देखते हैं, दूसरा खाता, जो real account के अंतरगत cash का है, उस पर भी golden rules of accounting के क् निख लेते हैं, इसके अनुसार जो वस्तु व्यापार में आये, उसे debit करो, चूंकि cash व्यापार में आया है, इसलिए cash account debit होगा, उपरोग ताधार पर हमने ये निश्यत किया, कि journal में इस transaction की entry इस प्रकार होगी, जिसमें cash account debit होगा, और capital account credit होगा, यहाँ नीचे हमने narration भी लिखी है, narration से तातपर है किसी भी लेंदेन का संक्षिप्त विवरण, और जैसा कि आप देख भी रहे हैं, हमने journal में जो entry की है, उसमें क्या हुआ है, वो इस narration से ग्यात होता है, देखिए, journal के निश्यत प्रारूप में हमने पहले transaction को record कर दिया, और इसके बाद उपरोक्त बताए, नियमों के आधार पर हमने सभी transaction का अध्यन करके उनको भी जर्णल में record कर लिया है, अभी हमने ये जो journal में entries की हैं, उन्हें हम आगे tally में काम करते समय विस्तार से समझेंगे, आपकी जानकारी के लिए बता दें, कि tally में जर्णल का का अलग-अलग voucher के माध्यम से किया जाता है, इसे भी हम आगे समझेंगे, अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमने जो transaction record किये हैं, उनके आधार पर हम से कोई पूछे कि कुल कितने रुपे नकद आए और कितने रुपे नकद गए और कितने बचे हैं, तो हम क्या और कैसे जवाब देंगे, तो यहां हमें जर्नल में cash account से संबंधित एक-एक entry को ढूनना होगा, और फिर उनका जोड़ बाकी करके ये बताना होगा कि कुल कितने रुपे नकद आए, कितने गए और क्या बचा है, इस तरह कि जोड़ बाकी या हिसाब किताब से बचने का स् दान है कि हमने जर्नल में जो transaction entries की हैं, उन्हें छाट कर, यानि उन्हें classify करके उनकी posting संबंधित account में कर दें, इसे एक उदारन से समझ लेते हैं, जैसे कि हमारे जर्नल में cash account से संबंधित जितने भी transaction हैं, हम उन्हें छाट लेंगे, और फिर एक-एक करके उनकी posting cash account में कर देंगे, और इसे तरह journal की सभी entries छाट कर, यानि उन्हें classify करके उनकी posting संबंधित account में कर देंगे, टेली की इस video series में हमने आपको पहले बताया था कि account यानि खाता क्या होता है, चलिए एक बार फिर आपको समझा देते हैं, कि खाते क्या होते हैं, जब किसी व्यक इश्यत स्थान पर तिथी वार और नियमान उसार रखे जाते हैं, तो उसे खाता यानि account कहते हैं, किसे भी खाते के दो पक्ष होते हैं, debit side और credit side, debit side left की तरफ होता है और credit side right की तरफ होता है, हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं, जैसे हमने राम से 10,000 रुपए उधार ल किये, देखे, राम का खाता कुछ इस तरह का दिखेगा, यहां आप देख सकते हैं, जब हमें राम से रुपए प्राप्त हुए हैं, तो हमने उन्हें credit side में लिखा है, और जब हमने राम को रुपए वापस किये हैं, तो उन्हें debit side में लिखा है, जब बहुत सारे account किसी प manager कहलाएगा, हमारी पहली entry capital account से संबंधित है, तो पहले हम capital account बना लेते हैं, यह देखिए हमारा capital account बन गया है, अब हम देखते हैं कि journal में capital account से संबंधित कितनी entries हैं, जर्नल में capital account से संबंधित एक ही entry है, वह हम उसकी posting capital account में कर देते हैं, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि हम जिस भी entry की posting करेंगे, वो जर्नल में यदि credit की है, तो account में भी उसकी posting credit में ही होगी, और यदि journal में वो entry debit की है, तो account में उसकी posting debit में ही होगी, यह देखिए हमारी पहली entry में capital account एक लाख रुपए से credit हुआ है, और हम जिस account में posting करने जा रहे हैं, उसका नाम भी capital account है, तो क्या यहां capital account के अंदर एक लाख रुपए capital account के ही credit करेंगे, यह तो ठीक नहीं लग रहा है, और ऐसा करते भी हैं, तो इस account में देखने से यह मालूम नहीं पड़ता, कि हम जिस entry की posting कर रहे हैं, उसका प्रभावित होने वाला दूसरा पक्ष कौन सा है, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहां दूसरा पक्ष cash है, तो इसका समधान यह है, कि हम इसकी posting तो credit में ही करें, सिर्फ इस entry के साथ प्रभावित होने वाला जो दूसरा account है, जो कि यहां प पोस्टिंग कर दी है उसकी पहचान के लिए हम इसका कलर यलो ऐलो कर देते हैं अब हम cash account बना लेते हैं और journal में cash से संबंधित जितनी भी entries है उन्हें दे sleepy यह देखिए cash से संबंधित सारी entries को हमने highlight कर लिया है हम cash की पहली entry ले रहे हैं, यह debit की entry है तो हमें इसकी पोस्टिंग तो cash account में debit में ही करनी है, सिर्फ particular में हम दूसरे पक्ष का नाम लिख देंगे. इसे तरह cash account से संबंधित बाकी सभी entries हम कर लेंगे. हमने cash account से संबंधित सभी entries की posting कर ली हैं, और अब इसी तरह बाकी सभी account बना कर उन accounts में journal से posting कर देंगे. हमारी journal की सभी posting उनसे संबंधित accounts में यानि लेजर में हो गई है. अब हम एक बार देख लेते हैं कि कोई entry छूटी तो नहीं है. यह देखिए यहाँ पर सभी transaction पीले दिखाई पड़ रहे हैं, यानि सभी posting हो गई है. अब हम इन सभी accounts के दोनों पक्षों की जोड लगा लेते हैं. साथी दोनों पक्षों का difference भी निकाल लेते हैं. यही difference in accounts का balance कहलाता है. देखिए, capital account में एक ही entry है, इसका मतलब यही इसका balance है. अब cash account के दोनों पक्षों का जोड लगा कर, जिस और का total ज्यादा है, उसमें से कम वाला amount घटा देते हैं. यह इस खाते का balance आ गया है. इस तरह अब हम से कोई cash account के बारे में पूछे, तो हम बता सकते हैं कि हमारे पास कुल 1,75,000 रुपए आए, जिसमें से 88,100 रुपए चले गए, और 86,900 रुपए शेश हैं. अब हम इसी तरह जोड बाकी करते हुए, नीचे की और बढ़ते हैं. यह देखिये, यहाँ पर purchase account में तो entries है, इन दोनों की जोड ही इस खाते का balance कहलाएगा. अब हमने इस सारे खातों का balance देख लिया, अब आगे समझते हैं. टैली में हमें posting का काम नहीं करना पड़ता है, जब हम अलग-अलग voucher के माध्यम से journal entries करते हैं, तो उसके साथ ही posting भी अपने आप हो जाती है. आप पहले यह समझेंगे कि trial balance क्या है और उसके आवशक्ता क्यों पड़ती है? Trial balance, लेजर के सभी account से ग्याद किये गए debit तथा credit पक्षों के योग के पश्चात निकाले गए अंतर की एक सूची है. इसका मतलब यह हुआ कि trial balance हमारे द्वारा बनाए गए सभी account को summarize करता है. यदि हम से posting में कोई गलतियां हो गई हूँ, तो उन्हें भी हम trial balance के द्वारा पकड़ सकते हैं. trial balance के अवशक्ता मुख्य तया दो कारणों से होती है. पहला कारण, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने व्यवसाय का अध्यन करने के लिए सभी खातों की स्थिती एक साथ देखना चाहते हैं. यानि हमारे जितने भी अकाउंट्स हैं, उनका जो भी debit या credit balance है, वो हम एक साथ एक स्थान पर दिखना चाहते हैं. दूसरा कारण है, जैसा कि हम जानते हैं, double entry system के सिध्धनतों के अनुसार, प्रत्य एक transaction की दो जग़ एंट्री की जाती है. एक debit पक्ष में, दूसरी credit पक्ष में. दोनों पक्षों में लिखी जाने वाली रकम एक ही होती है. अब यदि हम ये जानना चाहते हैं, कि हमने double entry system की सहायता से जो journal तयार किया है, उसमें या ledger में जो पोस्टिंग की है, उसमें कोई गलती तो नहीं हुई है, तो इसके लि balance है, तो उसे debit side में, और यदि खाते का credit balance है, तो उसको credit side में लिख लेंगे. लिखने के बाद debit और credit side के दोनों पक्षों का जोड नगाने पर वो बराबर होना चाहिए. अगर दोनों पक्षों का जोड नहीं मिलता है, तो दो बाते हो सकती हैं. पहली, या तो हमने journal में दो posting करते वक्त कहीं गलती हो गई है, जिसे हम ढूंड कर यानि recheck करके दूर कर सकते हैं. आए, हमने जो लेजर तयार किया है, उनमें खातों में जो भी शेश है, उसके आधार पर trial balance sheet तयार कर लेते हैं. देखिए, हमारे capital account में credit balance एक लाख रुपए है, तो इसे हम trial balance sheet में credit में लिख लेते हैं. अब amount लिखने के बाद, लेजर से जिस amount को हमने balance के रूप में लिया है, उसे पीला कर देते हैं. इससे ये पैचानने में आसानी होगी, कि हमने इस खाते का balance trial balance sheet में लिख लिया है. इसी तरह cash account में debit balance 86,900 रुपए है, तो इसे हम trial balance sheet में debit में लिख देंगे और इसी तरह हम सभी खातों के balance trial balance sheet में लिख देंगे. चलिए, लेजर में चलकर देख लेते हैं कि कोई balance छूटा तो नहीं है. देखें, सभी balance पीले दिखाई दे रहे हैं, मतलब हमने सभी लेजर के balance को trial balance sheet में लिख लिया है. अब हम trial balance के दोनों side की जोड लगा कर देख लेते हैं. यह देखें, हमारे दोनों पक्षों की जोड पराबर आ रही है. इसका मतलब यह हुआ, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, हमने जर्नल में जो entries की हैं उन में, या जर्नल से लेजर में जो पोस्टिंग की है, उसमें कोई गलती नहीं हुई है. यह काम भी हमें टैली में अप नहीं करना पड़ता है, यह अपने आप हो जाता है. अब आप ट्रायल बैलन्स शीट में जो अलग-अलग खाते देख रहे हैं, यह अलग-अलग प्रकृति के हैं. इनकी प्रकृति समझने के लिए, पहले हमें कुछ बातों को समझना होगा. हमारे जित कुठ पूर्ण हैं इसलिए फिर से देख लीते हैं. संपत्ति यानि असेट्स. व्यापार या व्यवसाई की ऐसी समस्त वस्तुएं जो व्यापार या व्यवसाई के संचालन में सहयक होती है, और जिन पर व्यवसाई का स्वामित्व होता है, संपत्ति कहलाती हैं. यह दो संपत्यों से है जो व्यावसाय में दीरक काल तक रखी जाने वाली होती है यानि जिनका लाब व्यापार में कई वर्षों तक मिलता रहता है और जो पुना विक्रे के लिए नहीं होती है उदारन के लिए जमीन, बिल्डिंग, फरनीचर, कम्प्यूटर, वाहन, मशीन, आदी और चालू संपत्ती से आशे उन संपत्तियों से है जो आम तोर पर एक वर्ष से कम समय में उप्योग की जाती है यानि जो लंबे समय तक व्यापार में नहीं रहती है जैसे नकदी या जिने आसानी से नकदी में बदला जा सके जैसे देंदार, बैंक बलेंस, स्टॉक, इत अब हम बात करते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज की वे सभे रिण या लोन जो व्यापार को अन्य व्यक्तियों अथ्वा अपने स्वामी या स्वामियों को चुकाने होते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज कहलाते हैं ये दो प्रकार के होते हैं स्थाई दायित यानि Fixed Liabilities और चालू दायत्व यानि Current Liabilities इस्थाई दायत्व से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुकतान दीर्गकाल के पश्चात या व्यापार की समापती पर करना होता है जैसे दीर्गकाल इंड्रिंड, Long Term Loan, पूंजी, बिल्डिंग या लेंट को गिर्वी रखकर बैंक से लिया हुआ Long Term Loan इत्यादी चालू दायत्व यानि Current Liabilities से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुकतान निकट भविश्य में करना हो प्राय या एक साल से कम समय में चुकाना होती है यानि ये अस्थाई होती है और व्यापार संचालन में घट्ती बढ़ती रहती है जैसे अल्पकालिन रिंड यानि Short Term Loan, लेंदार, बैंक लोन, CC लिमिट यानि Cash Credit लिमिट आदी आई यानि Income, एक व्यक्ति या संगठन की आई यानि Income वो धन है जो वो कमाते हैं या प्राप्त करते हैं वैसे आई एक व्यापक शब्द है इसमें लाभ भी शामल रहता है आई दो प्रकार की होती है प्रत्यक्ष आई यानि Direct Income इसके अंतरगत ऐसी सभी प्राप्तियां आती हैं जो हमारे मुख्य कारे से प्राप्त होती हैं जैसे व्यापार की स्थिति में यदि आप कुछ बेच रहे हैं तो उसका जो भी मुल्ले प्राप्त हो रहा है वो Direct Income मे कहलाएगी दूसरी तरह की आय होती है अप्रत्यक्ष आय यानि Indirect Income मुख्य व्यवसाई के अलावा जो भी इंकम होती है वो अप्रत्यक्ष आय यानि Indirect Income कहलाती है उदारन के तौर पर यदि आपका कपड़े का व्यापार है तो उससे प्राप्त होने वाले आय के अतिरि प्या बाजार में उधार दिया हुआ है तो उससे प्राप्त होने वाला ब्याच आपकी Indirect Income कहलाएंगे अगली टाम जो हम आपको समझाने जा रहे हैं वो है व्य यानि Expenses एक व्यक्ति या संगठन का व्य यानि Expenses वो धन है जो हम अपने काम के दौरान कुछ करते हुए ख इसके अंतरगर्थ हमारे मुख्य कारे से संबंदे जो भी सीधे खर्च होते हैं वे आते हैं जैसे व्यापार के स्थिति में यदि आप बेचने के लिए कुछ खरीदते हैं या खरीदे हुए माल पर सीधे कोई खर्च करते हैं तो उस पर जो भी धन खर्च होता है वो प्र भड़ा देते हैं, यदि कपड़े पर कोई embroidery करते हैं, उसका खर्चा, यानि कपड़े को बेचने योगे बनाने के लिए जो भी खर्चा करते हैं, ये सब खर्चे आपके direct expenses माने जाएंगे, दूसरी तरह का वय है अप्रत्यक्ष वय, यानि indirect expenses, इनका संबंद वस्तु के क्रे या उसके निर्मान से ना होकर वस्तु की बिक्री या कारीयाले वैसे संबंदित होता है, सरल शब्दों में कह सकते हैं, मुख्य व्यवसाय से संबंदित जो भी सीधे खर्च होते हैं, उनको छोड़कर, शेश सभी खर्च इसके अंदर गत आते हैं, जैसे व्यवसाय या व इत्यादी, अभी हमने अकाउंट्स की चारों केटिगरीज और उनकी सब केटिगरीज के बारे में समझा, अब हम अपने ट्रायल बैलेंस को उन केटिगरीज और सब केटिगरीज के आधार पर बांट देते हैं, देखें यहां पर खातों की प्रक्रती के आधार पर हमने अप के करंट एसेट्स में अभी तो ये 8 ही है पर अगर ये बहुत ज्यादा हो जाते हैं जैसे 80 या उसे अधिक हो जाएंगे तो कैश और बैंक के खाते तो नाम से ही पहिचान में आ जाएंगे पर शेश खातों के बारे में हमें ये समझने में दिक्कत होगी कि इनमें से कौन से और कौन से ऐसे हैं जिने हमने उधार माल बेचा है बविश में आने वाली इस Saying का समाध़ान यह आ कि हम इन खातों को छाट कर एक जैसे खातों को एक स्थान पर कर और उनको कुछ नाम दे दें ऐसा करने से हमें खाते किस तरह के हैं ये पहचानने में आसानी हो जाएगी, उधारन के लिए अभी अमरे पास current assets में जो आठ खाते हैं, उनमें से एक खाता cash का है, दो bank के हैं, एक खाता ऐसा है जिसे हमने रुपया उधार दिया और चार खाते ऐसे हैं, जिने हमने उधार माल बेचा है, हम इ एक स्थान पर रखा होना, ये दिखे, अब हमारी बहुती सुंदर और समझने में सरल ट्रायल बैलेंस शीट बन गई है, इसमें अलग-अलग गृप बने हुए हैं, और उनके अंतरगत हमारे खाते दिखाई पढ़ रहे हैं, यहां बहुती महत्वपून बात समझने के लि हैं, इसके बारे में हम डिटेल में लिस्ट ओफ अकाउंट्स फाली वीडियो में बताएंगे, टैली में हमें ट्रायल बैलेंशीट नहीं बनाना होती, हम जो ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करते हैं, उसी के आधार पर टैली हमें ट्रायल बैलेंशीट बना कर दे देता है, जब हम किसी profession या business में होते हैं तो उसका उद्देश्य होता है मुनाफा यानी profit कमाना और इसी उद्देश्य से हिसाब किताब भी रखा जाता है हिसाब किताब रखने से ही हमें बता चलता है कि व्यापार या website में profit हो रहा है या loss आपको याद होगा कि हमने trial balance sheet में सभी accounts को उनकी प्रकृति के हिसाब से liabilities, assets, income और expenses में बाटा था वर्ष समापती पर व्यावसाय में profit हुआ या loss ये निकालने के लिए हमें trial balance में हमारे जितनी भी income और expenses से समबंधित accounts हैं उनके balances, trading and profit and loss account में transfer करना होते हैं अब ये समझ लेते हैं कि trading and profit and loss account क्या है ये भी अन्य accounts की तरह ही एक प्रकार का account है सुविधा की दृष्टी से हम इसे दो भागों में बाट सकते हैं पहला trading account और दूसरा profit and loss account आई आप देखते हैं कि ये दोनों खाते क्या हैं और इन दोनों खातों में से किस खाते में income और expenses से संबंधित कौन से accounts transfer किये जाते हैं और उसे हमें क्या पता चलता है व्यापार खाता वो खाता है जो व्यापार के सकल लाभ यानि gross profit और सकल हानी यानि gross loss मालुम करने के लिए बनाया जाता है इस खाते में व्यापार में हुई खरीद, विक्री, प्रारंभिक स्टॉक, अन्तिम स्टॉक और सभी प्रत्यक्ष व्य यानि direct expenses शामिल किये जाते हैं उप्रोक्त परिभाशा में उप्योग किये गए शब्दों में से हम आपको खरीद, विक्री और direct expenses के बारे में पहले ही बता चुके हैं अब प्रारंभिक स्टॉक तथा अन्तिम स्टॉक को समझ लेते हैं किसी भी व्यवसाई में वर्तमान में हमारे पास किसी भी मात्रा में जो माल उपलब्ध है वो स्टॉक कहलाता है वर्ष के अन्त में जो माल बिना विकार रह जाता है वो उस वर्ष का closing stock कहलाता है और अगले साल के लिए वही माल opening stock कहलाता है जैसे 31 मार्च 2020 को वर्ष समापती पर हमारे पास 10 टीवी थे जिनका मुल एक लाख रुपए है तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा और अगला वर्ष जो 1 अपरेल 2020 से प्रारंब हुआ उसके लिए यही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाएगा आईए अब हम व्यापर खाता बना लेते हैं इसमें सबसे पहले डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं चुकि हमारा कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं है इसलिए हम ओपनिंग स्टॉक के आगे 0 लिख रहे हैं अब एक-एक करके ट्रेडिंग अकाउंट से संबंदे जितने भी खाते जासे कि खरीद विक्री और सभी प्रटेक्श वैके खातों के जो भी बैलन्स हैं वो यहां पर लिखतेंगे एक महतुपून बात का ध्यान रखें प्रेडिंग अकाउंट में बह उसे लाल रंग कर देंगे ओपनिंग स्टॉक के बाद डेविट साइड में ही पर्चेस अकाउंट का बैलन्स लिख लेते हैं इसके बाद हमारा direct expenses का एक ही खाता है freight account का हम उसका balance भी लिख देंगे चलिए अब trading account में right side में हमारे sales account का balance लिख देते हैं और इसके बाद हमारा जो भी closing stock होगा वो लिखना होगा हमारा कोई closing stock नहीं है इसलिए यहाँ हम zero लिख रहे हैं अब इन दोनों पक्षों का total लगा लेंगे ध्यान रखें यदि credit side का total debit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर यानि difference हमारा gross profit कहलाता है और यदि debit side का total credit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा gross loss कहलाता है यहाँ देखिए credit side का total debit side के total से अधिक है मतलब यहाँ पर हमें gross profit हुआ है अब हम gross profit निकाल लेते हैं credit side का total है एक लाख रुपए debit side का total है 81,100 रुपए तो यहाँ पर हमको gross profit हुआ 18,900 रुपए accounting के principle के अनुसार दोनों पक्षों यानि debit का total और credit का total बराबर आना चाहिए तो यह amount हम debit side में लिख करके दोनों पक्षों को बराबर कर लेते हैं अब हम gross loss को समझने के लिए एक उधारन देख लेते हैं देखिए इस उधारन में debit side का total credit side के total से अधिक है मतलब हमें gross loss हुआ है हम gross loss निकाल कर देख लेते हैं debit side का total है एक लाख बीस हजार रुपए और credit side का total है एक लाख रुपए तो यहां पर gross loss हुआ बीस हजार रुपए का हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हम हटा देते हैं यह जो gross profit या gross loss हमें trading account से प्राप्त होता है आगे उसे profit and loss account में ले जाना होता है एक महत्वपुन बाद ध्यान रखें जब भी हम किसी खाते का balance आगे ले जाते हैं तो उसे opposite side में लिखते हैं जैसे कि हमने trading account में जो debit side में cross profit निकाला है उसे profit and loss account में ले जाएंगे तो credit side में लिखेंगे चलिए अब हम profit and loss account पर काम कर लेते हैं पर उससे पहले हमें इसकी परिभाशा समझनी होगी व्यापार खाता बनाने के बाद लाभानी खाता बनाया जाता है और इससे व्यापार के शुद्ध लाग यानि net profit या शुद्धानी यानि net loss को निकाला जाता है इसमें हम व्यापार खाते में जो भी account ले चुके हैं उनको छोड़कर income और expenses के शेश सभी खाते लेते हैं व्याप या शुद्धानी पूर्जी खाते में transfer कर दी जाती है यहां से हम अपना profit and loss account बना रहे हैं सबसे पहले यदि हमें व्यापार खाते से gross profit हुआ है तो उसे right side में लिखना होता है जो कि हम लिख चुके हैं यदि हमे gross loss प्राप्त हुआ है तो उससे हम left side लिखते हैं और left side में जितनी भी हमारे indirect expenses है वो लिखतेंगे दोनों side का total लगाएंगे देखे हमारा credit side का total debit side के total से अधिक है तो इसका तात पर यह है कि हमें net profit प्राप्त हुआ है यहाँ दोनों पक्षों का अंतर जो की हमारा net profit है वो लिख देंगे ऐसा करते ही देखे दोनों पक्ष भी समान हो गए हैं यहाँ तो हमें net profit हुआ है लेकिन यदि net loss हुआ होता तो उसे किस प्रकार लिखते आईए एक उधारन की सहता से समझ लेते हैं यह देखे इस उधारन में debit side का total credit side के total से अधिक है मतलब हमें net loss हुआ है हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हटा देते हैं यह जो net profit या net loss हमें profit and loss account से प्राप्त होता है उसे capital account में transfer करना होता है चलिए हमें profit and loss account से जो net profit प्राप्त हुआ है उसे capital account में transfer कर देते हैं जैसा कि हमने आपको trading account के अंत में बताया था कि जब हम किसी खाते के balance को आगे ले जाते हैं तो उसकी entry opposite side में करते हैं तो net profit की हमारी entry capital account में credit side में होगी देखिए profit होने से हमारे capital account का balance बढ़ गया है इस तरह अभी हमने जो काम किया उसका साराँच यह है कि हमने trial balance से income और expenses के सभी खातों को trading and profit and loss account में transfer कर दिया यानि यह खाते अब समाप्त हो गए हैं और trading and profit and loss account से हमें जो profit प्राप्त हुआ उसे हमने capital account में transfer कर दिया और ऐसा करते ही हमारा profit and loss account का काम भी समाप्त हो गया अब हम एक काम और करेंगे trial balance से जिन खातों का balance हम trading and profit and loss account में ले जा चुके हैं और जिन्हें हमने पहचानने के लिए लालरण भी किया हुआ है उन सभी खातों को हम trial balance से हटा देंगे देखें यहाँ आप सिर्फ assets और liabilities के खाते ही दिखाई पड़ रहे हैं पर यहाँ एक समस्या भी आ रही है नीचे दोनों पक्षों का जो total है उसमें difference आ रहा है जबकि accounting के principles के हिसाब से यह दोनों पक्ष बराबर होने चाहिए इसका कारण यह है कि यहाँ जो capital account का balance लिखा है वो पुराना है हम इसे हटा कर capital account का current balance यहाँ पर लिख देते हैं देखिए ऐसा करते ही दोनों पक्ष बराबर हो गए है इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह हमने trial balance के आधार पर अपना trading and profit and loss account बनाया और अपने व्यवसाए में होने वाले लाब या हानी की जानखारी प्राप्त की होता है वो हमें एक preview देता है जिसके आधार पर हमें कुछ transfer entries करना होती है ग्यान रखने की बात यह है कि टैली में इसका नाम सिर्फ profit and loss account है देखें trial balance sheet में से जो खाते उठाकर हम trading and profit and loss account में ले गए हैं वे सभी खाते सवाप्त हो गए हैं और अब हमारे पास सिर्फ assets और liabilities के खाते बचे हैं इनका हमने एक नया trial balance बना लिया है आईए अब हम trial balance से एक एक करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं पर उससे पहले हम balance sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं balance sheet एक निश्चित तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा statement है जिसमें एक और व्यवसाई की पूंजी यानि capital और दायत्वों यानि liabilities को तथा दूसरी और संपतियों यानि assets को एक निश्चित प्रारूप और क्रम में दर्शाया जाता है इसे प्रायव वर्ष समापति पर बनाया जाता है आए हम इसके कुछ मुख्य बातें समझ लेते हैं अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहाँ debit और credit ऊपर लिखा होता था पर balance sheet में इस तरह नहीं लिखा जाता है इसमें left side में liabilities के सभी खाते और right side में assets के सभी खाते एक निश्चित क्रम में लिखे जाते हैं आए अब हम trial balance से एक एक करके सभी खातों के balance balance sheet में लिख लेते हैं यह देखिए हमने trial balance से सभी खातों के balance ले लिए हैं आएए अब चिठा यानि balance sheet देख लेते हैं इस balance sheet से हमें अपनी पूरी आर्थिक स्थिती के जानकारी प्राप्त हो रही है जैसे हमें किसे क्या देना हैं किसे क्या लेना हैं और वर्तमान में हमारी पूंजी बढ़कर या घटकर अब कितनी हैं टैली में अब ना तो हमें खातों को क्रमानुसार लिखना होता है और ना ही balance sheet बनानी होती है टैली ये काम अपने आप करके हमें दे देता है इस वीडियो सिरीज के प्रारंब से लेकर अभी तक की वीडियोस में हमने देखा कि manual accounting किस तरह होती थी और अब टैली ने उसे कितना असान कर दिया है साल भर टैली में सिर्फ voucher entry करो और साल के आखिर में trading and profit and loss से संबंधित कुछ entries करो शेश सभी काम अपने आप हो जाते हैं इसी के साथ टैली हमें website को अच्छे से चलाने के लिए अनेक reports भी प्रदान करती है साथ ही टैली में ये सुथा भी है कि हम जब चाहें तब हमारा profit and loss statement और balance sheet देख सकते हैं टैली प्राइम का सभी लोगों को लंबे समय से इंपजार था और अब यह बिलकुल नए लुक में आ गया है ध्यान रखें टैली प्राइम सिर्फ 64-bit वाले Windows 7 या उसके बाद वाले operating system को ही support करता है इसलिए अपने system पर इसे डाउनलोड करने के पहले अपने system का configuration चेक कर लें आपके पास जो भी operating system है उसका configuration कैसे चेक करते हैं उसके कई वीडियोज आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी और यदि आपका operating system 64-bit नहीं है तो आप अपने computer supplier से इसे upgrade करवा सकते हैं तो चलिए टैली प्राइम को डाउनलोड और install करने की प्रक्रिया आपको बता देते हैं टैली software को डाउनलोड करने के लिए हम Google Chrome में टाइप कर रहे हैं डाउनलोड टैली प्राइम अब एंटर की प्रस करेंगे यहां टैली की official website tallysolutions.com दिखाई पढ़ रही है इस पर क्लिक करें देखें वेबसाइट उपन हो गई है अब यहां डाउनलोड पर क्लिक करके टैली प्राइम डाउनलोड कर सकते हैं पर सेटप डाउनलोड करने से पहले यहां नीचे लिखे नोट पर ध्यान देए इसमें कहा गया है कि टैली प्राइम विंडोस 7 या उसके बाद वाले विंडोस को ही सपोर्ट करेगा और इनमें भी 64-bit operating system और 64-bit processor होना चाहिए यदि आप आवर्शिक system configuration के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो यहां here पर क्लिक करें चलिए अब डाउनलोड पर क्लिक करके टैली प्राइम का सेटप डाउनलोड कर लेते हैं देखिए सेटप डाउनलोड हो गया है अब यहां show in folder पर क्लिक करेंगे अब हमें टैली प्राइम को इंस्टॉल करने के लिए सेटप पर डबल क्लिक करना होगा सेटप पर डबल क्लिक करते ही हो सकता है इस तरह की विंडो आए जिसमें सेटप को रन करने के लिए आप से permission मांगी जा रही हो हम लेस पर क्लिक कर रहे हैं ऐसा करते ही टैली प्राइम सेटप मेनेजर की एक विंडो उपन होगी जिसमें सेटप के बारे में जानकारी दी गई है इसे के नीचे टैली प्राइम कहां पर इंस्टॉल होगा वो पाथ दिखाई दे रहा है यदि आप ये पाथ बदलना चाहते हैं तो Configure पर क्लिक करें यहां से आप पाथ बदल सकते हैं हम SSheet की प्रेस करके पहले वाली स्क्रीन पर जा रहे हैं चलिए अब हम टैली प्राइम को इंस्टॉल कर लेते हैं उसके लिए Install पर क्लिक करेंगे क्लिक करते ही software install होना शुरू हो जाएगा यह देखिए कुछ ही seconds में Teleprime install हो गया है और यहां एक message भी दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा है कि हमारी computer के desktop पर इसका एक shortcut भी create हो चुका है यहां हम start Teleprime पर क्लिक करके भी Teleprime को start कर सकते हैं हम इस पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही Tele open हो रहा है हो सकता है Tele open होते ही यहां पर एक security alert आए जिसमें आप से कुछ permission मांगी जा रही हो permission के लिए allow access पर क्लिक करें यह देखिए Teleprime open हो चुका है और application startup की window आ रही है इसे accept करने के लिए enter press कर दें या mouse से accept पर क्लिक करें ऐसा किरते ही license की एक नई window आ गई है जिसमें लिखा है welcome to Teleprime इसमें नीचे license से संबंधित within options दिखाई दे रहे हैं अभी हम इनके बारे में आपको short में बता रहे हैं पहला option है continue in educational mode दूसरा है use license from network तीसरा है reactivate existing license और चौथा है activate new license यह जो use license from network option है इसकी साहता से आप तैली का multi-user यानि की gold version जिसमें हम एक ही समय पर server की साहता से कई computer उप्योग कर सकते हैं इसके existing license को reactivate कर सकते हैं यदि आपने नया license खरीदा है तो उसे activate new license की मदद से activate कर सकते हैं यदि आपके पास पहले से ही single user यानि silver license है तो उसे reactivate existing license की मदद से reactivate कर सकते हैं और यदि आप इस educational mode में ही उप्योग करना चाहते हैं तो continue in educational mode पर mouse से click करें या keyboard पर P key को प्रेस करें इस mode का उप्योग आप initial यानि बिना किसी शिल्क के कर सकते हैं बस एक महतबुन बात ध्यान रखें educational mode में प्रैक्टिस करते समय आप इसमें सिर्फ तीन तारिखों में ही काम कर सकते हैं एक दो और एक तीस लाइसन्स की अधिक जानकारी के लिए आप हमारी दो वीडियोज activate new license of Teleprime by accounting no problem और reactivate existing license of Teleprime by accounting no problem देख सकते हैं इन वीडियोज के लिंक भी हमने नीचे description में दी है इस वीडियो में आपने सीखा Teleprime डाउनलोड करना और इसके बाद वाली वीडियो में आप जानेंगे Teleprime में हिसाब किताब रखने के लिए नई कंपनी बनाना साथ ही सीखेंगे Tele start करना, company shut करना और Tele बंद करने के बारे में आईए सबसे पहले Tele open कर लेते हैं उसके लिए Tele के आईकॉन पर जाकर माउस से डबल क्लिक करें और यदि आईकॉन दिखाई नहीं बढ़ रहा है तो start बटन पर जाकर क्लिक करें और यहाँ टाइप करें Teleprime ऐसा करते ही सबसे उपर Teleprime दिखाई पड़ेगा जो कि सिलेक्टेट होगा एंटर प्रेस करें या उसपर pointer ले जाकर माउस से क्लिक करें यदि आप licensed Tele software का उप्योग कर रहे हैं तो सीधे Tele software खुल जाएगा और यदि आप Tele का educational version उप्योग कर रहे हैं तो इस तरह की window दिखाई पड़ेगी इसमें continue in educational mode पहले से ही selected है आप चाहें तो एंटर प्रेस करें या माउस से उसपर क्लिक करें और यदि चाहें तो इसकी shortcut की T प्रेस करें यह देखिए यहां ऊपर कोने में Tele Prime EDU लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आपका license जिस भी प्रकार का होगा जैसे educational, silver, gold आदी वो यहां पर लिखा हुआ दिखाई देगा इस पर क्लिक करके आप license की सारी information ले सकते हैं हम वापस पिछले screen पर जाने के लिए escape की प्रेस कर रहे हैं चले आगे पढ़ते हैं हम यह Tally में नई company बनाना है उसके लिए create company में जाना होगा देखिए उपर के और create company दिखाई पढ़ रहा है जो की highlighted है आप चाहें तो enter प्रेस करें या mouse से क्लिक करें यह देखिए company creation screen आगई है यहां आपको अपनी company का नाम देना होगा नाम टाइप करने के बाद आगे बढ़ते के लिए enter प्रेस करें यह देखिए mailing name में वही नाम आ रहा है जो हमने उपर टाइप किया था enter प्रेस करें अब address में अपनी company का पूरा पता टाइप करें आपके जानकारिल के लिए पता देए कि mailing name में जो नाम होता है और यहां आप जो address देते हैं टैली में कोई भी print निकालने पर वो उस print पर दिखाई पड़ता है यहां पर एक खास बाद ध्यान रखें टैली में सबी जगह आगे बढ़ने के लिए enter का उप्योग किया जाता है और मान लिजे आपको लगा कि पहले कोई गलती हो गई है तो पीछे जाने के लिए big space की का उप्योग किया जाता है enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ें state के आगे आपको अपना state यानि राज्य सेलेक करना है उसके लिए right side में list of states आ रही है आप अपने state के नाम का पहला अक्षा टाइप करें जैसे हमने मध्य प्रदेश के लिए टाइप किया M तो देखे इस अक्षर से शुरू होने वाले सभी states के नाम यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं आप up या down arrow key से अपनी state के नाम पर जाकर enter प्रेस करें पिन कोड में अपने शहर का पिन कोड डालें अब यहाँ पर अपना phone number डालें मालीजे आपके पास phone number नहीं है तो इसे blank छोड़ने यानि skip करने के लिए enter प्रेस करें इसे तरह मांगी गई सभी जानकारी भड़ते हुए आगे बढ़ें financial year begins from के सामने अभी जो financial year चल रहा होगा टैली खुद ही उसके आरंभ होने की तारीख यहाँ दे देगा यदि आप किसी और financial year में काम करना चाहते हैं तो उसके आरंभ होने की तारीख आप अपनी आवश्यक्ता के अनुसार यहाँ पर दे सकते हैं ध्यान रखें भारत में financial year एक अप्रेल से शुरू होकर 31 मार्च को समाप्त होता है और हम financial year 2020-21 का हिसाब किताब इस कंपनी में रखना चाहते हैं तो यहाँ हमें जो तारीख चाहिए वो है एक अप्रेल 2020 जो की दिखाई पढ़ रही है enterprise करके आगे बढ़ेंगे इसके बाद आप देख रहे हैं books beginning from इसमें वो ही तारीख आ रही है जो हमने उपर डाली थी आप चाहें तो इसे बदल भी सकते हैं इसे बदलने के आवशिक्ता क्यों होती है उसका कारण समझ लेते हैं हम financial year 2020-21 में company बना रहे हैं और financial year की शुरुआत हो रही है एक अप्रेल 2020 से तो ये तो सही है पर हमारी जो company है वो शुरू हो रही है एक जुलाई 2020 से यानि हम जो company बना रहे हैं उसमें हिसाब किताब एक जुलाई 2020 से रखने वाले हैं तो books beginning from में हम एक जुलाई 2020 डालेंगे इससे ये होगा कि यदि हम company में अन्जानी में भी कोई transaction इसके पहले के period में record करने का प्रयास करेंगे तो वो नहीं होगा यहाँ एक और खास बात का ध्यान रखें educational mode में हम सिर्फ तीन ही तारिखों में काम कर सकते हैं और वो है एक दो और 31 मतलब जब आप date चेंज करेंगे तो tally एक दो और 31 के अलावा किसी और date को accept नहीं करेगा इसलिए हमने यहाँ जुलाई की एक तारिख ली है यह देखिए accept वाली window आ रही है आपने जो details दी है वो फिर से check कर लें यदि ठीक है तो इसे accept करने के लिए yes करना होगा जिसके लिए y press करें या फिर enter प्रेस करें यदि आपने जो details भरी है उन्हें accept नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए end प्रेस करें या फिर escape की प्रेस करें ऐसा करते ही आप प्रारंभिक स्थिति में आ जाएंगे अब यदि आप कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर लें अब हमें आगे कोई correction नहीं करना है तो हम इस screen को accept करने के लिए ctrl और a की को एक साथ प्रेस कर रहे हैं ctrl और a किसी भी screen या window को accept करने का shortcut है देखें यहां एक message आ रहा है company created successfully और नीचे की और कुछ features दिखाई पढ़ रहे हैं इन features के बारे में हम आपको आगे समझाएंगी अभी हम इस pop-up window को accept करने के लिए ctrl और a की को प्रेस कर रहे हैं देखें यहां पर gateway of tally की screen आ रही है इसमें सबसे उपर दिखाई देने वाले इस भाग को top menu bar कहते हैं इसमें हमें company, data, go to, import, export, email, print, help आदी से समबंधित options मिलते हैं इस top menu bar की विशिष्टा ये है कि टैली में कोई भी काम करते समय ये हमेशा top पर ही उपलब्द रहता है और यदि हम tally में कोई काम कर रहे हैं तो उस काम को बंद किये बिना ही हम इन options copy कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं तॉप मेन्यू बार के बाद अब बात करते हैं राइट साइड बटन बार के बारे में जिसमें अभी कुछ शॉटकट्स दिखाई पड़ रहे हैं जब आप टैली में आगे काम करेंगे तो आपके काम की जरूरत के हिसाब से यहां के शॉटकट्स पदलते रहेंगे जैसे कि अभी हमने वाउचर्स के लिए वी प्रेस किया देखिए ऐसा करते ही वाउचर्स से संबंदि चॉटकट्स यहां पर आ गए हैं हम वापस पिछली स्क्रीन पर जाने के लिए स्केप की प्रेस कर रहे हैं यहां जो आप Gateway of Tally लिखा हुआ देख रहे हैं इसे हम Tally का मुख्य दर्वाजा भी कह सकते हैं इसे चार भागों में और्गनाइस किया गया है Masters, Transactions, Utilities और Reports इनके बारे में हम आगे काम करते समय डिटेल में जानेंगे अभी जो हमने कमपनी बनाई है वो खुली हुई है देखें यहां बोल्ड अक्षरों में उसका नाम दिखाई पढ़ रहा है और उपर की और Current Period में जिस पीरियद में कमपनी खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है Current Date में आप 1 जुलाई 2020 देख रहे हैं यह वही तारीख है जो हमने कमपनी बनाते समय बुक्स बिगनिंग फ्रॉम में ली थी Date of last entry के नीचे कोई तारीख नहीं आ रही है उसके जगब पर no voucher centered लिखा है क्योंकि अभी हमने इस कमपनी में कोई transaction record नहीं किया है जब हम कोई transaction record कर देंगे तो आखिरी transaction की जो date होगी वो यहाँ पर दिखाई देगी चलिए अब एक नई कमपनी और बना लेते हैं उसके लिए create company option पर जाना होगा जो कि अब उपर दिखाई नहीं पड़ रहा है क्योंकि हमने जो company बनाई है वो open है अब create company के लिए उपर जहाँ पर company लिखा है वहाँ पर हमें mouse से click करना होगा या alter और के प्रेस करना होगा द्यान रखें किसी भी की के नीचे यदि एक underline हो तो इसका मतलब है कि alter के साथ उसकी को प्रेस करना है हम alter और के प्रेस कर रहे हैं यह देखे एक menu आ गया है जिसमें create highlighted है हम enter प्रेस कर रहे हैं enter प्रेस करते ही company creation screen आ गई है यहाँ company का नाम और details डाल देते हैं financial year begins from में एक अप्रेल 2020 बाइडिफॉल्ट आ रहा है और यही हमें चाहिए भी हम enter प्रेस कर रहे हैं देखे बुक्स विग्निंग फ्रॉम में भी यही तारीख आ गई है हम यही रहने देते हैं और enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और company को accept कर लेते हैं देखे company created successfully का message आ रहा है और नीचे की और पहले की तरह ही कुछ features दिखाई पढ़ रहे हैं अभी हम इस pop-up window को accept करने के लिए control और A की प्रेस कर रहे हैं अभी हमने जो नई company बनाई अब उसका नाम बोल्ड अक्षरों में दिखाई पढ़ रहा है उपर के और current period में जिस period में यह company खुली है वो दिखाई पढ़ रहा है current date में आप 1 April 2020 लिखा हुआ देख रहे हैं यह वो ही तारीख है जो हमने company बनाते समय books beginning from में ली थी चलिए अब demo company के नाम से एक company और बना लेते हैं ध्यान रखे यदि हम कोई भी काम करेंगे तो जिस company का नाम board अक्षर में दिखाई पढ़ रहा है वो काम उस company में होगा यदि आप कोई दूसरी company में काम करना चाहते हैं तो company change करने के लिए उस दूसरी company पर mouse से क्लिक करें अब हम एक एक करके तीनों company इसको बंद कर देते हैं company बंद करने के लिए हमें उपर company पर क्लिक करना होगा या alter और k की इसको प्रेस करना होगा यह देखे मैन्य ओपन हो गया है जिसमें आप शट लिखा हुआ देख रहे हैं इसकी shortcut की है control और F3 और यही shortcut इस दरह से लिखा हुआ भी दिखाई पड़ सकता है ध्यान रखें किसी भी की के नीचे यदि दो underlines हो तो इसका मतलब है कि control के साथ उसकी को प्रेस करना है अभी हमने जो shortcut की देखी उसका उप्योग हम बाहर से ही कर सकते हैं तो आए उसके लिए escape की प्रेस करके पहले वाली स्क्रीन पर चलते हैं यह हम पुरानी स्क्रीन पर आ गए हैं शट कंपनी के लिए control और F3 कीज को एक साथ प्रेस करें यह देखे शट कंपनी की स्क्रीन आ रही है और अभी टैली में जितनी भी कंपनियां खुली हुई हैं उनके नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जिस भी कंपनी को बंद करना चाहते हैं उस पर जाकर एंटर प्रेस कर दें यह देखे नेम आफ कंपनी में से वो कंपनी हट गई है इसी तरह हम कंट्रोल और F3 से दूसरी और फिर तीसरी कंपनी भी बंद कर देते हैं अब टैली बंद करने के लिए स्केप की प्रेस करें एक पॉप अप आएगा जिसमें क्विट लिखा है और उसके बाद question mark है यानि पूछा जा रहा है कि क्या आप टैली बंद करना चाहते हैं yes के लिए enter प्रेस करें और यदि आप टैली बंद नहीं करना चाहते हैं तो end प्रेस करें हम end प्रेस कर रहे हैं ध्यान दें इस screen से सीधे टैली बंद करने के लिए shortcut है Ctrl Q, इन्हें एक साथ प्रेस करें यहां हमने Tally स्टार्ट कर लिया है Tally स्टार्ट होते ही by default हमें कमपनी खुली हुई दिखाई पढ़ रही है यह वो कमपनी है जो हमने Tally में सबसे पहले बनाई थी आगे बढ़ने के पहले कमपनी पर माउस से क्लिक करके कुछ Options और उनके Shortcuts के बारे में समझ लेते हैं Create से आशय है Company Creation से इसकी सायता से Tally में नई Companies बनाई जाती है और इस Option का उपयोग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं Alter से तातपर है Company Alteration से इसकी सायता से Tally में हमने जो Companies बना रखी है उन्हें बनाते समय हमने जो Details दी थी उसमें अगर कोई Changes करना हो या कुछ नया जोडना हो या हटाना हो तो वो इस Option की सायता से कर सकते हैं Change से आशय है Change Companies जब Tally में एक से ज्यादा Companies open होती हैं तो हम जिस Company में काम कर रहे होते हैं यदि उसकी बजाए किसी दूसरी Company में काम करना हो तो इस Option का उप्योग करते हैं इसकी Shortcut की है F3 Select से तातपर है Select Company से और इसका उप्योग Tally में बनी हुई किसी भी Company को open करने के लिए किया जा सकता है और इसकी Shortcut की है Alter और F3 Shut का आशय है Shut Company से यानि Close Company से जैसा कि इसके नाम से ही सपष्ट है इसका उप्योग हम किसी Company को बंद करने के लिए करते हैं और इसकी Shortcut की है Control और F3 इसका उप्योग हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके है Escape की से वापस Gateway of Tally पर चलते है यहाँ पर हम आपको एक खास बात बता दें कि जब ही आप Alter प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित जितने भी Shortcut की हैं वो Right बटन बार में दिखाई परती है इसी तरह जब आप Control प्रेस करते हैं तो उससे संबंधित Shortcut की इस दिखाई पड़ती है इसका फायदा ये है कि यदि आप Shortcut की इस भूल गए हों तो इस तरह से उन्हें आसानी से देख सकते हैं इन्हें देखने का एक तरीका और है यहाँ दिखाई दे रहे एरो के निशान पर क्लिक करें और यदि आप चाहें तो इन उप्षिन्स पर माउस से क्लिक करके भी उनका उप्योग कर सकते हैं तो चलिए काम आरंब करते हैं यहाँ एक कंपनी पहले से ही ओपन है दूसरी कंपनी ओपन करने के लिए आल्टर और F3 कीज एक साथ प्रेस करें देखिए सिलेक कंपनी वाली स्क्रीन आ रही है हम अप यह डाउन एरो की से उस कंपनी के नाम पर जाएंगे जिसे ओपन करना है और एंटर प्रेस करेंगे या सीधे उस company के नाम पर mouse से click करके enterprise करेंगे ये देखिए हमारे दोरा select की गई company open हो गई है और वो bold अक्षरों में भी दिखाई दे रही है आपको फिर से याद दिला दे जब भी हम tally में कोई काम करेंगे तो वो काम जो company bold अक्षरों में दिखाई दे रही है याने active है उसमें होगा चलिए आप change company option को समझ लेते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अभी जो companies open है उसमें से जो company active है उसके स्थान पर यदि आप कोई दूसरी company active करना चाहते हैं तो माउस से उस company पर क्लिक करें ऐसा करते ही active company change हो जाएगी या फिर आप F3 की press करें ऐसा करते ही change company वाली window आएगी list of companies में से वो company select कर लें जिसमें आप काम करना चाहते हैं और enterprise करें यहाँ हम आपको एक महतुपुन बात बता दें जब आप tally में किसी company में काम कर रहे हैं जैसे कि अभी हम इस company में हैं और हमने day book देखने के लिए k-press किया day book के बारे में हम आपको आगे की वीडियो में समझाएंगे यह देखिये यहाँ पर day book open हो गई है और यदि आप इस दौरान भी select company, shut company, change company आदी options का उप्योग करना चाहें तो कर सकते हैं चलिए अब alter option को समझ लेते हैं उसके लिए पहले जरूरी है कि आप जिस company को alter करना चाहते हैं वो open हो यानि यहाँ दिखाई पड़ रही हो और यदि open ना हो तो उसे select company की सहायता से open कर लें ध्यान रखें alter option सिर्फ gateway of tally की screen पर ही काम करता है यदि आप gateway of tally पर हैं तो ठीक वरना escape की press करते हुए gateway of tally पर आ जाएं यहाँ company पर click करें और down arrow key से alter पर जाकर enter press करें alter company की screen आ जाएगी list of companies में से वो company select करके enter press करें जिसे आप alter करना चाहते हैं यह देखें company alteration window आ गई है और वो सभी details दिखाई पड़ रही हैं जो हमने company बनाते समय दी थी अब यहाँ से आप जो भी changes करना चाहते हैं या जो भी नया जोड़ना चाहते हैं या कुछ हटाना चाहते हैं वो कर सकते हैं हम यहाँ पर अपना pin code बदल रहे हैं और यहाँ अपनी website का नाम डाल रहे हैं आगे हमें कोई change नहीं करना इसलिए इस window को accept करने के लिए control और A की इसको press करेंगे चलिए अब हम इस वीडियो का आखरी option भी देख लेते हैं माल लीजे आप tally में बनी किसी company को स्थाई रूप से हटाना चाहते हैं यानि delete करना चाहते हैं वो open हो यानि यहां दिखाई पढ़ रही हो चलिए आगे बढ़ते हैं यदि आप gateway of tally पर हैं तो ठीक और यदि आप कहीं और हैं तो gateway of tally पर आकर पहले company और फिर alter पर जाना होगा alter company की screen आ जाएगी list of companies में से उस company का नाम select करें जिसे आप delete करना चाहते हैं और enter press करें company alteration screen आ जाएगी अब यहां पर एक महतुपून बात समझ लें कि किसी भी company को बहुत सोचने समझने के बाद ही delete करें यदि आपने company में कोई lasers बनाय हुए हैं या कोई transaction record किये हुए हैं तो एक बार company delete होने पर उस company का पूरा record चला जाएगा और फिर आप उसमें से कुछ भी recover नहीं कर पाएंगे company delete करने के लिए company alteration window पर alter और D एक साथ प्रेस करें इस तरह की एक छोटी window आएगी यदि आप company delete करना चाहते हैं तो Y या enter press करें ऐसा करते ही फिर एक window आएगी जिसमें आपस वापस confirm किया जा रहा है कि क्या आप company delete करना चाहते हैं yes के लिए Y प्रेस करें ऐसा करते ही company हमेशा के लिए delete हो जाएगी हम सिर्फ समझने के लिए ये काम कर रहे थे वास्तव में हमें इस company को delete नहीं करना है तो हम no के लिए and press कर रहे हैं escape की से वापस gateway आफ टैली पर चलते हैं और जो भी companies खुली हुई हैं उन्हें control और F3 की साहता से बंद कर देते हैं और अब आखिर में टैली से बाहर आने के लिए याने quit करने के लिए control और Q कीस को एक साथ प्रेस करेंगे manual accounting की process समझाने के दौरान हमने आपको journal क्या है ये पताया था manual accounting में journal में सभी entries एक ही इस्थान पर एक के बाद एक कर दी जाती हैं जबकि टैली ने journal entries करने के लिए अलग-अलग type के vouchers बना दिये हैं जैसे यदि आपने कोई माल बेचा है तो उसके लिए sales voucher यदि किसी को कोई भुक्तान किया है तो उसके लिए payment voucher इस तरह के कई vouchers बनाए हैं जिने हम आगे समझेंगे इन vouchers की सहायता से आप टैली में अपने transactions record कर सकते हैं कहने का दात पर यह है कि manual accounting में जो काम journal में होता है टैली में वो काम vouchers की सहायता से होता है manual accounting की process में हमने ये भी दिखा था कि journal में transactions record करने के पाथ खाते बनाए जाते हैं और journal में record किये गए transactions की posting उन खातों में की जाती है किन्तो टैली में ऐसा नहीं होता है इसमें पहले खाते यानि lezers बनाए जाते हैं और फिर जैसे ही हम voucher में transactions record करते हैं संबंधित lezer में उसकी posting अपने आप हो जाती है manual accounting की process के अंतरगत ही हमने आपको trial balance बनाना बताया था और उसमें एक जैसे खातों को छाट कर किसी एक group में रखना भी बताया था टैली ने इस काम को भी आसान कर दिया है अब हमें खातों को छाट कर किसी group में नहीं रखना होता बलकि टैली ने पहले से ही हमें कई group बना कर दे दिये हैं हमें सिर्फ उनके अंतरगत खाते खोलना होते हैं अब सवाल ये है कि हमें ये कैसे मालूम होगा कि कौन सा खाता किस group में खोलना है इसके लिए हमने आपको पहले की वीडियोज में बहुत सारी परिभाशाइं बताई हैं उनके आधार पर आप ये निर्ने कर सकते हैं और फिर भी यदि आपको दिक्कत आ रही है तो हमने एक चार्ट बनाया है जिसका शेशक है लिस्ट ऑफ अकाउंट्स आप इसकी साहता ले सकते हैं लिस्ट ऑफ अकाउंट्स से आशे व्यवसाई में उपयोग होने वाले खातों की लिस्ट से है जैसा कि आप इस चार्ट में देख रहे हैं, इसमें सबसे पहले कॉलम में Nature of Account है उसके बाद Group और Subgroup है और आखिरी कॉलम में खातों की नाम या उनके विवरण हैं जो इन Group या Subgroup के अंतरगत खोले जाना है इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं आपको Assets की परिभाशा याद होगी, उसमें हमने बताया था कि Assets तो प्रकार की हो सकती है Fixed Assets और Current Assets अब यहाँ चार्ट में देखिए, यह दोनों दिखाई पढ़ रहे हैं और साथ ही Tally ने Assets में कुछ Group और बना दिये हैं वे भी यहाँ दिखाई पढ़ रहे हैं अब जैसे ही Right Side में आगे बढ़ेंगे देखिए Tally ने हमारी सुविधा के लिए Current Assets के अंतरगत भी कुछ Subgroups बना दिये हैं और आगे बढ़ते हैं यहाँ पर इसपश्ट हो रहा है कि इन Subgroups और Groups के अंतरगत किस प्रकार के या कौन से खाते आएंगे इस चार्ट को आप इस तरह भी देख सकते हैं कि सबसे पहले आपकी आवश्यक्ता क्या है वो Name of Accounts which is covered under these Groups में देखें तो आपको यह इसपश्ट होगा कि हमें किस टाइप के लेजर की जरूरत है उसके बाद फिर Left Side में बढ़ें और देखें कि यह लेजर किस ग्रूप या Subgroup के अंतरगत बनाना है चलिए इसे अच्छे से समझने के लिए कुछ अधारण देख लेते हैं देखें, Proprietors Capital Account, Partners Capital Account, Share Capital Account, Drawing Account आदी के खाते Capital Account ग्रूप में बनेंगे जिन भी व्यापारियों से आप उधारमाल खरीते हैं, उन सभी के खाते, Sundry Creditors सब ग्रूप में बनेंगे आपके जितने भी बैंकों में Saving या Current Account होंगे, वे सभी Bank Accounts सब ग्रूप में बनेंगे सभी स्थाई समपत्यों जैसे Building, Furniture, Computers, Mobile, इत्यादी के खाते Fixed Assets ग्रूप में बनेंगे हमारे सभी Sales Accounts, Sales Accounts ग्रूप में बनेंगे यहां आपको एक Confusion हो रहा होगा कि खाते का नाम भी Sales Accounts और ग्रूप का नाम भी Sales Accounts तो क्या ये सही है? जी हाँ, सही है इससे समझ लेते हैं मान लीजे हमारा बड़ा व्यापार है जिसमें हम Electronics Items, Furniture और Clothes रखते हैं और हम इन सभी का हिसाब अलग-अलग देखना चाहते हैं तो हमारे Sales Accounts के नाम इस तरह हो सकते हैं Electronic Sales Accounts, Furniture Sales Accounts और Clothes Sales Accounts पर ये सभी खाते Sales Accounts ग्रूप के अंतरगत ही बनेंगे हमारा व्यापार छोटा है इसलिए हम इस तरह के अलग-अलग खाते ना खोल कर एक ही खाता Sales Accounts के नाम से बना रहे हैं जो की Sales Accounts ग्रूप के अंतरगत बनेगा हमारा ये चार्ट बनेने का उद्दिश्य मातर आपको ये समझाने का प्रयास है कि किस टाइप के खाते किस ग्रूप या सब ग्रूप के अंदर खोले जाते हैं इनमें आप अपने आवशक्ता अनुसार परिवर्तन भी कर सकते हैं अब यहां हमने Type of Account का कॉलम और जोड़ दिया है जिसमें हमने खातों के प्रकार बताए ही खाते यानि अकाउंट्स कितने प्रकार के होते हैं ये हमने आपको Manual Accounting की प्रोसेस में समझाया था इससे ये लाब होगा कि Transiction Record करते समय यदि आप Confuse हो रहे हूं कि कौन सा खाता किस प्रकार का है जैसे Personal, Real या Nominal तो ये जानने के लिए आप इस चार्ट की सहायता ले सकते हैं खाते का प्रकार जानने के बाद आप आसानी से Golden Rules of Accounting जिसके बारे में हमने आपको Manual Accounting की प्रोसेस के अंतरगत समझाया था उसका उप्योग करके आप ये निर्ने कर पाएंगे की Transactions Record करते समय कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा खाता क्रेडिट होगा इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं मान लीजे व्यापार का स्वामी 10,000 रुपे नकत पुंजी लाया अब सबसे पहला सवाल है कि हमें ये देखना है कि इस Transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं Transaction को धियान से देखें यहां नकती आई है तो ये हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकती कौन लाया है व्यापार का स्वामी नकती लाया है जैसा कि हमने आपको Capital के परिभाशे में बताया था कि जब कोई व्यापार में कोई संपती या माल या नकती लाता है तो ये उसकी पुंजी कहलाती है तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता यानि इस ट्रांजेक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं नकती यानि कैश और पुंजी यानि Capital अब दूसरा सवाल है कि ये खाते किस प्रकार के हैं अब यहाँ चार्ट में देखिए नकती का खाता रियल अकाउंट है और पुंजी का खाता Personal Account अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट तो ये यहाँ पर हम Golden Rules of Accounting के हिसाब से देखें तो Personal Account के अंतरगत पुंजी आई यानि प्राप्थ हुई तो हमें देने वाला हुआ Capital Account और Golden Rules of Accounting के आधार पर इसका नियम है देने वाले को क्रेडिट करो मतलब Capital Account क्रेडिट होगा अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो Real Account के अंतरगत कैश का है उस पर भी Golden Rules of Accounting के क्या नियम है ये देख लेते हैं इसके अनुसार जो वस्तो व्यापार में आये उससे डेबिट करो चूंकि कैश व्यापार में आया है इसलिए कैश अकाउंट डेबिट होगा जब आप ने नए कर चुके हो कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट तो इसे confirm करने का एक तरीका और भी है वो भी हम आपको बता देते हैं यहां हमने increase और decrease के दो columns और जोड़ दिये हैं इसकी सायता से भी आप यह जान सकते हैं कि खाते के nature के हिसाब से संबंदित खाते के amount के increase या decrease होने की स्थिती में उस खाते को debit करेंगे या credit करेंगे हमने आपको समझाने के लिए जो उदारन बताया था उसमें व्यापार का स्वामी 10,000 रुपे नकत पुंजी लाया इसमें हम देख रहे हैं कि हमारी books में पुंजी पढ़ेगी और नकती आई है तो cash भी बढ़ेगा चलिए increase और decrease कॉलम्स की साहतासे से समझ लेते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि capital account liabilities के अंदर आता है और यदि capital आई है मतलब increase हुई तो यहाँ capital account credit होगा अब cash को भी समझ लेते हैं cash account assets के अंतर गता है और cash भी increase हुआ है तो यहाँ cash account debit होगा इस तरह से हमने confirm किया कि कौन सा खाता debit होगा और कौन सा खाता credit होगा चलिए अब हम अपने इस chart को tally के नजरिये से देखते हैं tally ने accounts के nature के आधार पर इसे 28 groups में बाटा है जिसमें 15 primary यानि मुख्य groups हैं और 13 subgroups हैं इन 15 primary groups में से 9 groups balance sheet से संबंधित हैं तथा 6 groups profit and loss account से संबंधित हैं प्रायस अभी की जरूरत के lasers इन group या subgroup के अंतरगत बन जाते हैं फिर भी यदि आप चाहें तो अपनी जरूरत के अनुसार नए group या subgroup बना सकते हैं और बने हुए group या subgroup में परिबर्तन कर सकते हैं अब सवाल उटता है कि list of accounts की सायता से tally में ledger कैसे बनाय जाते हैं company बनाना हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं tally में company creation के बाद ledger बनाना होते हैं तो पहले हम आपको ledger के बारे में बता देते हैं आपने manual accounting की process में account यानी खाते के बारे में समझा था tally में account को ही ledger नाम दिया गया है tally में जब कोई company बनाते हैं तो उसमें हमें दो ledger cash और profit and loss account पहले से ही बने हुए मिलते हैं बाकि आपको अपनी आवशक्ता के अनुसार बनाना होते हैं माल लीजे हमने कोई व्यापार शुरू किया है तो हमें tally में हिसाब रखने के लिए पहले कुछ ledgers बनाना होंगी जैसे कि व्यापार के लिए हम capital लाएंगे तो उसके लिए capital account किसी से उधार माल खरीदेंगे उधारन के लिए a joke traders से उधार माल खरीदेंगे तो उसका account bank में खाता खोलेंगे तो बैंक का account जो भी खरीद करेंगे उसके लिए purchase akaunty जो माल बेचेंगे उसके लिए sales account हमने जो दुकान किराय पर लिए है किराय के लिए rent account is taking टैली में लेजर बनाते समय हमें वो लेजर किस ग्रुप के अंतर आएगा ये निर्णय करके उस ग्रुप को चुनना होता है पैसे तो हमने आपको पहले जो परिभाशाएं बताई हैं उस आधार पर आप लेजर से संबंधित ग्रुप का निर्णय स्वयम ही कर लेंगे पर कई बार ये निर्णय करपाना मुश्किल होता है ऐसी इस्थिती में आप हमारी इससे पहले वाली वीडियो लिस्ट ओफ अकाउंट्स की मदद ले सकते हैं उसमें हमने बहुत ही सरल तरीके से ग्रुप कैसे चुनना ये बताया है टैली में जैसे ही हम कोई कंपनी ओपन करते हैं तो सबसे पहले गेटवे आफ टैली की स्क्रीन दिखाई पड़ती है और इसे हम टैली में जाने का में गेट यानि मुखे दरवाजा भी कह सकते हैं यहां आपको अलग-अलग हैडिंग्स जैसे मास्टर्स, ट्रांजेक्शन्स, यूटिलिटीज और रिपोर्ट्स दिखाई पड़ रहे हैं और इनके अंतरगत कुछ आप्शन्स भी दिखाई पड़ रहे हैं हमें के करके सभी ऑप्शन समझाएंगे, सबसे पहले हम मास्टर्स से शुरुवात करेंगे मास्टर्स में आप तीन ऑप्शन्स देख रहे हैं जिसमें सबसे पहला है क्रियेट इसकी सहयता से आप टैली में रिकॉर्ड रखने के लिए या कह सकते हैं रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए जो भी मास्टर्स ज़रूरी हैं उन्हें बना सकते हैं दूसरा है alter, इसकी साहता से आप अपनी company में जो masters बने हुए होंगे, उनमें changes करना चाहें तो वो कर सकते हैं। और तीसरा है chart of accounts, इसकी साहता से आप अपनी company में बने हुए masters को एक साथ देख सकते हैं। यहां हम आपको एक महतुपून बात बता देए कि इन तीनों options पर हम go to की साहता से भी जा सकते हैं। Go to के लिए या तो उस पर click करें या alter और G keys को एक साथ press करें। हम यहां पर mouse से click कर रहे हैं। देखिए यह तीनों options क्रमशह, create master, alter master और chart of accounts के नाम से यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं। जब आप tally में कोई voucher entry कर रहे होते हैं या कोई report देख रहे हैं और उस दौरान यदि आप इन options का उप्योग करना चाहते हैं तो go to की साहता से कर सकते हैं। हम escape की press करके वापस पहले वाली screen पर आ गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर create already highlighted है। इसलिए हम enter press कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर तीन heading दिखाई पड़ रहे हैं। accounting masters, inventory masters और statutory details और इनके अंतरगत कई प्रकार के masters के नाम दिखाई दे रहे हैं। इनमें से आज हम ledger के बारे में बताएंगे। तो देखते हैं टैली में ledgers किस प्रकार से बनाए जाते हैं। आप जिस तरह का भी master बनाना चाहते हैं। उसके नाम का पहला अक्षर यहाँ master creation के नीचे दिखाई दे रहे सर्च बॉक्स में टाइप करें। जैसे हमने ledger के लिए L टाइप किया। यह देखिए ledger highlight हो रहा है। अब हम enter press कर रहे हैं। यह देखिए ledger creation window आ गई है। कोई भी व्यापार प्रारम्व करने के लिए सबसे पहले capital लाई जाती है। तो पहले हम capital का ledger बनाएंगे। चूंकि हमारे व्यापार का स्वामी एक व्यक्ति है इसलिए हम proprietors capital account के नाम से ledger बनाएंगे। आप चाहें तो सिर्फ capital account के नाम से भी खाता खुल सकते हैं। यदि हमारे व्यापार के एक से अधिक स्वामी होते यानि अगर हमारे partnership firm होती तो हम अपने partners के capital account बनाते समय उनके नाम के साथ खाता खुलते जैसे शाम्स capital account, अशोक्स capital account इत्यादी। लेजर creation window में सबसे उपर नेम के आगे हमें लेजर का नाम लिखना होगा। तो हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है proprietors capital account, अब enterprise करेंगे। अलियाज वाले option को हम blank यानि खाली छोड़ रहे हैं, इसको हम बाद में समझाएंगे। आगे बढ़ने के लिए enterprise करें। यहाँ under में पहले से ही capital account group दिखाई पढ़ रहा है। वो इसलिए क्योंकि टैली को मालूम है कि जब कोई व्यापार आरंभ होता है तो सबसे पहले व्यापार के स्वामी को व्यापार में capital लगानी होती है और उसके लिए टैली में capital account बनाना होता है। और यह account capital account group के अंतरगत ही बनेगा। यही कारण है कि जब टैली में हम पहला लेजर बनाने जाते हैं तो under में capital account group ही दिखाई पढ़ता है। हम इसे ही selective रहने दे रहे हैं और enter प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं। अब enter की प्रेस करते हुए तब तक आगे बढ़ते जाएं जब तक accept विंडो न आ जाएं। यह देखिए accept विंडो आ गई है, enter प्रेस करके ledger creation विंडो को accept कर लेते हैं। यह देखिए ऐसा करते ही हमारा ledger बन गया है और अगला ledger बनाने के लिए ledger creation विंडो फिर से आ गई है। अब हम अगला ledger हमारे supplier अशोक traders का बना रहे हैं। इसके लिए यहाँ पर supplier का नाम लिख देंगे और अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ under में हमें group select करना होगा। देखे right side में list of groups दिखाई पड़ रही है। हम जो ledger बना रहे हैं वो जिस group से संबंधित है वो हमें इस list में से चुनना होगा। आप list of groups में ध्यान से groups के नाम देखें और यह निशित करें कि कौन सा group select करना है। यहाँ हम supplier का ledger बना रहे हैं और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि suppliers sundry creditors group में आते हैं। तो अब यह निशित हो गया कि हमें sundry creditors group चुनना होगा। इसे चुनने के लिए group के नाम का पहला अक्षर type करें जैसे हमने type किया S। ऐसा करते ही इस अक्षर से शुरू होने वाले जितनी भी groups होंगे विसा भी एक साथ दिखाई पढ़ेंगे। अब आप up या down arrow keys की सहायता से संबंधित group के नाम पर जाएं और enter press करें। अब enter press करते हुए आगे बढ़ें। यहाँ mailing details में देखे हमने supplier का जो नाम पहले type किया था वो आ रहा है। अब यहाँ पर हम उसका पूरा पता type कर देते हैं। अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर state select करें और enter press करें। यहाँ पर pin code डालें। और control और A keys से इस window को accept कर लें। अब हम अपने bank का laser बना लेते हैं। laser creation window खुली हुई है इसमें name के आगे bank का नाम लिखें। enter press करते हुए आगे बढ़ें। यहाँ पर हमें group select करना होगा। हम bank accounts group select कर रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ अपने bank account की पूरी details दे सकते हैं। हम अपने bank account की पूरी details दे रहे हैं। enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर हमें bank की mailing details देना होगी। इसके बाद enter press करते हुए आगे बढ़ें। यहाँ end में opening balance लिखा हुआ है। आए इससे समझ लेते हैं। मालीजे कोई व्यवसाई किसी financial year की शुरुवात में या बीच में manual accounting बन करके tally में accounting शुरू कर देता है। तो उसके manual accounting के जो भी closing balance होंगे वो tally के लिए opening balance हो जाएंगे। और वे सभी balance उसे computer accounting शुरू करने के पहले लेजर्स बनाते समय अपने यहाँ पर opening balance में लिखना होंगे। हमारा कोई opening balance नहीं है पर समझने के लिए यहाँ पर हमने 5000 लिख दिया है। एंटरप्रेस करते ही यहाँ उपर आपने जिस तरह का group select किया है उसके हिसाब से यहाँ DR या CR लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा। इसको हम आगे समझेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी जरूरत के हिसाब से परिवर्दन कर सकते हैं। debit के लिए D टाइप करें या फिर credit के लिए C टाइप करें और enter प्रेस करें। हम इसको DR ही रहने दे रहे हैं। इस window को accept करने के लिए Ctrl और A की इसको एक साथ प्रेस करें। हमने टैली में लेजर बनाते समय देखा था कि लेजर बनाते समय हमें उस लेजर से संबंधित ग्रूप भी चुनना होता है। वैसे तो आपको पहले जो परिभाशाएं हमने बताई थी, उस आधार पर आप लेजर से संबंधित ग्रुप का निर्ने कर सकते हैं, पर कई बार ये निर्ने करना मुश्किल होता है, ऐसी स्थिती में आप हमारी वीडियो लिस्ट ओफ अकाउंट्स की मदद ले सकते हैं, उस की लिस्ट हमने बना ली है, आगे ट्रांजिक्शन रिकॉर्ट करते समय हम आपको और अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करवाएंगी, इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको मास्टर्स के अंतरगत क्रियेट की सहायता से लेजर बनाना सिखाया था, आज हम इसके तीसरे आप्शन चार्ट अफ अकाउंट्स की सहायता से मल्टिपल लेजर बनाना बताएंगी, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, उसके लिए डाउन एरो की से चार्ट अफ अकाउंट्स पर जाकर एंटर प्रैस करें, यहां पर दिखाई पढ़ रहे अकाउंटिंग मास्टर्स में लेजर हायलाइटे है, एंटर प्रैस करें, और अब यहां मल्टी मास्टर्स के लिए या तो इस पर क्लिक करें, या औल्टर के साथ एच की प्रैस करें, देखिए लिस्ट ऑफ मल्टी मास्टर्स आ रही है, हमें इसमें मल्टी क्रियेट सेलेक करना है, जो की हायलाइटे है तो एंटर प्रेस कर दें, यह मल्टी लेजर क्रियेशन स्क्रीन आ गई है, इसमें सबसे पहले अंडर ग्रूप में उस ग्रूप का नाम सेलेक करना होगा जिस ग्रूप के अंतरगत हम लेजर्स बनाना चाहते हैं, लिस्ट अफ ग्रूप के लिए बैक स्पेस की प्रेस करें और अब इस लिस्ट में से वो ग्रूप सेलेक करें जिसके अंतरगत आप लेजर्स बनाना चाहते हैं, यहां देखिए हमी जो लेजर्स बनाना हैं उनमें सबसे ज्यादा लेजर्स इंडरेक्ट एक्सपेंसर से समबंधित हैं, इसलिए सबसे पहले हम इंडरेक्ट एक्सप ग्रूप के अंतरकत बनाना चाहते हैं हमने पहले लेजर का नाम टेलीफोन एक्सपेंसिस यहाँ पर टाइप कर दिया है अब एंटर प्रेस करेंगे यहाँ अंडर में देखिए हमने उपर जो ग्रूप का नाम सेलेक्ट किया था वो यहाँ पर भी अपने आप आगया है अब यदि आपका कोई ओपनिंग बैलेंस है तो वो यहाँ लिख दें एंटर प्रेस करें इसी तरह एक एक करके सभी लेजर के नाम यहाँ पर टाइप कर दें यह हमने यहाँ सभी लेजर के नाम टाइप कर दिये हैं अब control और A keys को press करके हम इस ledger screen को accept कर लेते हैं अभी हमने किसी एक ग्रुप के अंतरगत एक साथ कई ledgers बनाए पर यदि आप एक साथ अलग-अलग ग्रुप के अंतरगत कई ledgers बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बना सकते हैं? आईए वो बताते हैं उसके लिए alter और H keys प्रेस करें यह देखिये list of multi masters आ रही है हमें इसमें multi create सेलेक करना है जो की highlighted है तो एंटरप्रेस करेंगे यहाँ पर सबसे पहले अंडर ग्रुप में all items सेलेक करना होगा all items पहले से ही selected है इसलिए हम एंटरप्रेस कर रहे हैं अब आप जो भी lasers बनाना चाहते हैं उनका नाम टाइप करें हमने टाइप किया purchase account अब एंटरप्रेस करेंगे list of groups में से आप जो भी laser बनाने जा रहे हूं उससे संबंधित group सेलेक करें हमने सेलेक किया purchase accounts group और फिर एंटरप्रेस किया यदि कोई opening balance है तो वो यहाँ पर टाइप कर दें opening balance के बारे में हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था और फिर एंटरप्रेस करें और अब इसी तरह एक एक करके सभी lasers के नाम टाइप कर दें और उनसे संबंधित group सेलेक करते हुए आगे बढ़ें हमें जितने भी lasers बनाने थे उनस सभी की details हमने यहाँ पर टाइप कर दी है अब control और A keys से इस window को accept कर लेते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको ledger बनाना बताया था और इस वीडियो में multiple ledgers बनाना बताया आईए अब हम आपको बताते हैं कि जो ledgers हमने बनाए हैं उन्हें groups के साथ कैसे देख सकते हैं अभी हम chart of accounts की screen पर हैं और multiple ledgers बनाने के लिए हम इसी screen से आगे गए थे chart of accounts के नीचे list of ledgers लिखा हुआ है और उसके नीचे जैसा कि हमने list of accounts में आपको बताया था टैली ने जितने भी groups या subgroups बना रखे हैं उन सभी के नाम और उन groups में हमने जो ledgers बनाए हैं उनके नाम और groups के उपर की ओर वे किस प्रकृति के हैं जैसे assets, liabilities, expenses और income भी लिखा हुआ है यदि आपको यहां किसी भी group या ledger में कहीं कोई गलती दिखती है और आप उसे ठीक करना चाहते हैं यानि alter करना चाहते हैं तो उस पर जाकर enter press करें यदि देखिए ledger alteration window आ गई है यहां से आप ledger में alteration कर सकते हैं alteration कैसे करते हैं यह हम आपको इसके बाद वाली वीडियो में बताएंगे और group में कैसे alteration करते हैं यह आगे आने वाली वीडियो में बताएंगे स्कैप की press करके हम वापस पहले वाली स्क्रीन पर चलते हैं अब यदि आप यह देखना चाहते हैं कि लेजर बनाते समय आपने जो डीटेल्स दी थी वो क्या थी जैसे लेजर का नाम उसका group ओपनिंग बैलेंस अत्या दी तो F5 की को प्रेस करें या फिर राइट बटन बा जाहें तो इन्हें यहां से भी अल्टर कर सकते हैं उसके लिए जिस लेजर को अल्टर करना है उस पर जाकर एंटर प्रेस करें यदि आप यहां से पहले वाली स्क्रीन पर जाना चाहते हैं तो फिर से F5 की प्रेस करें और यदि आप सिर्फ ग्रुप्स की लिस्ट देखना सबसे पहले हम देखेंगे किसी एक लेजर यानि सिंगल लेजर को अल्टर कैसे करते हैं अभी हम गेटवे आफ टैली पर हैं यहां किसी भी ऑप्शन का उप्योग करने के लिए उससे सेलेक्ट करना होता है उसके तीन तरीके हैं पहला अप या डाउन एरो की से उस पर जाएं और एंटर प्रेस करें दूसरा माउस से सीधे उस आप्शन पर जाकर उस पर क्लिक करें और तीसरा आप यहां देख रहे हैं सभी ऑप्शन में एक अक्षर कैपिटल और बोल्ड है और उसका कलर नीला है दर असल यह अक्षर उन ऑप्शन की शॉटकट कीज है चलिए आगे बढ़ते हैं किसी भी मास्टर्स में आल्टर करने के लिए हमें आल्टर आप्शन पर ज लेजर में आल्टरेशन यानि की बदलाव करना चाहते हैं तो यहां से हमें लेजर सिलेक करना होगा देखिए ऐसा करते ही लिस्ट ओफ लेजर आगई है और इस लिस्ट में सभी लेजर के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जिस लेजर को आल्टर करना चाहते हैं उसे सिल किया यह देखिए लेजर ऑल्टरेशन विंडो आ गई है इसमें लेजर बनाते समय आपने जो भी डीटेल्स दी होंगी वो दिखाई पड़ेंगी यहां से आप नाम, ग्रुप, मेलिंग डीटेल्स या ओपनिंग बैलेंस अत्यादी जिसमें भी चेंजिस करना चाहें कर सकते हैं हम मेलिंग डीटेल्स में कुछ चेंजिस कर रहे हैं अब इस विंडो को कंट्रोल और एकीज प्रेस करके अकसब कर लेते हैं और आब स्केप की प्रेस करते हुए गेटवे आफ टैली पर चलते हैं अब आपको बताते हैं कि किसी लेजर को स्थाई रूप से कैसे समाप् केटवे आफ टैली पर हैं आल्टर में जाने के लिए एक ही प्रेस करेंगे यहां लेजर सिलेक करेंगे अब वो लेजर सिलेक करें जिससे आप डिलीट करना चाहते हैं यह देखिए लेजर अल्टरेशन विंडो आ गई है इस स्क्रीन पर आल्टर और डी एक साथ प्रेस कर एक छोटी विंडो आएगी जिसमें आपसे पुछा जाएगा कि क्या आप इससे डिलीट करना चाहते हैं यदि हाँ तो Y या एंटर प्रेस करें और यदि नहीं तो N प्रेस करें यहाँ पर एक महत्वपून बात ध्यान रखें कि जब आप किसी लेजर में कोई ट्रांजेक्शन कर लेते हैं यानि किसी लेजर को लेकर कोई वाउचर एंट्री कर लेते हैं तो उससे डिलीट नहीं किया जा सकता ऐसी स्थिती में ऑल्टर और डी प्रेस करने पर भी टिलीट का कोई मैसेज नहीं आएगा यहाँ हम इस लेजर को डिलीट करना चाहते हैं इसलिए अंटर प्रेस कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही हम लिस्ट अफ लेजर पर आ गए हैं और हमने जो लेजर अभी डिलीट किया था वो अब यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ रहा है चलिए अब आपको बता देते हैं मल्टिपर लेजर में अल्टरेशन कैसे करते हैं उसके लिए चार्ट अफ अकाउंट्स पर जाना होगा जिसके लिए हम एच की प्रेस कर रहे हैं यहाँ पर लेजर हाइलाइट है एंटर प्रेस करें यह देखिए चार्ट अफ अकाउंट्स की स्क्रीन आ रही है यहाँ पर multi masters में जाने के लिए alter और edge keys press करेंगे अब यहाँ पर दिखाई पढ़ रहे multi alter को select करेंगे ऐसा करते ही select group की screen open हो जाएगी और list of groups दिखाई पड़ेगी यदि आपको किसी एक group में बनाए गए lasers में कोई changes करना है जैसे कि उनके नाम, group या opening balance में कोई change करना है तो उस group को select कर लें जैसे यहाँ पर हम bank accounts group को select करके enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही multi-ledger alteration window खुल जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हमने bank group में दो ledgers बना रखे हैं इन में से state bank of india का नाम और group दोनों ही सही हैं पर दूसरी जो bank है उसका नाम bank of india न होते हुए bank of maharashtra है और इस bank से हमने cc limit ली हुई है यानि यह ledger bank accounts group में न होकर bank OCC account group में होना चाहिए तो हमको यहाँ पर changes करना होंगे तो हम यह changes कर देते हैं यहां अपने ध्यान दिया होगा कि हमने bank OCC account select किया था पर यहां bank OD account लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है वास्ता में यह एक हे group के दो नाम है और इस बारे में हमने आपको list of accounts में बताया भी था कि tally ने कई groups और subgroups को दो-दो नाम दिये हुए हैं यहां से यदि आपको opening balance डालना हो या उसमें कोई changes करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं अब इस window को accept कर लेते हैं विंडो को accept करते ही हम वापस select group की screen पर आ गए हैं जिसमें list of groups दिखाई पड़ रही है चलिए अब हम किसी भी group के अंदर बने layers को एक साथ कैसे alter कर सकते हैं यह देख लेते हैं उसके लिए all item को select करें देखें ऐसा करते ही multi-layger alteration window आ गई है जिसमें सभी layers के नाम आ रहे हैं और उनके आगे वो जिस group में बने हैं उनके नाम भी दिखाई पड़ रहे हैं इसके अलावा यदि आपने कोई opening balance दिया होगा तो वो भी यहां पर दिखाई पड़ेगा जैसा कि हमने अभी आपको इसके पहले बताया था उसी तरह आप यहां भी किसी ledger के नाम, group या opening balance में changes कर सकते हैं उदारन के लिए हमने गलती से अपने customer सुरेश & company का ledger sundry creditors group में खोल लिया था तो उसे ठीक करके sundry dators group में कर देते हैं इसी तरह हम proprietor capital account का नाम बदल कर capital account करना चाहते हैं वह कर देते हैं इसी तरह से ledger में और भी जो कोई changes करना हो वह किये जा सकते हैं अब हमें कोई change नहीं करना है इसलिए हम इस window को accept कर लेते हैं दोस्तों हम हर वीडियो में कुछ नई बातें detail में समझाते हैं और बाद में शॉट में उनका उप्योग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ भी उप्योगी सीखने से आप वंचित ना रह जाएं तो क्रप्या सभी वीडियो को क्रमानुसार ही देखें को मekla की सबसे पहले को त्र आपको ट्रांजेक्शनन होग संपेटर अर उसके बाद रिकॉड करना होता है ठरांजेक्शन रिकॉड करने के लिए कुछ आधार चाहिए होते हैं जिनसे यह सिथ्ध हो सके कि ट्रांजेक्शन हुआ है यानि ट्रांजेक्शन रिकॉर्ट करने के लिए हमें कुछ प्रमान की जरूरत होती है और ये प्रमान ही सोर्स डॉक्युमेंट्स कहलाते हैं सरशम्तों में कह सकते हैं कि सोर्स डॉक्युमेंट्स की जरूरत हमें व्यवसाय या व्यापार में Transaction की सबूत के रूप में होती है और इन ही के आधार पर Tally में Transactions Record किये जाते हैं इन documents में Transaction से समबंधे details होती हैं जैसे LinkedIn की तारीख उससे जुड़ी पार्टियों सामान, राशी, आधी का विवरन इत्यादी तो आईए देखते हैं टैली में ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने के लिए कौन-कौन से सोर्स डॉकुमेंट्स की जरूरत होती है इनमें सबसे पहले है बिल या इन्वोईस जब कोई व्यापारी किसी खरीदार को उधार माल बेचता है तो वो सेल्स इन्वोईस बनाता है नमूनी के लिए हम आपको एक बिल दिखा रहे हैं इसमें खरीदार का नाम पता जो माल बेचा है उसकी डीटेल्स उसका अमाउंट और पैमिंट कंडीशन इत्यारी लिखी होती है खरीदार के लिए ये खरीदी का सबूत है और इसके आधार पर वो अपने यहां उधार खरीदी का ट्रांसिक्शन रिकॉर्ड करता है तूसरा है कैश मेमो या कैश इनवोईस जब कोई व्यापारी किसी खरीदार को नकद माल बेचता है तो वो कैश मेमो या कैश इनवोईस बनाता है नमूनी के लिए हम आपको एक कैश मेमो दिखा रहे हैं इसमें कई ब बेचा जाता है उसके पूरी डिटेल उसका अमाउंट त्यादे लिखा होता है खरिदार के लिए ये नकत खरीदी का सबूत है इसके आधार पर वो अपने यहां नकत खरीदी का ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करता है तीसरे डॉक्यूमेंट है रिसीट यानी रिसीट जब बाद में उसमाल का भुक्तान करता है तब भुक्तान प्राप्त करने वाला यानी सप्लायर उसे एक रसीद देता है जिसमें रसीद की तारीख, खरीदार की डिटेल्स, अमाउंट और वो पेमेंट किस संदर्ब में प्राप्त हुआ है उसकी डिटेल्स होती है नमूनी के के लिए हम आपको एक रसीद दिखा रहे हैं खरीदार के लिए ये रसीद भुगतान किया गया है इसका सबूत है और वो इसके आधार पर अपने यहां पेमिंट का ट्रांसेक्शन रिकॉर्ड करता है अगला डॉक्यूमेंट है चेक जब कोई खरीदार उधार माल खरीदता है और वो उस माल का भुगतान बैंक के चेक द्वारा करता है तो इस चेक की डिटील्स के आधार पर इस ट्रांसेक्शन को खरीदार और सप्लायर दोनों अपनी पुस्तकों में रिकॉर्ड करते हैं चेक से जो भी लिंदिन होता है वो बैंक के माध्यम से होता है और बैंक स्टेट्मेंट में उस चेक का विवरेंट दिखा जा सकता है नमूने के लिए हम आपको एक चेक दिखा रहे हैं अगला है क्रेडिट नोट यानि सेल्स रिटर्न जब कोई खरीदार खरीदा हुआ माल सप्लायर को पूरा या अंशिक रूप से यानि कि कुछ मात्रा में वापिस करता है तो सप्लायर उस ट्रांसेक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए अपने यहां क्रेडिट नोट बनाता ह इसके सब्बूत के रूप में खरीदार को देता है इसी तरह कई बार खरीदार माल से संबंधित को शिकायत करता है और यदि सप्लायर उन शिकायतों से सहमत होता है तो खरीदार को कुछ चूट प्रदान करता है और इस प्रकार की चूट के लिए भी सप्लायर क्रेडिट बनाकर खरिदार को देता है, credit note में खरिदार की details के साथ ही माल की details या छूट का कारण और amount लिखा जाता है, इसके बाद है debit note यानि purchase return, जब कोई खरिदार खरिदा हुआ माल, supplier को पूरा या अंशिक रूप से वापस करता है, तो खरिदार इस वापसी के transaction को अपने यहां record करन के लिए debit note बनाता है, साथ ही वो जो माल वापस कर रहा है, उसके साथ यह debit note supplier को भी भीशता है, कई बार खरिदार जब supplier को माल खराब होने की शिकायत करता है और supplier उस नुखसान की भरपाई के लिए कोई amount निशिक करता है, तो उसके लिए भी खरिदार अपनी यहां debit note बना होता है और supplier को भी भीशता है debit note में supplier के details के साथ माल की details या छोट का कारण और amount भी लिखा होता है पास्तों में debit note और credit note एक दूसरे के पूरक है खरीदार के लिए जो debit note है वो supplier के लिए credit note है और इसी तरह यदे किसी कारण से supplier debit note issue करता है तो वो खरिदार के लिए credit note होता है GST law आने के बाद अब debit note और credit note में वो सभी details देना ज़रूरी है जो आप invoice में देते हैं इस वीडियो सीरीज में आगे हम debit note और credit note को अच्छे से समझाएंगे अगला document है voucher voucher accounting द्वारा बनाया जाता है और उस पर व्यापार या व्यबसाए के स्वामी या जो भी जवाबदार व्यक्ती है उसके sign करवाए जाते है इससे ये confirm होता है कि sign करने वाले को voucher के पूरे विवरंट की जानकारी है voucher में जिसे भुक्तान किया गया है उसकी details, किस कारण से भुक्तान किया गया है उसकी details और amount की details होती है जैसा कि हम सभी जानते ही है, accounting cycle की शिरुवात business transactions से होती है business में जितने भी transactions होते है, manual accounting में सबसे पहले उन्हें journal में record किया जाता था पर अब Tally ने इस काम को बहुत ही सरल बनाते हुए, journal के इस्थान पर हमें transaction record करने के लिए अलग-अलग vouchers दे दिये है इनका सबसे बड़ा लाब ये है कि इनके नाम से ही अंदाजा लग जाता है कि कौन सा transaction किस voucher में record होगा आईए इन vouchers को एक एक करके समझ लेते हैं Tally ने हमें जो standard accounting vouchers दिये हैं वो हैं receipt voucher, payment voucher, contra voucher, purchase voucher, sales voucher, debit note voucher, credit note voucher और journal voucher Tally हमें ये सुविधा भी देता है कि हम इन vouchers में अपनी जरूरत के अनुसार बदलाव कर सकते हैं यानि इनको alter कर सकते हैं और चाहें तो नए vouchers भी बना सकते हैं पहला है receipt voucher, जब व्यवसाय में नकदी या बैंक के माध्यम से व्यवसाय का स्वामी कोई पूंजी लाता है, किसी ग्रहक से payment या advance प्राप्त करता है या किसी अन्य कारण से प्राप्ती होती है तो इस तरह की transaction को receipt voucher में record किया जाता है यहां एक बहुत ही महतुपून बात ध्यान रखें कि cash sales से प्राप्त होने वाली कोई भी राशी यानि प्राप्ती इस voucher में नहीं आएगी क्योंकि टैली ने sales के लिए अलग से voucher बना रखा है फिर है payment voucher जब व्यवसाय या व्यापार में नकदी या bank के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह के transaction की entry payment voucher में record की जाती है यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि यदि आपने cash purchase से संबंधित कोई payment की है तो वो इस voucher में नहीं आएगी क्योंकि टैली ने purchase के लिए अलग से voucher बना रखा है फिर है contra voucher इसको समझने से पहले patty cash को समझना पड़ेगा किसी भी website में चूटे चूटे खर्चों जैसे वाहन खर्च जिसमें की diesel, petrol, मरमत आदी का खर्च आ जाता है cartridge याने धुलाई का खर्च, postage, stationery इत्यादी के लिए कुछ cash अलग से रख दिया जाता है इस तरह के cash को patty cash कहते हैं patty cash cash account से अलग होती है क्योंकि इसका उप्योग सिर्फ छोटे छोटे खर्च के लिए ही किया जाता है और कई कमपनियों में patty cash account और cash account दोनों ही बनाए जाते हैं आईए अब contra voucher को समझ लेते हैं इस voucher का उप्योग cash account से patty cash, cash account से bank account, bank account से cash account, एक bank account से दूसरे bank account में fund transfer करने के लिए किया जाता है यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि अभी हमने contra voucher में जो transfer बताए हैं उनमें cash account और bank account दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई party सम्मलित नहीं है यानि contra voucher में सिर्फ वो ही transactions आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी या सरल शब्दों में कह सकते हैं कि इस voucher का उपयोग पैसा एक जेच से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है अब हम देखते हैं purchase voucher जब विक्रे के लिए माल या manufacturing यानि निर्माण के लिए कच्चा माल cash या credit पर खरीदा जाता है तो उस transaction को purchase voucher में record करते हैं ध्यान रखें website में जो भी स्थाई संपत्ती खरीदी जाती है उसके transaction को इसमें record नहीं किया जाता है क्योंकि इस voucher का संबंद सीधा expenses से होता है जब कि संपत्ती असेट होती है अगला है sales voucher जब व्यापार में खरीदे गए माल का विक्रे या manufacturing की स्थिती में तैयार माल का विक्रे किसी customer को cash या credit पर किया जाता है तो उस transaction को sales voucher में record करते हैं ध्यान रखें यदि व्यवसाय की कोई स्थाई संपत्ती बेचे जाती है तो उसके transaction को इसमें record नहीं किया जाता है क्योंकि इस voucher का सीधा संबंद income से होता है जब कि संपत्ती असेट होती है अब हम देखते हैं debit note voucher जब कस्टमर द्वारा किसी भी कारण से जैसे माल खराब होना जिस quality के माल का order दिया था वैसा माल नहीं होना या अन्य किसी कारण से खरीदा हुआ माल पूरा या आंशिक रूप से वापस कर दिया जाता है तो कस्टमर के लिए ये purchase written कहलाता है और इस तरह के transaction को record करने के लिए कस्टमर द्वारा debit note voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह के transaction को record करते समय purchase में से कम किया जाता है कई बार कस्टमर द्वारा खरीदे गए माल में कोई शिकायत होती है और वो supplier को उस शिकायत के बारे में बताता है सप्लायर और शिकायत की भरपाई के रूप में कस्टमर को कुछ छूट देने की सहमत ही प्रदान करता है तो इस तरह की छूट की राशी को कस्टमर द्वारा डेविट नोट वाउचर में रिकॉर्ड किया जाता है क्रेडिट नोट वाउचर जब किसी भी कारण से कस्टमर द्वारा सप्लायर द्वारा बेचा गया माल पूरा या अंशिक रूप से वापस कर दिया जाता है तो सप्लायर के लिए ये सेल्स रिटन कहलाती है और इसके transaction को record करने के लिए supplier द्वारा credit note voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह के transaction को record करते समय sales में से कम किया जाता है इसी तरह यदि supplier द्वारा बेचे गए माल में customer कोई शिकायत करता है और supplier उन कारणों से सहमत होकर भरपाई के रूप में customer को कुछ छूट देता है तो इस तरह की छूट को भी supplier द्वारा credit note voucher में record किया जाता है जर्नल voucher इस voucher में जो entries record की जाती हैं वो हैं opening entries, rectifying entries, transfer entries, adjustment entries, closing entries entries regarding dishonor of checks, credit purchases and sell of things other than goods entries of goods withdrawn by the honor for personal use इन entries के बारे में हम आपको आगे की वीडियोज में समझाएंगे अभी सरल भाशा में ये समझ लें कि जो entry हम पहले बताए किसी भी voucher में नहीं कर पाते हैं वो entries जर्नल voucher में की जाती है vouchers के बारे में जानने के बाद अब आप ये समझ गए होंगे कि कौन से transaction को किस voucher में record करना होता है हमने आपको manual accounting की process के बीच जर्नल के बारे में बताया था और वहां कुछ transactions भी बताये थे उन में से कुछ transactions और दूसरे कुछ और transactions हम आपको यहां बता रहे हैं और इन्हें देखकर आपको यह निर्ने करना है कि किस transaction को किस voucher में record करेंगे हम आपको एक-एक transaction दिखा कर सोचने के लिए 10 सेकेंड का समय देंगे यदि आप सही निर्ने कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो हम तो आपको बताएंगे ही कि कौन सा transaction किस voucher में record होगा तो चलिए एक-एक करके transaction देखते हैं पहला transaction है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंब करने के लिए एक लाख रुपए नकत पूंजी यानि capital लाए अब आप सोचिए कि ये transaction किस voucher में record होगा चलिए अब हम आपको बताते हैं यहां पूंजी के रूप में नकदी आई है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि नकत या bank के माध्यम से कोई भी प्राप्ती होती है तो इस तरह के transaction को receipt voucher में record किया जाता है दूसरा transaction 5 April को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकत जमा करके खाता खोला अब आप सोचिए ये किस voucher में जाएगा अब हम आपको बताते हैं इस transaction में नकत रुपए bank में जमा किये गए हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था cash account से bank account में या bank account से cash account में रुपए आता या जाता है तो इस तरह की transaction को contract voucher में record किया जाता है अगले transaction है चैप्रेल को राम शर्मा को नकत दो हसार रुपए उधार दी यहां हमने राम शर्मा को नकत रुपए दिया है और जैसा कि हमने आपको बताया था नकती या bank के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह की transaction को payment voucher में record किया जाता है अगला transaction है चैप्रेल को व्यापार के लिए 51,000 का माल नकत खरीदा इस transaction को दीखने से ही स्पष्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस transaction को purchase voucher में record किया जाएगा next transaction चैप्रेल को हमने जो माल खरीदा था उसका गाड़ी भाड़ा 100 रुपे नकत दिया देखिए यहां नकत भुपतान किया गया है यानि इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा अगला transaction है हमने जो माल खरीदा था उसे 7 अप्रेल को 75,000 रुपे में नकत बेश दिया इस transaction को देखने से ही सपश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस transaction को sales voucher में record किया जाएगा 10 अप्रेल को हमने State Bank of India का 23,000 रुपे का चेक देकर motorcycle खरीदी अब यहां पर motorcycle खरीदने के लिए bank से भुकतान किया गया है इसलिए इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा अगला transaction है एक मई को हमने मोहन को अप्रेल माह की तनख़ा 5000 रुपे स्टेट बैंक आफ इंडिया के चेक से दी यहां हमने कर्मचारी की तनख़ा का भुकतान बैंक से किया है इसलिए इस transaction को payment voucher में record किया जाएगा एक मई को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशुक ट्रेडर्स से दिलवाया था अशुक ट्रेडर्स से हमें उसका commission 5000 रुपे चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने इस टेट बैंक आफ इंडिया के खाते में deposit किया दिखिए यहां हमें check के माध्यम से commission प्राप्त हुआ है मतलब हमें प्राप्ती हुई है इसलिए इस transaction को receipt voucher में record किया जाएगा एक मही को हमने super market से 10,000 रुपे का माल उधार खरीदा इस transaction को भी देखने से सपश्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस transaction को purchase voucher में record किया जाएगा नेक्स transaction देखते हैं तीन मही को हमने super market से जो माल खरीदा था उसे मोहन ट्रेडर्स को 15,000 रुपे में बेश दिया यहां पर इस transaction को देखने से ही इस पश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस transaction को sales voucher में record किया जाएगा अगला transaction हमने 15,000 रुपे का जो माल मोहन ट्रेडर्स को बेचा था वो खराब होने से मोहन ट्रेडर्स ने हमें 5 मई को वो माल वापस कर दिया इस transaction को दियान से देखें तो हमने जो माल बेचा था खराब होने से वो खरिदार्स ने वापस कर दिया यानि यह sales return है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि sales return को हम credit note voucher में record करेंगे अगला transaction देख लेते हैं आठ मई को आशा एंटर्प्राइजस से हमने 25,000 रुपए का furniture उधार खरीदा इस transaction में उधार furniture खरीदा गया है यानि खरीद तो हुई है पर यह खरीद fixed assets की है और जैसा कि हमने आपको purchase voucher में समझाया था कि इस तरह की खरीद को हम purchase voucher में record नहीं कर सकते तो फिर इस transaction को कहा record करेंगे हमने आपको journal voucher में बताया था कि यदि कोई ऐसी वस्तू हम उधार खरीदते हैं जो बेचने के लिए नहीं है यानि हम जिसका व्यापार नहीं करते हैं तो ऐसे transactions को journal voucher में record करते हैं अब ये furniture हमने उधार खरीदा था यदि नगत खरीदा होता तो इस transaction को हम सीधे payment voucher में record करते हैं अब है अगला transaction आठ मई को मोहन ट्रेडर्स से हमें जो माल वापस आया है उसे हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपे में खरीदा था उस माल को हमने वापस सुपर मार्केट को भेज दिया यहां हमने जो माल सुपर मार्केट से खरीदा था वो उससे ही वापस कर दिया है यानि खरीदा हुआ माल वापस कर दिया है तो यह हुआ purchase return और जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि purchase return को हम debit note voucher में record करते हैं नेक्स्ट ट्रंजिक्शन है दस मही को हमने state bank of इंडिया से चैक द्वारा 5000 रुपे नकद निकाले इस ट्रंजिक्शन में bank से नकद रुपे निकाला गया है और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं cash account से bank account में या bank account से cash account में रुपिया आताया जाता है तो इस तरह का transaction Contra voucher में record किया जाता है आखिरी transaction देखते हैं हमें अशुक ट्रेडर से जो कमिशन का 5000 रुपे का चैक प्राप्त हुआ था वो 12 माई को bank से dishonor होकर यानी check bounce होकर वापसा गया यहां इस transaction में check dishonor हो गया है अब आप सूचें कि इस transaction को हम कौन से accounting voucher में record कर सकते हैं ना तो यह payment है ना receipt है ना खरीद है और ना ही विक्र है तो यहां ध्यान दे हमने आपको बताया था कि ऐसे transaction जो किसी voucher में record नहीं हो पाते हैं उन्हें journal voucher में record किया जाता है तो यह transaction record होगा journal voucher में सबसे पहले हम बताते हैं कि company features और configuration क्या है और फिर देखते हैं कि इनका उपयोग कैसे करते हैं इन दोनों के अंदरगत आपको ऐसे बहुत से options मिलेंगे जिनकी सहायता से आप tally का और भी अच्छे से उपयोग कर सकते हैं इन्हें एक बार देखकर नहीं समझा जा सकता है इसलिए इन्हें आप tally में काम करते समय अलग-अलग जगहों पर उपयोग करते हुए सीख सकेंगे इस वीडियो में हम मात्र इनका सामान्य परिचय आपको दे रहे हैं यहाँ पर हमने tally में एक company open कर रखी है सबसे पहले हम आपको बताते हैं company features F11 के बारे में tally prime के company features में जो options हैं वो आपके financial records को आपके business की जरूरत के हिसाब से maintain करने की क्षमता प्रधान करते हैं आये से सरल शब्दों में समझते हैं जैसा कि features का अर्थ होता है विशिष्टाएं tally software की कई विशिष्टाएं हैं जिनका आप अपनी जरूरत के अनुसा रूप्यों कर सकते हैं और यह सब ही आपको company features के अंतरगत मिलती हैं मां लेजे आपने tally में 10 कंपनियां बना रखी हैं और उनमें से किसी एक कंपनी में आप company features के कुछ options चालू यानि enable कर देते हैं देखें यहां पर features लिखा हुआ है और इसकी shortcut key है f11 टैली में कहीं भी काम करते हुए f11 key को press करके company features menu को access किया जा सकता है यानि उस तक पहुचा जा सकता है हम f11 key press कर रहे हैं यह देखिए company features alteration screen आ गई है और यहां tally में जो company active है उसका नाम भी दिखाई पड़ रहा है टैली प्राइम में company features को कुछ मुख्य categories में बाटा गया है जिन में basic यानि prior सभी के लिए उपयोगी है accounting features, inventory features और taxation अन्य features देखने के लिए यहां show more features के आगे no दिखाई पड़ रहा है उसे yes करना होगा वेक स्पेस की press करें yes पर जाएं और enter प्रेस करें देखे कुछ और features दिखाई पड़ने लगे हैं और यदि आप सभी features देखना चाहते हैं तो show all features को भी yes कर दें यहां पर एक महत्वपून बात ध्यान रखें आपको जिन features की जरूरत है सिर्फ उन्हें ही चालू करें यानि yes करें क्योंकि आप जितने भी features चालू करेंगे उन सभी की एक एक process और बढ़ जाएगी अब आप यहां कुल 6 categories देख रहे हैं और इन सभी categories में इनके नाम के अनुसार बहुत सी settings भी उपलब थें जो कि हमें voucher entry के दोरान advanced functions की सुविधा प्रदान करती हैं यहां दिखाई पढ़ रहें किसी भी option पर जाने के दो तरीके हैं पहला उस पर mouse से क्लिक कर दें दूसरा आप या down arrow से उस पर जाएं चलिए हम कुछ options समझ लेते हैं जैसे accounting के अंतरगत enable bill wise entry दिखाई पढ़ रहा है यह option चालू है इसका मतलब यह है कि जब भी आप किसी supplier या customer से संबंधित कोई transaction record करेंगे तो tally आप से पूछेगा कि आप जो transaction record कर रहे हैं वो advanced payment से संबंधित है या किसी पुराने बकाया bill से इत्यादी अब यदि आप इस option को no करके window save कर लेंगे तो tally आप से ये प्रश्न पूछना बंध कर देगा आईए अब inventory यानि stock के अंतरगत आने वाले enable batches के बारे में समझ लेते हैं अब ये option बंध है यदि हम चाहते हैं कि जब भी कोई माल यानि goods खरीदे या बेचे तो उसके साथ उस माल के batch यानि उस माल की manufacturing date, expiry date, इत्यादी की जानकारी भी हो तो ये काम हम इस option को yes करके कर सकते हैं चलिए taxation के अंतरगत आने वाले एक बहुत ही महत्वपून option enable goods and services tax को भी समझ लेते हैं जिन लोगों के पास GST number है तो उन्हें tally में GST के नियमों के अनुसार रिसाब किताब रखने के लिए enable goods and services tax को yes रखना होता है पर जिनके पास GST number नहीं है उन्हें इस option को no करना होता है जैसे कि हमारे पास GST number नहीं है तो हमें इसे no करना होगा हम mouse से इस पर click कर रहे हैं अब no के लिए end type करें और enter press कर दें अब इस window को accept करने के लिए control और a की इस press करें आगे बढ़ने से पहले हम आपको फिर याद दिला दें कि इस वीडियो में हम आपको जो समझा रहे हैं वो एक बार देखकर नहीं समझा जा सकता है इन्हें टैली में काम करते समय अलग-अलग स्थान पर हम आपको उप्योग करते हुए सिखाएंगे इस वीडियो में हम मात्रहिन का सामान्य परिचय आपको दे रहे हैं आई आप Configuration FL को समझ लेते हैं टैली प्राइम में Configuration के अंतरगत ऐसे options हैं जो आपको किसी feature को modify करने में मदद करते हैं यहाँ आपको दो महतुपून बातें बता दें पहली जब Configuration के किसी भी option को enable यानि चालू किया जाता है तो Data Directory में जितनी भी कमपनिया हैं उन सभी पर इसका प्रभाव पड़ता है अब Data Directory क्या है इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे दूसरी बात यह कि Configuration Options उनके operation के हिसाब से बदलते रहते हैं सरल चब्दों में कह सकते हैं कि अलग-अलग जगह पर काम करते समय जब हम F12 की प्रेस करते हैं तो काम के हिसाब से Configuration window भी बदल जाती है इसे अच्छे से समझने के लिए पहले हमें Vouchers में जाना होगा जिसके लिए V प्रेस कर रहे हैं यहां पर हम आपको बता दें कि Vouchers का उप्योग ट्रंसेक्शन रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है जिन पर हम इसके बाद वाली वीडियो में काम करेंगे देखिए V प्रेस करते ही Accounting Voucher Creation स्क्रीन आ गई है जिसमें Right Side Button Bar में सबसे नीचे Configure लिखा हुआ है और उसके आगे उसकी Short Cut की F12 दिखाई पड़ रही है हम F12 प्रेस कर रहे हैं देखिए Voucher Configuration विंडो आ गई है और यहां कई Options दिखाई पड़ रहे हैं आप इन Options को अपने Business की जरुरत के हिसाब से Configure कर सकते हैं उदारन के लिए हम इनमें से एक समझ लेते हैं इसमें यहां Warn On Negative Cash Balance लिखा है और उसके आगे Yes लिखा है इसका मतलब यह हुआ कि जब आप Cash Payment से संबंधित कोई Transaction Record करने जाएंगे और आपकी Books में Cash Account का Balance कम होगा तो Tally आपको Negative Cash की Warning देता है और यदे आप चाहते हैं कि Cash Balance Negative होने के बाद भी इस तरह की Warning ना आए तो आप इसे No करके इस Window को Save करें इस तरह आप किसी भी Option का उप्योग करके अपनी जरूरत की अनुसार Configuration कर सकते हैं चलिए एक और उधारन देख लेते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं और यहां से हम Day Book देखना चाहते हैं जिसका Short Cut है K देखिए Day Book की Screen आ गई है यह इंतरह की Report है और आगे हम इसके बारे में विस्तार से समझेंगे इसमें भी Right Side Button बार में नीचे आप Configure लिखा हुआ देख रहे हैं यह देखिए यहां भी Configuration Screen आ गई है और आप यहां कई Options देख रहे हैं इन Options को आप अपने बिजनस की जरूरत के हिसाब से Configure कर सकते हैं यहां पर हम आपको एक बात याद देलाना चाहेंगे जैसा कि हमने आपसे कहा था कि अलग-अलग जगह पर कारे करने के हिसाब से Configuration Window भी बदल जाती है तो यहां पहले वाली Configuration Window और अभी जो Configuration Window Open है आपने देखा होगा कि दोनों अलग-अलग हैं संक्षिप में हम यह कहना चाहते हैं कि अलग-अलग स्क्रीन पर जब आप F12 प्रेस करेंगे तो आप जो भी काम कर रहे होंगे उसके हिसाब से आपको Configuration Window दिखाई देगी चलिए Company Features और Configuration को शॉट में समझ लेते हैं Company Features की साहता से आप जिस Company में चाहें उसमें कुछ अत्रिक्त सुविधाएं या Features चालू कर सकते हैं जैसा कि मान लिजिए आप पार्टियों का Bill-to-Bill हिसाब रखना चाहते हैं या Goods का Batch-wise रिकॉर्ड रखना चाहते हैं या यदि आपके पास GST नंबर नहीं है या है और आप उसके हिसाब से अपनी account books रखना चाहते हैं तो यह काम आप Company Features की साहता से कर सकते हैं जबकि Configure Option की साहता से आप टैली में जो भी सुविधाएं उपलब्ध हैं यानी features available हैं उन्हें activate या deactivate कर सकते हैं जैसे यदि आप cash payment से संबंधिक कोई transaction record कर रहे हूं और उस समय आपकी books में cash balance नहीं है तो टैली हमें negative cash की warning देता है इसी तरह आप किसी माल का sales bill बना रहे हैं और वो माल stock में नहीं है तो टैली negative stock की warning देता है यदि आप चाहते हैं कि transaction record करते समय तैली आपको इस तरह की warning ना दे तो आप इसे configuration की सायता से बंद कर सकते हैं और जो options बंद हैं उन्हें चालू कर सकते हैं पर ध्यान रखें यह activation या deactivation data directory की सभी कंपनियों पर लागू होगा पहले हम एक पर फिर receipt voucher के बारे में समझ लेते हैं जब व्यवसाय में नकदी या bank के माध्यम से व्यवसाय का स्वामी कोई पूझी लाता है या किसी ग्राहत से payment या advance प्राप्त होता है या किसी अन्य कारण से प्राप्ती होती है तो इस तरह के transaction को receipt voucher में record किया जाता है यहां एक बहुत यह महत्पून बात ध्यान रखें कि cash sales से प्राप्त होने वाली कोई भी राशी यानि प्राप्ती इस voucher में नहीं आएगी उसका कारण यह है कि tally ने sales के लिए अलग से voucher बना रखा है transaction record करने से पहले कुछ महत्पून बातें फिर से दोहरा लेते हैं जब भी कोई transaction होता है तो उसे record करने के लिए सबसे पहली step है कि हम यह पहचाने कि transaction किस voucher में record होगा और यह हम आपको किसे भी transaction को देखकर कैसे पहचाने कि उसे tally में किस voucher में record करना है यह वाली वीडियो में बता चुके हैं transaction पहचानने वाली वीडियो में हमने receipt voucher से संबंधित कुछ transactions छांट लिए थे उन्हें transactions को हम tally में record करेंगे receipt voucher में काम करने से पहले हम आपको याद दिला दें कि manual accounting की process के बीच हमने आपको journal में entry करने के कुछ नियम बताए थे और चुकि tally में हम journal के स्थान पर vouchers का उप्योग करते हैं इसलिए journal के वो ही नियम यहां भी लागू होंगे सबसे पहला नियम है आप transaction सामने रख कर ये देखें कि प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं उनका नाम क्या है या आप उनका क्या नाम दे सकते हैं दूसरा नियम दोनों खाते किस प्रकार के हैं जैसे personal account, real account या nominal account तीसरा नियम इन दोनों खातों के बारे में golden rules of accounting क्या कहते हैं यानि इनमें से कौन सा account debit होगा और कौन सा credit होगा तो आए इन नियमों के साथ आगे काम करते हैं हमारा पहला transaction है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंध करने के लिए एक लाख रुपए नकत पूंजी यानि capital लाए अब हमारा पहला सवाल है इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां नकदी आई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकदी कौन लाया है हम यानि व्यापार का स्वामी नकदी लाया है जैसा कि हमने आपको capital की परिभाशा में बताया था कि जब कोई व्यक्ति अपने व्यापार में कोई संपत्ती या माल या नकदी लाता है तो ये उसकी पूझी कहलाती है तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता यानि इस ट्रांजिक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं नकदी यानि कैश और पूझी यानि capital दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं इसका निन नया आप types of accounts की definitions को ध्यान में रखकर कर सकते हैं और इसके बारे में हम आपको detail में हमारी वीडियो definition of account and types of accounts में बता चुके हैं types of accounts के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि नकदी का खाता real account है और पूझी यानि capital का खाता personal account अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट इसके बारे में हम आपको golden rules of accounting वाली वीडियो में समझा चुके हैं देखें पूंजी आई यानि प्राफ्थ हुई है और इसे देने वाला है capital account जो की personal account है और personal accounts के लिए golden rules of accounting है देने वाले को credit करो यानि credit the giver इसका मतलब यह हुआ कि capital account credit होगा अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है व्यापार में cash आया है और cash real account है और real accounts के लिए golden rules of accounting है जो बस तो व्यापार में आये उसे debit करो डेविट what comes in इसका मतलब यह हुआ कि cash account debit होगा तो चलिए tally में इस transaction को record कर लेते हैं टैली में जैसे ही हम कोई company open करते हैं तो सबसे पहले gateway of tally की screen दिखाई पड़ती है और इसे हम tally में जाने का main gate यानी मुखे दर्वाजा भी कह सकते हैं यहां आपको अलग-अलग headings जैसे masters, transactions, utilities और reports दिखाई पड़ रहे हैं और इनके अंतरगत कुछ options भी दिखाई पड़ रहे हैं हम masters के अंतरगत आने वाले तीनों options का उपयोग करते हुए आपको ledgers create करना और उन्हें alter और delete करना बता चुके हैं आज हम transactions hiding के अंतरगत आने वाले पहले option vouchers जिसे हम accounting vouchers भी कह सकते हैं में काम करने जा रहे हैं इसके सहदा से आप अपनी company में होने वाले सभी transactions को record कर सकते हैं vouchers के लिए keyboard पर VE को press करें देखें V press करते ही accounting vouchers creation screen आगे है इसमें दिखाई पड़ रहे right button bar को हम 5 भागों में बांच सकते हैं हम आगे बढ़ते हुए इन सभी के बारे में जानेंगे अभी आप ये जो भाग देख रहे हैं इसमें हमें सभी तरह के vouchers मिलते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ बाती चेक कर लेनी चाहिए जिसे की आगे काम करने में दिक्कत ना आए पहला F12 की सहायता से कुछ configurations चेक कर लें कीबोर्ड पर F12 की प्रेस करें और यहां Show More Configuration यदी No हो तो Big Space Key से उस पर जाएं और Yes टाइप करके Enter प्रेस करें देखें यहां यह पहला Option है Use Credit or Debit Instead of To or Buy During Voucher Entry यह हमें Yes चाहिए यदी No हो तो इसे Yes कर लें और यह सातवा Option Skip the Date Field During Voucher Creation हमें No चाहिए यदी यह Yes हो तो इसको No करके Enter प्रेस कर दें यहां दिखाई पढ़ रहे सभी Options को ज्यादा Detail में हम आपको आगी समझाएंगे अभी इन Changes को Accept करने के लिए Ctrl और A Keys को प्रेस करें आए अब दूसरी बात चेक कर लेते हैं यहां Change Mode दिखाई पढ़ रहा है और इसकी Shortcut Key है Ctrl और H हम Ctrl और H Keys को प्रेस कर रहे हैं अभी हम Double Entry Mode में काम करना चाहते हैं यदि यह Highlighted हो तो Escape Key से पहले वाली स्क्रीन पर आ जाएं और यदि Highlighted ना हो तो माउस से Double Entry को Select करके Enter Press करें इन दोनों Modes के बारे में हम आपको आगे समझाएंगे अभी हमने जो Changes किये हैं इनका प्रभाव हमारी कंपनी के सभी Vouchers पर तब तक रहेगा जब तक कि हम फिर से कोई Changes नहीं कर लेते आईए अब Accounting Vouchers पर काम करते हैं राइट बटन बार में सभी Vouchers के नाम और उनके नाम के आगे उनके Shortcuts दिखाई दे रहे हैं रिसीट वाउचर के लिए एप 6 की को प्रेस करें देखे ऐसा करते ही रिसीट वाउचर क्रिएशन विंडो ओपन हो गई है अभी हम डेट पर हैं आपको जिस तारीख में ये वाउचर बनाना है वो तारीख यहां पर टाइप करें हमें एक अप्रेल में ही इस वाउचर को बनाना है इसलिए हम एंटरप्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं इसमें पर्टिकुलर में CR यानी क्रेडिट ऊपर आ रहा है जबकि हमने मैनियूल अकाउंटिंग की प्रोसेस में जर्नल में आपको बताया था कि डेविट ऊपर आता है और क्रेडिट नीचे आता है पर टैली ने हमारी सुविधा के लिए इसे उल्टा कर दिया है यहां पहले क्रेडिट आ रहा है क्रेडिट में हमें जिससे रुपया प्राप्त हो रहा है उस लेजर का नाम लेना होता है जैसे कि कोई पार्टी का अकाउंट या कोई इंकम अकाउंट या कैपिटल अकाउंट हो सकता है इसके बार debit में हमें जिस तरह से रुपया प्राप्त हो रहा है जैसे cash या bank के माध्यम से तो उसका account लेना होता है ध्यान रखें, receipt voucher में देने वाले का account हमीशा पहले आता है और वो credit होता है और जिस तरह से रुपया प्राप्त होता है जैसे cash या bank account के माध्यम से वो बाद में आता है और वो debit होता है date के बाद हम enterprise करके credit पर आ गए हैं देखिए right side में एक list of ledger accounts आ रही है इस list में से आपको वो ledger select करना होगा जिसे credit करना है उसके लिए उस ledger के नाम का पहला अक्षर type करें हम capital account के लिए c type कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही type किये गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम highlight हो गए है आप up या down arrow से उस पर जा करके enterprise करें अब credit में amount type करें और enterprise कर दें enterprise करते ही नीचे वाली line में DR दिखाई पड़ रहा है enterprise करें अब यहाँ debit में पहले बताय अनुसार ledger select करें हमें cash account debit करना है इसलिए उसे select कर रहे हैं देखें ऐसा करते हमने जो राशी credit में लिखी थी वही राशी debit में भी आ गई है अब enterprise करें अब narration में आपने उपर जो transaction record किया है उसका sunk shift विवरंड दे दें यहाँ पर हमने लिखा 20 rupees 1 lakh cash brought in by the proprietor as capital अब enterprise करते हुए इस window को accept कर लें skip key से वापस gateway of Kelly पर चलते हैं चलिए अब हम देखते हैं दूसरा transaction एक मही को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशोग traders से दिलवाया था अशोग traders से हमें उसका commission 5000 रुपे चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने State Bank of India के खाते में deposit किया अब देखते हैं प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं देखे commission प्राप्त हुआ है यानि एक खाता है commission received का दूसरी बात commission किस तरह प्राप्त हुआ है cash या bank के माथम से तो हमें check प्राप्त हुआ है और check bank में जमा होगा यानि दूसरा खाता है bank का दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं तो देखिए commission received का खाता nominal account है और bank का खाता personal account अभी हमने जो निर्ने किया है accounts का उसे confirm करने के लिए हम list of accounts पर चलते हैं यहां आप देख सकते हैं commission received nominal account है और bank का खाता personal account है तो यहां से हमने confirm कर लिया है कि दोनों खाते किस प्रकार के हैं अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit देखें commission प्राप्त हुआ याने आई हुई है अब चुकि यह nominal account है और nominal accounts के लिए golden rules of accounting है सभी आमदनी और लाभों को credit करो credit all incomes and gains मतलब commission account credit होगा अब हम देखतें दूसरा खाता जो bank का है चुकि bank में पैसा आ रहा है यानी पाने वाला bank है और यह personal account है और personal accounts के लिए golden rules of accounting है debit the receiver यानी पाने वाले को debit करो मतलब bank account debit होगा जैसा हमने आपको list of accounts वाले वीडियो में बताया था हम उसी तरीके से इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें ये देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है commission प्राप्त हो रहा है मतलब commission account का balance बढ़ेगा और commission की राशी bank में जमा होगी तो bank का balance भी बढ़ेगा देखे list of accounts में commission received income के अंतरगत आता है और इसका नियम है यदि balance increase हो तो उसे credit करो अब bank account देखते हैं bank account assets में आता है और इसका नियम है यदि balance increase हो तो उसे debit करो यानि ये confirm हो गया कि हमने golden rules of accounting की साहता से जो नर्ने लिया था वस सही है चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं voucher creation screen पर जाने का एक तरीका और भी है उसके लिए go to पर mouse से click करें या alter और g press करें देखिए यहां पर सबसे पहला option है create voucher इस पर mouse से click करके enter press करें यह देखिए voucher creation screen आ गई है यहां हम आपको एक बहुत ही महतुपन बात बता दें कि go to की साहता से voucher creation screen पर जाना तब ज्यादा उपयोगी है जब आप tally में कहीं कोई काम कर रहे हैं जैसे कोई voucher बना रहे हैं या कोई reports आपने open की हुई है और उसे बीच आपको कोई दूसरा voucher बनाना हो तो पहले के काम को बंद किये बगेर ही go to की साहता से आप नया voucher open कर सकते हैं चले अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहां receipt voucher की window ही आ रही है क्योंकि अभी हमने इसके पहले receipt voucher का ही उपयोग किया था और यदि नई आ रही हो तो उसके लिए F6 की को प्रेस करें यहां पर voucher की date डालें एंटर प्रेस करें credit में जिस से या जिस बिहाफ पर प्राप्ती हुई है उस leisure का नाम सेलेक करें जैसे यहां हम commission received account सेलेक कर रहे हैं एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें एंटर प्रेस करें यहां debit में आपको उस bank का नाम सेलेक करना होगा जिसमें आपने check deposit किया है हमने SBI में check deposit किया है इसको हम सेलेक कर लेते हैं देखिए debit में भी वही amount आ रहा है जो हमने credit में type किया था एंटर प्रेस करें तेखिए ऐसा करते ही bank allocation window आएगी जिसमें right side में एक list दिखाई पड़ेगी और यदे list ना दिखाई दे तो space bar प्रेस करें और list में से transaction type select करें हम check select कर रहे हैं अब enterprise करें instrument number में आपको जो check प्राप्त हुआ है उसका number type करना है उसके बाद enterprise कर दें instrument date में जिस तारीख का check है वो तारीख type करें और फिर enterprise करें अब यह देखिए bank के सामने हमारा cursor आ गया है पर यहां पर कुछ type करने की कोशिश अगर हम कर रहे हैं तो वो type नहीं हो रहा है बलकि right side में list of banks आ गई है यदि यह list ना आए तो space bar प्रेस करें ऐसा करते ही right side में list of banks आ जाएगी इसमें down arrow key से specify bank पर जाएं और enterprise करें ऐसा करते ही आप से bank का नाम पुछा जाएगा आपको जिस bank का check मिला हो उसका नाम type करें और enterprise करतें अब यहाँ पर narration type करें being commission received from ashok traders yd check number 555-555 deposited in sbi अब control और a keys एक साथ प्रेस करें और इस voucher को accept करें आये short में एक और transaction record करके देख लेते हैं दो मैई 2020 को हमारे customer mohan traders ने हमें माल का order देते हुए 10,000 रुपए नकल advance दिये दिखिए इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं एक mohan traders और दूसरा cash account का mohan traders personal account है और cash account real account है golden rules of accounting के अनुसार mohan traders का खाता credit होगा और cash account debit होगा आये इस transaction को record कर लेते हैं सबसे पहले date डालें यहां पर party का नाम select करें चुकि इस party का laser नहीं बना हुआ है तो tally में काम के बीच laser बनाने के दो तरीके हैं या तो alter और c press करें यह देखिए laser creation screen आ गई है यह यहां उपर दिखाई पढ़ रहे create पर जाकर enter press करें यह देखिए laser creation screen आ रही है अब हम mohan traders का laser बना लेते हैं यहां amount डालें यह देखिए bill wise details की window आ रही है इसका क्या उप्य होगे यह हम आपको आगे बताएंगे अभी या तो आप इसमें on account select कर लें और आगे बढ़ जाएं या फिर backspace से वापस receipt voucher creation window पर आ जाएं यहां F11 प्रेस करके company features में जाएं और enable bill wise entry को no कर दें और इस change window को accept करने ऐसा करने पर जब आप आगे काम करेंगे तो bill wise details की window नहीं आएगी यहां हमें फिर से amount डालना होगा एंडर प्रेस करके आगे बढ़ें यहां पर DR ही रहने दें यहां cash account select करें और अब यहां narration type करके इस voucher को accept करने जब तक आप maintain bill wise details option को समझ नहीं लेते तब तक इस तरह की window आने पर या तो आपको on account select करके आगे बढ़ना है या फिर F11 की सहायता से इस option को no करना है अभी हमने receipt voucher में जो transactions record किये हैं उन्हें हम day book में कैसे देख सकते हैं और इन transactions में हमने जो लेजर उपियों किये हैं उन पर इन transactions का क्या प्रभाव पड़ा यह हम आपको सभी vouchers को समझाने के बाद बताएंगी अगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बार फिर से payment voucher के बारे में बता देते हैं जब व्यवसाय में नकदी या bank के माध्यम से कोई भी payment किया जाता है तो इस तरह की transaction की entry payment voucher में record की जाती है एक खास बात का ध्यान रखें यदि आपने cash purchase से संबंधित कोई payment की है तो वो इस voucher में नहीं आएगी और ऐसा इसलिए है क्योंकि टैली ने purchase के लिए अलग सी voucher बना रखा है transaction पहचानने वाली वीडियो में हमने payment voucher से संबंधित कुछ transactions चांक लिए थे उन्हें हम यहाँ पर फिर से बताएंगे और उनके अधार पर payment voucher में transactions record करेंगे हमारा पहला transaction है दो जून को राम शर्मा को नकट 2000 रुपए उधार दिये हमारा पहला सवाल होगा इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं तो transaction को ध्यान से देखें यहां नकदी गई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं नकदी किस को दी है तो नकदी राम शर्मा को दी है यानि इस transaction से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं नकदी और राम शर्मा दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं? राम शिर्मा का अकाउंट पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट के लिए नियम है देविट रेसीवर यानि पाने वाले को डेविट करो रामशर्मा को हमने रुपे उधार दिये हैं तो रामशर्मा हुआ पाने वाला मतलब रामशर्मा का खाता डेबिट होगा अब हम देखते हैं दूसरे खाते को जो cash का है cash गया है यह real account है और real account में जाने वाली वस्तू के लिए golden rule of accounting है credit what goes out यानि जो वस्तूव या पार्सी जाए उसे credit करो इसका मतलब cash account credit होगा चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहां हमने tally में अपनी company open कर ली है यदि आपको किसे निश्यत तारीख में बहुत से transactions record करना हूँ तो आप gateway of tally से current date बतल सकते हैं date के लिए f2 key press करें और आप जो तारीख चाहते हैं वो type करें जैसे हम 2 जून चाहते हैं तो यहां हमने type किया 2, 6 और enter press किया देखे current date 2 जून आ गई है आईए आप transaction record कर लेते हैं यहां हमें transactions के अंतरगत vouchers में जाना होगा और उसके लिए keyboard पर v key press करेंगे संभवत है आपके सामने payment voucher ही खुला होगा पर यदि कोई दूसरा voucher खुला हो तो देखें right pen में सभी vouchers और उनके नाम के पहले उनके shortcuts दिखाई पढ़ रहे हैं payment voucher के लिए f5 key press करें ऐसा करते ही payment voucher creation screen open हो जाएगी अभी हम date पर है और date पे वही तारीक दिखाई पढ़ रही है जो हमने current date में ली थी यहां हम आपको एक बात समझाना चाहेंगे मान लीजिए आपको किसी एक ही तारीक में कई transactions record करना है यानि आपको बार बार date बदलने की जरूरत नहीं है तो फिर बार बार date फील्ड पर क्यों जाएं date फील्ड पर जाने से बचने के लिए आपको configuration में कुछ change करना होगा उसके लिए F12 की प्रेस करें अब यहां show more configuration यदि no हो तो backspace की से उस पर जाएं और yes टाइप करके enter प्रेस कर दें अब यहां दिखाई पढ़ रहे options skip the date field during voucher creation को yes कर दें और फिर इस window को accept कर लें ऐसा करने से अब यह होगा कि भविश्य में आप जब भी कोई voucher बनाएंगे तो date field में करसर नहीं आएगा और जब भी आपको voucher की date बदलना हो तो date की shortcut की है F2 इसे प्रेस करके update बदल सकते हैं हमें 2 June में ही voucher बनाना है इसलिए हम आगे बढ़ रहे हैं इसमें particulars में DR यानि debit उपर आ रहा है जबकि हमने receipt voucher में यहां पर credit लिखा हुआ दिखा था उसका कारण यह है कि Tally ने हमारी सुविधा के लिए payment voucher में उपर debit दिया है debit में हम जिसे रुपिया देते हैं उस ledger का नाम लेना होता है जैसे कि कोई party का account या कोई expenses account या fixed assets का account हो सकता है इसके बाद credit में हमने जिस तरह से रुपिया दिया है जैसे cash या bank के माधियम से तो उसका account लेना होता है ध्यान रखें payment voucher में जिसे आप payment देते हैं उसका account हमेशा पहले आता है और वो debit होता है और जिस तरह से यानि जिस माधियम से रुपिया दिया जाता है जैसे cash या bank account के माधियम से तो वो बाद में आता है और credit होता है देट के बाद हम DR पर आ गए है देखे right side में एक list of leisure accounts आ रही है पर इसमें राम शर्मा का नाम नहीं है क्योंकि हमने उसका leisure बनाया ही नहीं है तो ये leisure हम यहीं से बना सकते हैं उसके लिए alter और C keys को press करेंगे देखे leisure creation window आ गई है नेम में हम राम शर्मा टाइप कर रहे हैं और चूंकि हमने ये रुपए उधार दिये हैं तो हम अंडर में loans and advances group सेलेक कर रहे हैं यदि आप group का नेने नहीं कर पा रहे हूं तो list of accounts की मदद ले सकते हैं अब control और A keys से इस window को accept कर ले देखे ऐसा करते ही debit में party का नाम आ गया है अब यहाँ पर amount डालना होगा amount डाल करके enterprise करें enterprise करते ही आप नीचे वाली line में आ जाएंगे यहाँ पर CR दिखाई पड़ रहा है और हमें यहीं चाहिए enterprise करें अब यहाँ credit में पहले बताए अनुसार ले जो select करें हम cash account select कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही हमने जो राशी debit में लिखी थी वही राशी credit में भी आ गई है enterprise करें अब narration में आपने उपर जो transaction किया है उसका संक्षिप्त विवरंट दे दें हमने यहाँ टाइप किया being rupees 2000 loan given to Ram Sharma अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लें और अब escape key से वापस gateway of tally पर चलते हैं अब दूसरा transaction है 31 July को हमने State Bank of India का 3000 रुपए का check दे कर cycle खरीदी सबसे पहले प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं यह देख लेते हैं यहाँ cycle खरीदी गई है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं cycle खरीदने के लिए payment किस तरह से किया गया है तो वो bank का check दिया है यानि payment bank द्वारा किया गया इस तरह हमने देखा कि transaction से प्रभावित होने वाले दो खाते है cycle account और bank account यहाँ हमारा bank account से तातपर है State Bank of India से दूसरा सवाल है खाते किस प्रकार के हैं देखिए bank का खाता personal account है और cycle का खाता real account है हम इसे list of accounts की साहता से भी confirm कर लेते हैं यह देखिए bank का account personal account है और cycle का खाता real account है यहाँ हमने दोनों खाते हैं किस प्रकार के हैं यह confirm कर लिया है अब तीसरा सवाल कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit cycle का खाता real account है और real accounts के लिए नियम है जो वस्तु व्यापार में आए उसे debit करो debit what comes in यहाँ cycle आई है मतलब cycle account debit होगा दूसरा खाता है bank का और यह personal account है personal accounts के लिए नियम है credit giver देने वाले को credit करो यहाँ bank से payment किया गया है मतलब देने वाला bank account है तो यह credit होगा जैसा कि हमने आपको list of accounts वाली वीडियो में बताया था हम उस तरीके से इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें यह देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है हमने bank से payment किया है तो bank का balance कम होगा साथ ही cycle खरीदी है तो cycle खाते का balance बढ़ेगा यह देखे लिस्ट of accounts में bank का खाता assets के अंतरगत आता है और इसका नियम है यदि balance decrease हो तो उसे credit करो अब cycle का account देखते हैं यह भी assets में आता है और इसके लिए नियम है यदि balance increase हो तो उसे debit करो इसका मतलब यह हुआ कि अब यह confirm हो गया है कि हमने golden rules of accounts की सहायता से जो नर्ने लिया था वो सही है चलिए अब tally में इस transaction को record कर लेते हैं accounting vouchers के लिए V प्रेस करें यहाँ payment voucher की window ही आ रही है क्योंकि अभी हमने इसके पहले payment voucher का ही उप्योग किया था यदि नहीं आ रही हो तो उसके लिए F5 की प्रेस करें देखिए हमारा cursor date वाले field में नहीं रुका क्योंकि इसके पहले वाले transaction की समय हमने configuration में जाकर उसे change कर दिया था यहाँ हमें voucher की date बदलना है तो उसके लिए F2 की को प्रेस करना होगा अब यहाँ पर date डाल दें enter प्रेस करें DR में जिसको या जिस भी हाफ पर payment किया गया है उस ledger का नाम सिलेक करें जैसे यहाँ हम cycle account सिलेक करना चाहते हैं पर यह ledger हमने बनाया नहीं है नया ledger बनाने के लिए ctrl और c की इसको एक साथ प्रेस करें ledger creation window आ जाएगी अब यहाँ पर ledger का नाम टाइप करें enter प्रेस करें यहाँ under में fixed asset script सिलेक करें और फिर इस window को accept कर लें देखे ऐसा करते ही debit में account का नाम आ गया है अब हमें यहाँ amount डालना होगा enter प्रेस करें enter प्रेस करते ही नीचे वाली line में यहाँ अपने आप cr लिखा हुआ दिख रहा है enter प्रेस करें अब यहाँ credit में पहले बताए अनुसार लेजर सिलक करें हम state bank of india सिलक कर रहे है दिखें ऐसा करते हमने जो राशी debit में लिखी थी वही राशी credit में भी आ गई है अब enter प्रेस करें ऐसा करते ही bank allocation window आएगी जिसमें right side में एक list दिखाई पड़ेगी और यदि list ना दिखाई दे तो space bar प्रेस करें यहाँ list में कुछ transaction type दिखाई पड़ रहे हैं payment के अन्य transaction type देखने के लिए show more पर क्लिक करें या उस पर जाकर enter प्रेस करें ऐसा करते ही सभी transaction types दिखाई पड़ने लगें इन में से आपने जिस भी तरह से payment किया है वो select करें हम check select कर रहे हैं अब enter प्रेस करते हुए instrument number पर आएं यहाँ आपने जो check दिया है उसका number type कर दें और फिर enter प्रेस करें instrument date में जिस तारीख का check दिया है वो तारीख type करें यहाँ by default voucher की तारीख ही आ रही है और यही हमें चाहिए यहाँ पर एक महतुपून बात का ध्यान रखें हमने transaction type में check select किया था इसलिए उससे संबंधे जानकारी मांगी जा रही है आप जो भी transaction type करेंगे यहाँ आपको उससे संबंधे जानकारी देना होगी तारीख type करने के बाद अब enter प्रेस करके आगे बढ़ें यहाँ पर narration type कर दें और अब इस voucher को accept कर लें अभी हमने payment voucher में जो transactions record किये हैं उन्हें हम day book में कैसे देख सकते हैं और इन transactions में हमने जो laser उप्योग किये हैं उन पर इन transactions का क्या प्रभाव पड़ा यह हम आपको सभी vouchers को समझाने के बात बताएंगे आईए अब पहले हम Contra voucher को समझ लेते हैं जब cash account से patty cash cash account से bank account bank account से cash account या फिर एक bank account से दूसरे bank account में fund transfer किया जाता है तो उनकी transactions को record करने के लिए इस voucher का उप्योग किया जाता है इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं यहां मतुपन बात यह है कि अभी हमने Contra voucher में जो transfer बताए हैं उनमें cash account और bank account दोनों ही हमारे हैं इसमें बाहर की कोई party समलित नहीं है यानि Contra voucher में सिर्फ वे transactions आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी सरल शुब्दों में हम यह कह सकते हैं कि इस voucher का उप्योग पैसा एक जेब से निकाल कर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है transaction पहचानने वाली वीडियो में हमने Contra voucher से संबंधित कुछ transactions छांक लिये थे उन्हें यहाँ पर हम फिर से बताएंगे और उनके आधार पर Contra voucher में काम करेंगे हमारा पहला transaction है दो अप्रेल को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकट जमा किये पहला सवाल यह कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां bank में नकट रुपए जमा किये हैं यानि cash गया है तो यह हुआ एक खाता अब दूसरा खाता देखते हैं cash कहां गया है या किसे दिया है तो cash bank में जमा किया गया है यानि दूसरा खाता हुआ bank का दूसरा सवाल यह कि यह खाते किस प्रकार के हैं तो नकटी यानि cash का खाता real account है और bank का खाता personal account अब तीसरा सवाल कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit तो bank में हमने रुपए जमा किये हैं या कह सकते हैं कि bank को रुपए दिये हैं तो bank हुआ पाने वाला bank account personal account है और personal account के लिए नियम है debit the receiver पाने वाले को debit करो मतलब यहां पर bank account debit होगा अब हम तेखते हैं दूसरे खाते को जो cash का है यह real account है और real accounts के लिए नियम है credit what goes out यानि जो वस्तु व्यापार से जाए उसे credit करो अब यहां पर जो चीज गई है वो है नकदी यानि cash इसका मतलब यह हुआ कि cash account credit होगा तो चलिए tally में इस transaction को record कर लेते हैं यहां हमने tally में अपनी company open कर ली है अब transaction को record कर लेते हैं अब हम gateway of tally पर हैं यहां हमें transactions hiding के अंतरगत vouchers में जाना होगा और उसके लिए keyboard पर V प्रेस करें देखे right button bar में सभी vouchers के नाम और उनके आगे उनके shortcuts दिखाई पढ़ रहे हैं Contra voucher के लिए F4 key प्रेस करें यह देखे ऐसा करते ही Contra voucher creation window open हो गई है यहां एक महतुपुन बात पर ध्यान दें कि जिस तारीख में कोई transaction होता है टैली में उसी तारीख में उसे record किया जाता है हम जो transaction record करना चाहते हैं वो 2 April का है तो हम F2 key press करके यहां पर 2 April टाइप कर देंगे और enter press कर देंगे enter press करते ही हम particulars में आ गए हैं जिसमें CR यानी credit दिखाई पढ़ रहा है साथी right side में एक list of ledger accounts दिखाई पढ़ रही है इस list में महतुपुन बात यह है कि यहां सिर्फ वे ही ledgers दिखाई पढ़ते हैं जो bank और cash से संबंधित होते हैं क्योंकि contract voucher में इन दोनों के बीट जो transactions होते हैं केवल वही record किये जा सकते हैं credit में हम cash account select कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही cash account में जो balance है वो दिखाई पढ़ रहा है इसे हम अलग से भी लिख लेते हैं इसके बाद यहां हमें amount में 20,000 रुपे टाइप करना है पर अभी हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं इसलिए 20,000 की जगह पर हम एक लाग 20,000 करके enterprise कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही नीचे negative cash की warning आ रही है और जितना cash कम है उसका amount भी लिखा हुआ आ रहा है ध्यान दे हमारे पास जो cash account का balance है और transaction में हम जो amount record करने जा रहे थे यह उन दोनों का difference है कहने का मतलब यह है कि यदि आप यह transaction record करना चाहते हैं तो आप कि books में इतना cash और होना चाहिए यदि आप इसे अंदेखा करके आगे बढ़ने के लिए enterprise करते हैं तो देखिए यह balance जितना कम है वो यहां भी लाल रंग में लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है यदि आप इस तरह की warning के बाद भी transaction record करना चाहते हैं तो कर सकते हैं transaction record करने की process वैसी ही रहेगी जैसी हम आपको आगे बताने वाले हैं यहां पर एक बात ध्यान रखें यदि आप चाहते हैं कि transaction record करते समय negative balance होने के बाद भी negative cash की warning ना आए तो उसके लिए आपको F12 की प्रेस करके one on negative cash balance इस option को no करना होगा और उसके बाद window को accept करना होगा हम ऐसा नहीं चाहते हैं इसलिए escape की प्रेस करके वापस पहली वाली screen पर चलते हैं हमें एक लाग बीस हजार के स्थान पर बीस हजार ही चाहिए उसके लिए backspace की प्रेस करें यहां पर amount change कर दें अब enter प्रेस करें यह देखे अब cursor DR यानि debit पर आ गया है आगे बढ़ने के लिए enter प्रेस करें यहां हमें bank account यानि state bank of india को debit करना है तो उसे select करेंगे फिर enter प्रेस करेंगे यह देखे ऐसा करते ही जो राशी credit में लिखी हुई थी वही राशी debit में भी आ गई है enter प्रेस करें bank allocation window आएगी यहां पर हमें कुछ भी change नहीं करना है इसलिए हम enter प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही cash denomination window आएगी यदि आप जिस तरह के notes bank में जमा कर रहे हैं उसका record रखना चाहते हैं तो details भरते हुए आगे बढ़ें और यदि आप record नहीं रखना चाहते हैं तो enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ जाएं हम वापस contra voucher creation screen पर आ गए हैं यहां narration में being bank account opened in sbi with rupees 20,000 cash टाइप करके हम इस voucher को accept कर रहे हैं अब देखते हैं दूसरा transaction 31 मही को हमने state bank of india से चेक द्वारा 5000 रुपए नकद निकाले पहला सवाल यह कि इस transaction में प्रभावित होने वाले दूखाते कौन से हैं transaction को ध्यान से देखें यहां पर चेक के माध्यम से bank से रुपए निकाले गए हैं तो bank हुआ पहला खाता अब दूसरा खाता देखते हैं bank से नकदी निकाली गई इसलिए दूसरा खाता हुआ cash का अब आता है दूसरा सवाल कि खाते किस प्रकार की हैं bank का खाता personal account है और नकदी यानि cash का खाता real account है चलिए अब list of accounts में देख लेते हैं यह देखे बैंक का account personal account है नकदी का खाता देख लेते हैं यह देखे नकदी का खाता real account है यहां हमने दोनों खातों को confirm कर लिया है अब आता है तीसरा सवाल कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा credit bank account personal account है और personal accounts के लिए नियम है credit the giver यानि देने वाले को credit करो अब यहां हमने bank से रुपए निकाले यानि bank ने हमें रुपए दिये हैं तो देने वाला हुआ bank इसका मतलब bank account credit होगा अब देखते हैं दूसरा खाता जो cash का है cash account real account के अंतरगत आता है और real accounts के लिए नियम है debit what comes in यानि जो वस्तु व्यापार में आए उसे debit करो यहां पर हमारे पास cash आया है इसका मतलब यह हुआ कि cash account debit होगा आये अब list of accounts से भी इसे confirm कर लेते हैं उसके लिए पहले हमें यह देखना होगा कि इस transaction का दोनों खातों पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है हमने bank से रुपया निकाला मतलब bank का balance कम होगा और हमारे पास cash आया है मतलब cash account का balance बढ़ेगा आये हम list of accounts पर चलते हैं यहाँ देखे bank account assets में आता है और उसके लिए नियम है यदि balance decrease हो तो उसे credit करो अब cash account देख लेते हैं यह भी assets में आता है पर इसका balance increase हो रहा है और assets में increase के लिए नियम है उस खाते को debit करो यानि यह confirm हो गया कि हमने golden rules of accounts की सायता से जो ने ने लिया था वो सही है आये अब टेली में इस transaction को record कर लेते हैं अभी हमारे सामनी contra voucher खुला हुआ है प्रेस करके वो तारीख डालें जिस तारीख में transaction हुआ है एंटर प्रेस करें यहां credit में हमें State Bank of India को select करना है और यहां amount type कर दें अब एंटर प्रेस करें एंटर प्रेस करते ही bank allocations window आएगी space bar प्रेस करें transaction type select करें और फिर पूछी गई जानकारी टाइप करने के बाद एंटर प्रेस कर दें हम वापस contra voucher creation screen पर आ गए हैं यहां पर DR याने debit दिखाई पढ़ रहा है आगे बढ़ने के लिए एंटर प्रेस करें यहां debit में हमें cash account को select करना होगा एंटर प्रेस करें अब यहां transaction का संक्षिप्त विवरन यानी narration टाइप कर दें अब एंटर प्रेस करते हुए इस voucher को accept कर लें आए अब short में एक और transaction record करके देख लेते हैं 1 June 2020 को हमने State Bank of India के check number 123322 dated 1 June 2020 से 5000 रुपए Bank of Maharashtra में transfer किये यह आप देख सकते हैं इस transaction में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं State Bank of India और Bank of Maharashtra यह दोनों ही खाते Bank के हैं जो की personal account है golden rules of accounting के अनुसार State Bank of India का खाता credit होगा और Bank of Maharashtra का खाता debit होगा आए इस transaction को record कर लेते हैं F2 की press करके तारीख एक जून कर दें Credit में State Bank of India सेलेक करें amount डालें Bank Allocations में Space Bar प्रेस करके Transaction Type सेलेक करें Instrument Number में Check Number डालें Instrument Date में Voucher की तारीख आ रही है और यही तारीख हमारे चेक की भी है आगे बढ़ें debit में Bank of Maharashtra सेलेक करें Enter प्रेस करके आगे बढ़ें यहां फिर से Bank Allocations window आएगी जिसमें हमने पहले जो details दी थी वो by default आ रही है Enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ें यहां पर हमें उस bank का नाम टाइप करना होगा जिस bank का यह चेक है नाम टाइप करना हम आपको पहले ही बता चुके हैं नीचे narration type करें और इस voucher को accept कर लें मान लीजिये हमने एक अप्रेल को व्यापार के लिए 51,000 रुपए का माल नकत खरीदा और जो माल खरीदा था उसे 2 अप्रेल को 75,000 रुपए में नकत बेश दिया अब ऐसा बोलने में तो ठीक लगता है पर तरसल यह असपश्ट है इसमें हमें यह नहीं मालूम पड़ता कि क्या माल था कितना था उसका रेट क्या था इत्यादी जब हम व्यापार में माल खरीदने बेचने का काम करते हैं तो जो भी माल यानि गुट्स खरीदते बेशते हैं उनका पुरा रिकॉर्ड रखना होता है जिससे हमें बहुत ही आसानी से यह पता चल जाता है कि कौन सा माल खरीदा उसकी कितनी क्वांटिटी थी क्या भाव था कौन सा माल बेचा कौन सा माल स्टॉक में है इत्यादी और इनी कारणों से टैली में हमें purchase voucher और sales voucher के transactions record करनी के पहले stock items बनाना होते हैं तो ये तो आपने जाना कि stock items बनाने की जरूरत क्यूं है अब बताते हैं कि stock items के लिए stock groups की जरूरत क्यूं है इसे एक उधारन की साहिता से समझें मान लीजिए हमारा ABC Electricals and Electronics के नाम से एक showroom है जिसमें हम अलग-अलग company के, अलग-अलग size और capacity के बहुत सारे products जैसे televisions, washing machines, computers, laptops आदी रखते हैं और हमारे पास ऐसे बहुत से products हैं इसका एक छोटा सा उधारन हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं टैली में इन सभी products के अलग-अलग खाते तो खोल सकते हैं पर यदि हम एक साथ शीगरता से यह देखना या जानना चाहते हैं कि हमारे पास कुल कितने televisions, washing machines, computers और laptops हैं या हम यह जानना चाहें कि हमारे पास कौन सी company के कितने televisions, washing machines, computers या laptops हैं तो इस तरह की जानकारी के लिए हमें हर item का अलग-अलग stock देखना होगा और उन्हें product और brand के हिसाब से अलग-अलग कहीं लिखना होगा और फिर उनकी जोड लगाना होगी यानि एक लंबा और बहुत जादा समय लेने वाला procedure होगा और इतना करने के बाद भी इस हिसाब में गल्ती की संभावना बनी रहेगी तो अब इसका क्या हल है? तो इसका हल ये है कि पहले हम stock groups बना लें और फिर उन groups में stock items के खाते खोलनें हमने जोडारण बताया इसे हम एक चार्ट की सहता से और भी सरल तरीके से समझ लेते हैं इस चार्ट में सबसे उपर ABC Electricals and Electronics लिखा है और इस showroom में क्या-क्या products हैं वो दूसरी line में दिखाई पढ़ रहे हैं यहां हम समझाने के लिए इन सभी products में से सिर्फ TV के subgroups बना कर आपको दिखा रहे हैं देखे टीवी में किस-किस company के टीवी हैं वो तीसरी line में दिखाई पढ़ रहे हैं अब इन में से किसी एक company के टीवी पर जाते हैं तो हमें यह पता चलता है कि इन में कौन-कौन सी size के टीवी है टैली में यदि इस तरह के stock groups और subgroups बना कर उनके अंदर stock items बना लें तो हमें stock से संबंधित सभी जानकारी बगेर किसी गलती के बढ़ी आसानी से और जल्दी मिल जाएगी अब सवाल यह है कि जब टैली ने accounts यानी ledgers के लिए group और subgroups बना कर दिये हैं तो stock items के लिए कोई group और subgroup बना कर क्यों नहीं दिया इसका जवाब यह है कि ledgers के लिए तो जो group और subgroups बना कर दिये गए हैं वो accounting के principle के हिसाब से बने हुए हैं और वो prior सभी के लिए समान रूप से उपयोगी होते हैं जबकि प्रतेक व्यापार के stock items अलग-अलग होते हैं और जब stock items अलग-अलग होते हैं तो stock groups भी अलग-अलग होंगे यही कारण है कि टैली हमें stock groups बना कर नहीं देता है और यह हमें बनाने पड़ते हैं तो चलिए टैली की इस वीडियो में अब हम आपको बता देते हैं कि stock groups कैसे बनाते हैं हमने टैली में जो company बनाई थी वो open कर ली है इस company में पहले हम बहुत से lasers बना चुके हैं और इसी में हमने कुछ vouchers में transactions भी record किये हुए हैं अब आगे जलते हैं टैली में जैसे ही हम कोई company open करते हैं तो सबसे पहले gateway of tally की screen दिखाई पड़ती है और इसे हम tally में जाने का main gate यानि मुखे दरवाजा कह सकते हैं यहां आपको अलग-अलग headings जैसे masters, transactions, utilities और reports दिखाई पड़ रहे हैं और इनके अंतरगत कुछ options भी दिखाई पड़ रहे हैं हम masters के अंतरगत आने वाले इन तीनों options का उपयोग करते हुए lasers create करना और उन्हें alter और delete करना सीख चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम बताएंगे create और chart of accounts की सहता से stock groups बनाना तो चलिए masters heading के अंतरगत create के लिए c प्रेस करते हैं यह देखे लिस्ट of masters आ रही है हमें इसमें inventory masters के अंतरगत stock group में जाना होगा हम mouse से उस पर click करके enter प्रेस कर रहे हैं अब यह देखे stock group creation screen आ गई है यहां name के आगे group का नाम type करें हमने type किया tv enter प्रेस करें अलियास को हम आगे बताएंगे enter प्रेस करके आगे बढ़ें under में primary यानी मुख्य ही रहने दें क्योंकि यह हमारा मुख्य group है enter प्रेस करें should quantities of items be added इसकार्थ यह है कि इस group के अंतरगत जो भी stock items आप बनाएंगे क्या उन सभी quantity का total किया जाना चाहिए यहां हम yes के लिए y type करेंगे और फिर इस window को control और a से accept कर लेंगे अभी हमने tv का जो main group बनाया है उसके अंदर एक subgroup भी बना लेते हैं stock group creation window खुली हुई है name में हम sony tv टाइप कर रहे हैं अंदर में हम list of groups में से tv चुनेंगे क्योंकि हम जो group बना रहे हैं वो tv का subgroup है देखिए ऐसा करते ही should quantities of items be added के आगे yes अपने आप आगया है क्योंकि हमने अंदर में tv चुना है और tv का group बनाते वक्त हम should quantities of items be added को yes कर चुके हैं अब कंट्रोल और एक की से इस window को accept कर लेते हैं अब escape की दबाते हुए हम वापस gateway of tally पर आ गए हैं अभी हमने एक बार में एक यानि single stock group बनाना सीखा आये अब देखते हैं कि यदि एक ही बार में एक से ज्यादा यानि multiple stock groups बनाना हूँ तो वो कैसे बना सकते हैं उसके लिए हमें chart of accounts में जाना होगा chart of accounts के लिए हम h press कर रहे हैं और अब down arrow से stock groups पर जाकर enter press करेंगे और यहां multi masters के लिए alter और h keys को press करेंगे देखें list of multi masters आ रही है multi create already highlighted है हम enter press करेंगे यह देखें यहां पर multi stock group creation screen आ गई है यहां हम दो तरह से groups बना सकते हैं पहला उसके लिए हमें under group में वो group select करना होगा जिसके अंतरगत हम subgroups बनाना चाहते हैं पर यहाँ पर list of groups ही दिखाई नहीं पड़ रही है, जिसमें से हम group select कर सकें, तो list of groups के लिए backspace की press करें, यह देखिए ऐसा करते ही list of groups आ गई है, अब इसमें से हम group select कर सकते हैं, यहाँ हम TV वाला group select कर रहे हैं, अब name of store group में उस group का नाम लिखें जो आप बनाना चाहते हैं, अंडर में उसी group का नाम दिखाई पड़ रहा है, जिसे हमने उपर select किया था, should quantities of item be added में आप yes या no कर सकते हैं, हम yes ही रहने दे रहे हैं, enterprise करते हुए आगे बढ़ें, इसी तरह हम जितने भी companies के टीवी रखते हैं, उन सभी के groups बना लेंगे, और last में control और A keys से इस window को accept कर लेंगे, आईए अब हम अलगलग groups के अंतरगर groups कैसे बनाते हैं, यह देख लेते हैं, उसके लिए alter और H keys को press करें, और यहां multi create select कर लें, यह देखे, multi stock group creation screen आ गई है, अब जैसा कि हम एक ही बार में एक साथ कई primary groups या subgroups बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए under group में all items को select करना होगा, all items already यहां पर दिखाई पढ़ रहा है, enterprise करें, अब name of stock group में आप जो group बनाना चाहते हैं, उसका नाम लिखें, जैसे हमने लिखा computer, enterprise करें और under main list of groups में से वो group select करें, जिसके अंतरगरत आप इसे बनाना चाहते हैं, चुकि यह हमारा main group है, तो हम primary select कर रहे हैं, यहां हम yes के लिए y type कर रहे हैं, अब enterprise करते हुए आगे बढ़ें, इसी तरह हम washing machine, laptop और air conditioner के group भी बना लेते हैं, अब ही हमने जितने भी group बनाएं, यह सभी primary groups हैं, अब हम tv का जो primary group है, उसमें एक subgroup भी बना कर देख लेते हैं, यहां पर हमने type किया onida tv और इसे हम tv group में लेंगे, इसी तरह हम अपनी जरूरत के अनुसार एक ही बार में कितने भी groups और subgroups बना सकते हैं, अभी हमारी जरूरत के सभी groups बन गए हैं, control और एक ही से इन्हें accept कर लेते हैं, अभी हमने जो primary groups और subgroups बनाए हैं, यदि आप उन्हें एक सा देखना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें chart of accounts में जाकर, stock groups में जाना होगा, देखिए, यहां पर हमारे द्वारा बनाए गए सभी groups और subgroups दिखाई पड़ रहे हैं, यदि आप इनमें से किसी में कुछ changes करना चाहें, तो उस पर जाकर enterprise करें, ऐसा करते ही stock group alteration screen आएगी, और यहां से आप जो भी changes करना चाहें, वो कर सकते हैं, इसे हम अगली वीडियो में detail में समझाएंगे, हम आपको यहां पर एक खास बात फिर से याद दिला दें कि यदि आप टैली में कहीं भी काम कर रहे हैं, और उस काम को बंद किये बगैर, masters के इन तीनों options में से किसी का उप्योग करना चाहते हैं, तो ये काम go to की सहायता से कर सकते हैं, देखें, ये तीनों options यहां भी दिखाई पड़ रहे हैं, stock groups में alteration के दो तरीके हैं, पहला एक समय में किसी एक ग्रूप या सब ग्रूप में alteration करना, और दूसरा एक साथ एक से अधिक groups और सब ग्रूप में alteration करना, आज़े पहले देखते हैं, एक समय में किसी एक ग्रूप या सब ग्रूप में alteration कैसे कर सकते हैं, अभी हम gateway of tally पर हैं, यहां दिखाई दे रहे masters के अंतरगत, alter को select करें, यहां से stock groups को select करें, ऐसा करते ही list of stock groups आ जाएगी, आप जिस्क stock group को alter करना चाहते हैं, उसे select करें, ऐसा करने पर stock group alteration screen आ जाएगी, जिसमें आपके द्वारा select किये गए stock group की पूरी details दिखाई पड़ेंगी, जो आपनी stock group बनाते समय दी थी, यहां से आप stock group के नाम या under में वो primary या किसी any group में बना है, तो उसे change कर सकते हैं, चलिए अब देखते हैं कि यदि आप किसी stock group को delete याने समाप्त करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको alter में ही जाना होगा, उसके बाद यहां से stock group को select करें, ऐसा करते ही list of stock groups आ जाएगी, आप जिस stock group को delete करना चाहते हैं, उसे select करें, ऐसा करने पर stock group alteration screen आएगी, यहां alter और D keys को एक साथ प्रेस करें, delete की छोटी सी window आएगी, यहां एक खास बात ध्यान रखें, आपने जिस stock group में कोई भी subgroups या stock items बना रखे होंगे, उसे आप delete नहीं कर पाएंगे, इसकी पहचान यह है कि जब आप alter और D keys को प्रेस करेंगे, तो delete के message वाली window ही नहीं आएगी, और फिर भी यदि आप उसे delete करना चाहते हैं, तो पहले आपको उसके अंदर बने subgroups या stock items को delete करना होगा, या उनके group को बदलना होगा, उसके बाद ही आप उस stock group को delete कर पाएंगे, देखिए यहाँ पूछा जा रहा है कि क्या आप इसे delete करना चाहते हैं, यदि delete करना चाहते हैं तो Y press करें, और यदि नहीं तो N press करें, हम इसे delete नहीं करना चाहते हैं, इसलिए N-press कर रहे हैं चलिए अब हम Stock Groups में Alteration के दूसरे तरीके को देख लिते हैं इसके लिए आपको Chart of Accounts में जाना होगा और यहां से Stock Groups Select करना होगा फिर Multimasters में जाना होगा List of Multimasters में Multi Alter Select करना होगा यहां पर List of Stock Groups आ रही है इसके अंतरगत भी Alteration के दो तरीके हैं पहला यदि आप किसी एक Stock Group के अंतरगत बने हुए Sub Groups को Alter करना चाहते हैं तो यहां से वो Stock Group सेलेक करें जिसके अंदर बने हुए Sub Groups में Alteration करना है Multi Stock Group Alteration स्क्रीन आ गई है यहां से आप किसी भी Stock Group का नाम या Under में वो जिस भी Group में बना है उसे Change कर सकते हैं साथ ही यदि Should Quantities of Items be Added को Yes या No करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं हम स्कैप की से वापस List of Stock Groups पर आ गए हैं चलिए अब दूसरा तरीका देख लेते हैं जिसमें हम एक ही बार में कितने भी Stock Groups में चाहे वो Primary Group हो या Sub Group हो उसमें एक साथ Alterations कर सकते हैं उसके लिए All Items सिलेक करना होगा ऐसा करते ही Multi Stock Group Alteration बिंडू आ जाएगी अब आप यहां से जो भी चिंजिस जैसी ग्रूप का नाम या Under में वो जिस भी ग्रूप में बना हुआ है उसे बदलना चाहें तो बदल सकते हैं जब हम कोई व्यापार करते हैं तो उसमें माल यानि गुड्स के क्रे और विक्रे का काम किया जाता है इस क्रे विक्रे के लिए हमें उस माल को नापना तोलना या गिनना होता है और इस तरह के काम के लिए जिन इकाईयों का उप्योग करते हैं उन्हें यूनिट्स उफ मेजर कहते हैं जैसे कि शकर तोलने के लिए किलोग्राम, दूद नापने के लिए लीटर, कपड़ा नापने के लिए मीटर होता है. अब सवाल ये है कि हम एलेक्ट्रिक और एलेक्ट्रोनिक आइटम्स का व्यापार कर रहे हैं, तो इनके लिए क्या इकाई होगी? इनके लिए हम नंबर्स क उपयोग करेंगे. नंबर्स की तरह ही मान लीजिए हमारा कोई आइटम पीस में होता है, तो हमारी इकाई पीसिज हो जाती है. यहां हम आपको क्वांटिटी कोड्स की एक लिस्ट दिखा रहे हैं, और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका पीडिये भी दे रहे हैं, इसकी सहयता से आप अपने व्यापार की जरूरत के हिसाब से अपनी काई का निने कर सकते हैं, अभी हम गेटवे आफ टैली पर हैं, इसके पहले हम मास्टर्स के अंतरगत क्रियेट और चार्ट अफ अकाउंट्स की सहयता से लेजर्स और स्टॉर्ग ग्रूप्स सीख चुके हैं, आए अब देखते हैं कि योनित कैसे बनाई जाती हैं, मास्टर्स हेडिंग के अंतरगत, क्रियेट के लिए C प्रेस करें, और यहां इनवेंट्री मास्टर्स में योनिट को सिलेक़् करें, देख्ये योनिट क्रियेशन विंडो आ गई है, यहां दोतरग क यूनिट्स बनाई जा सकती है, simple unit और compound unit, इन दोनों के अलावा alternate unit का भी उपयोग किया जाता है, इस वीडियो में हम simple यानी सामान यूनिट्स पर काम कर रहे हैं, compound unit और alternate unit के बारे में हम intermediate level में बताएंगे, यहाँ type में simple लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है और उसके नीचे symbol लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, symbol के सामने जो unit बनाना हो उसका short form टाइप करना होता है, हम numbers के लिए unit बनाना चाहा रहे हैं, इसलिए उसका short form NOS यहाँ type कर रहे हैं, enter press करें, और यहाँ formal name के आगे जो unit बनाई जा रही है, उसका पूरा नाम type करना होगा, हम यहाँ numbers type कर रहे हैं, अब enter press करेंगे, देखिए हमारा cursor number of decimal places के आगे आगया है, यहाँ 0 लिखा है, आईए से समझ लेते हैं, कभी कभी हमें व्यापार में वस्तूओं को इस प्रकार भी तोलना या मापना होता है, जैसे 1 kg, 250 ग्राम शकर, या 2 मीटर और 25 संटी मीटर का पड़ा इत्यादी, अब मान लीजे हम kg की unit बना रहे हैं, तो हमें number of decimal places के आगे 3 लिखना होगा, और यदि meter की unit बना रहे हैं, तो 2 लिखना होगा, चूंकि हम electronic items में deal कर रहे हैं, जो कि अपने आप में पूरी वस्तू है, जिसे हम 1, 2, 3, या किसे भी पूरे अंक में ही गिन सकते हैं, यानि हम ये तो नहीं कह सकते की 1.5 टीवी देना, ये तो पूर्नांख ही रहेगा, मतलब हमें numbers के आगे दशमलों में कोई संख्या नहीं चाहिए, इसलिए हम number of decimal places के आगे 0 ही रहने दे रहे हैं, और enter press करके इस window को accept कर रहे हैं, अब यदि आपको कोई और unit बनाना है, तो बना सकते हैं, हमें कोई unit नहीं बनाना, इसलिए हम वापस gateway of telly पर चलते हैं, अब यदि आप अपनी बनाई हुई किसी unit में कोई alteration करना चाहते हैं, या उसे delete करना चाहते हैं, तो ये काम आप alter और chart of accounts की साहता से कर सकते हैं, उसकी process वही है, जो हमने आपको इसके पहले वाली वीडियो में बताई थी, पर एक बात का ध्यान रखें, यदि आपने किसी unit को लेकर कोई transactions कर लिये होंगे, तो उस unit में alteration तो संभव है, पर आप उसे delete नहीं कर पाएंगे, तो चलिए सब सब पहले समझते हैं कि stock items क्या है, stock items से तातपर उन वस्तों से हैं जिनका आप व्यापार करते हैं या निर्मान करते हैं, या निर्मान के लिए कच्चे माल यानि raw material के रूप में उप्योग करते हैं, हमने manual accounting की process में बताया था कि व्यापार में हमें किसी का भी account यानि हिसाब किताब रखने के लिए उसका खाता यानि leisure बनाना होता है, ठीक उसी तरह हम जिन वस्तों का व्यापार करते हैं उनका भी हिसाब रखना होता है, हिसाब रखने से ही हमें ये जानकारे मिल पाती है कि हमने कौन सा माल खरीदा, कितना खरीदा, किस भाव में खरीदा, कितना बेचा, किस भाव में बेचा, कितना स्टॉक बचा है त्यादी, और यही कारण है कि हम legers की तरह ही stock items भी बनाते हैं, आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपुन बात बता दें कि जिस तरह हमने आपको masters के अंतरगत, legers create करने के बारे में पताया था, पिल्कुल वही process stock items के लिए भी है, फिर भी हम आपको short में से समझा देते हैं, अभी हम gateway of tally पर हैं, stock items create करने के लिए हमें masters heading के अंतरगत create में जाना होगा, उसके लिए c प्रेस करें, अब यहां नीचे दिखाई पढ़ रहे inventory masters में stock item को select करें, यह देखे stock item creation screen आ गई है, name के आगे stock item का नाम टाइप करें, जैसे हमने टाइप किया onida tv 20 inches, enterprise करते हुए आगे बढ़ें, under में आप इस stock item को जिस भी main group या sub group में रखना चाहते हैं, उसका नाम list of groups में से select कर लें, चुकि यह item onida tv group के अंतरगत आता है, इसलिए हम onida tv सिलेक कर रहे हैं, enter प्रेस करके आगे बढ़ें, units के आगे units की छोटी window आ रही है, यदि आपने पहले से unit बना रखी है तो उसे select करें, और यदि नहीं बनाई है तो alter और c प्रेस करके या यहाँ दिखाई पढ़ रहे, create पर click करके आप unit बना सकते हैं, हमने पहले से nos यानि numbers की unit बनाई हुई है तो हम उसे select कर रहे हैं, अब enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर यदि इस item का कोई opening balance है तो वो आपको लिखना होगा, आए पहले opening balance यानि opening stock को समझ लेते हैं, मान लेज़े कोई व्यवसाई manual accounting करता है और उसने financial year यानि वित्तिय वर्ष के बीच में या किसी वित्तिय वर्ष की समापती के बाद अगले वित्तिय वर्ष के प्रारंब से computer accounting प्रारंब कर दी, तो manual accounting में उसके stock items के जो भी closing balance होंगे, वे computer accounting के लिए opening balance हो जाएंगे, उदारन के लिए कोई व्यापारी 31 March 2020 तक अपने यहाँ manual accounting करता था और उसके पास 31 March 2020 को अलग-अलग company के 50 TV stock में थे, तो यह उसका closing stock कहलाएगा, और अब उसने 1 April 2020 से अपने यहाँ computer accounting शुरू कर दी, तो 31 March 2020 के manual accounting के stock items के जो भी closing balance होंगे, जैसे कि यहाँ उसके पास 50 TV थे, तो वो computer accounting के लिए opening balance हो जाएंगे, और वे सभी balance उसे computer accounting शुरू करने के पहले stock items बनाते समय, अपने यहाँ पर opening balance में लिखना होंगे, हमारा कोई opening balance नहीं है, पर समझने के लिए यहाँ हमने quantity में 10 type कर दिया है, एंटर प्रेस करें, यहाँ हमें माल का जो भी खरीद भाव है वो type करना होगा, एंटर प्रेस करें, देखें हमारे opening balance की total value आ गई है, control और A की इसको प्रेस करके हम इसे screen को accept कर लेते हैं, अब यदि आप चाहें तो दूसरे item का खाता भी इसी तरह खोल सकते हैं, हम escape की कि सहायता से वापस gateway of telly पर आ गए हैं, अभी हमने एक समय में एक यानि single stock item बनाना सीखा, आई आप देखते हैं कि एक ही समय में एक से अधेक यानि multiple stock items कैसे बनाते हैं, उसके लिए chart of accounts में जाना होगा, जिसके लिए हम H key प्रेस कर रहे हैं, अब यहां से inventory masters में stock items को select करें, यहां से multi masters के लिए alter और H keys को प्रेस करें, यह देखें list of multi masters आ रही है, इसमें से multi create select करें, multi stock item creation screen आ रही है, यहां हम दो तरीके से stock items बना सकते हैं, पहला यदे आप किसी एक stock group के अंतरगत stock items बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले backspace की प्रेस करें, ऐसा करते ही right side में list of groups आ जाएगी, अब आपको under group में list of groups में से वो group select करना होगा, जिसके अंतरगत आप stock items बनाना चाहते हैं, हम यहां सब group LG TV के अंतरगत stock items बनाना चाहते हैं, तो हम LG TV select कर रहे हैं, एंटर करते हुए आगे बढ़ें, name of item में LG TV 20 inches टाइप कर रहे हैं, यह एंटरप्रेस किया, देखे अंडर में LG TV लिखा आ रहा है, क्योंकि हमने उपर अंडर ग्रूप में LG TV select किया था, यूनिट्स में हम NOS यानि नंबर से लेक कर रहे हैं, वैसे तो हमारा कोई opening stock नहीं है, फिर भी समझने के लिए हम opening quantity में 15 लिख रहे हैं, एंटरप्रेस करेंगे, अब यहाँ पर उसका purchase rate डाल कर एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, तीक है amount में stock items का पूरा मुल्य आ गया है, एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ें, हम LG TV 30 inches का एक stock item और बना लेते हैं, और इसी तरह आप चाहें तो उपर चुने हुए group में और भी stock items बना सकते हैं, हम control और A keys की साहता से इसे accept कर लेते हैं, अब देखते हैं multiple stock items बनाने का दूसरा तरीका, इसमें हम एक ही बार में अलग-अलग groups के अंतरगत stock items बना सकते हैं, उसके लिए हम alter और H keys को प्रेस कर रहे हैं, यहां से multi-create select करें, यहां under group में all items select करना होगा जो की already selected है, हम enter press करके आगे बढ़ रहे हैं, name of item में item का नाम लिखें, हम type कर रहे हैं onida TV 30 inches, enter press करें, अब यहां आपको list of groups में से item से संबंधित group का नाम select करना होगा, हमने select किया onida TV, group select करने के बाद अब unit select करना होगी, अब यादी कोई opening balance है तो वो डालते हुए आगे बढ़ें, हम एक stock item Samsung TV 20 inches का और बना लेते हैं, यहां Samsung TV subgroup select करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, चलिए अब और आगे बढ़ते हैं, यहां हमने stock item में Dell laptop model triple one type किया, एंटर प्रेस किया, अब यहां पर एक दिक्कत है कि हम जिस group में यह stock item बनाना चाहते हैं, वो group हमने बनाया ही नहीं है, ऐसे स्थिति में जैसा कि हमने आपको पहले बताया था, आप alter और C कीज को प्रेस करके भी group या subgroup बना सकते हैं, हम alter और C प्रेस कर रहे हैं, दिखें यह stock group creation window आ गई है, जैसा कि हमने आपको stock group create करने वाली वीडियो में बताया था, उसी तरह आप यहाँ group बना सकते हैं, हम यहाँ पर Dell laptop के नाम से सब group बना रहे हैं, और यहाँ under में हम laptop जो की हमारा main group है उसको select कर रहे हैं, अब control और A की से accept कर लेते हैं, यह देखें, Dell laptop model triple one के बाद under में हमने अभी जो group बनाया था उसका नाम दिखाई पड़ रहा है, अब unit select कर लें और enter press करें, कई बार ऐसा भी होता है कि हमने name of item में किसी item का नाम टाइप कर लिया और आगे बढ़ गए, फिर हमें लगा कि हमें यह stock item नहीं बनाना है, ऐसे इस्तीती में backspace की press करके name of item पर आ जाएं और delete की से item का नाम दिलीट कर दें, और उसके जगर पर कोई अन्य stock item बनाना हो तो वो बना लें, हमने कुछ और stock items और उनके stock groups अपनी जरुरत के हिसाब से बना लिये हैं, अब control और A की इससे इस window को accept कर लेते हैं, चलिए अब आपको यह बताते हैं कि इसके पहले वाली वीडियो में हमने जो stock groups बनाए थे, और इस वीडियो में जो stock items बनाए हैं उन्हें एक साथ कैसे देख सकते हैं, यह देखे अभी हम chart of accounts पर हैं और यहीं से हम आगे गए थे, chart of accounts के नीचे list of stock items लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है, अब यहाँ ध्यान से देखे हमने जो primary यानि मुख्य groups बनाए थे वो दिखाई पढ़ रहे हैं, यदि आपको इस list में किसी group, subgroup या stock item में कहीं कोई गलती दिखती है, तो उसे ठीक करने यानि alter करने के लिए उस पर जाकर enterprise करें, समझने के लिए हम इस stock item पर enter press कर रहे हैं, यह देखे ऐसा करते ही stock item alteration window आ गई है, आप यदि कुछ change करना चाहें जैसे नाम, group, unit, opening balance तो यहां से कर सकते हैं, बस एक बात का ध्यान रखें, जिन stock items में आपने transactions कर लिये होंगे, उनकी units change नहीं कर सकते, स्टॉक items कॉल्टर कैसी करते हैं यह हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे, अभी हम skip key की सायता से पहले वाली window पर चलते हैं, यहां हम F5 की press कर रहे हैं, देखे आप stock items बनाते समय हमने जो भी details दी थी वो यहां पर दिखाई पड़ रही हैं, यहां से यदि आप कुछ भी alteration करना चाहें तो कर सकते हैं, हम फिर से F5 की press कर रहे हैं, आपको एक बार फिर याद दिला दें, यदि आप tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं, और उस दौरान यदि आप कोई नया master बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए अभी हमने जो options समझे वे go to में भी मिलते हैं, अभी हम gateway of tally पर हैं, master's heading के अंतर का दिखाई दे रहे order के लिए A प्रेस करें, यहां से stock item select करें, देखें list of stock items आ रही है, जैसे stock item में कुछ changes करना हैं उसे select करें, यह देखें, stock item alteration screen आ गई है, आप जो भी changes करना चाहें जैसे नाम, group, unit, opening balance तो यहां से कर सकते हैं, बस एक बात का ध्यान रखें, जिन stock items में आपने transactions कर लिए होंगे, उनकी units change नहीं कर सकते हैं, यदि आप किसी stock item को delete करना चाहते हैं, याने इस थाई रूप से हटाना चाहते हैं, तो इसी stock item alteration screen पर alter और D एक साथ प्रेस करें, ऐसा करते ही delete की छोटी window आएगी, यहां पर एक बात ध्यान रखें, जिस stock items को लेकर आप कोई transactions कर चुके होंगे, वो delete नहीं होगा, यानि alter और D प्रेस करने पर भी delete की छोटी window नहीं आएगी, यदि आप इस stock item को delete करना चाहते हैं, तो end प्रेस करके उसे delete कर सकते हैं, हम ऐसा नहीं चाहते इसलिए end प्रेस कर रही हैं, अब देखते हैं कि chart of accounts की साहता से आप एक साथ कई stock items में कैसे alteration कर सकते हैं, उसके लिए आपको chart of accounts में जाना होगा, यहां stock items select करें, अब alter और H प्रेस करें, list of multi masters में multi alter select करें, यह देखे list of stock groups आ रही है, यहां पर आप दो तरह से alteration कर सकते हैं, पहला यदि आप किसी एक stock group में बने stock items में alteration करना चाहते हैं, तो उस stock group को select करें, देखे हमने जो stock group select किया था, उसमें जतने भी stock items बने हैं, वो और उनकी details दिखाई पड़ रही है, यहां से आप जजबी stock item में जो भी changes करना चाहें कर सकते हैं, स्केप की से हम वापस list of stock groups पर आ गए हैं, आई अब देखते हैं दूसरा तरीका, इससे आप किसी भी stock group में बने stock items में alteration कर सकते हैं, उसके लिए आपको all items select करना होगा, देखे ऐसा करते ही हमारी company में बने सभी stock items, वो जिस group में बने हैं उनके नाम, और हमने stock items बनाते समय जो भी details दी थी वो दिखाई पड़ रही है, यदि आप इनमें कुछ भी changes करना चाहें तो कर सकते हैं, एक बार आपको फिर याद दिला दे, यदि आप tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं और उस दौरान आप master में कुछ भी alteration करना चाहते हैं, तो आप अपने काम को बंद किये बिना ही go to पर जाएं, यह options आपको यहां भी मिलेंगे और आप इनकी सहायता से alteration कर सकते हैं, आगे बढ़ने से पहले हम एक बार फिर से purchase voucher के बारे में बता देते हैं, जब बेचनी के लिए माल या manufacturing यानि निर्मान के लिए कच्छे माल के रूप में नकत या उधार कोई माल खरीदा जाता है, तो उस transaction को purchase voucher में record किया जाता है, अभी तक के वीडियो में हमने टैली में company बनाना, लेजर बनाना, stock groups बनाना, stock items बनाना और इन से संबंधित जो भी ज़रूरी था वो बताया, साथ ही receipt voucher, payment voucher और contra voucher में transactions कैसे record करते हैं ये भी बताया, इसके बाद अब हम व्यापार के सबसे मुख्यकार purchase, sell और उसी के साथ debit note और credit note पर एक एक करके काम करने जा रहे हैं, इसके पहले receipt voucher, payment voucher और contra voucher में हमने TR और CR का उप्योग करते हुए entries की थी, और जैसा कि हमने आपको बताया था, ये तीनों vouchers cash और bank से संबंधित होते हैं, अब हम जिन चार vouchers, यानि purchase voucher, sales voucher, debit note voucher और credit note voucher पर काम करने जा रहे हैं, ये चारों मुख्यत तया माल यानि goods से संबंधित हैं, टैली ने इन चारों vouchers में transactions record करने के लिए तीन modes दिये हैं, item invoice, accounting invoice और as voucher, पहले हम इन तीनों modes को एक-एक करके समझा देते हैं, यहां हमने टैली में company open कर ली है, जिसमें हम लगातार काम कर रहे थे, अभी हम gateway of tally पर हैं, vouchers यानि accounting vouchers के लिए V प्रेस करें, अब यहां purchase voucher के लिए F9 प्रेस करें, देखे ऐसा करते ही purchase voucher creation screen आ गई है, यहां right side button bar में change mode लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है, और उसके आगे उसकी shortcut key H और उसके नीचे दो underlines हैं, यानि mode बदलने के लिए control के साथ H key को प्रेस करें, ऐसा करते ही list of modes दिखाई पढ़ेगी, जिस तरह से हमने debit credit लेकर पिछले transactions record किये थे, यदि हम उसी तरह का mode चाहते हैं, तो हमें यहां से as voucher select करना होगा, देखिए, ऐसा करते ही debit credit वाला mode स्क्रीन पर आ गया है, यदि आप voucher mode में transaction record करना चाहते हैं, तो यहां से कर सकते हैं, प्रायर voucher mode में transaction तब record किये जाते हैं, जब हमें inventory यानि stock items का उप्योग नहीं करना होता है, जैसे कि हमने 1000 रुपय का माल खरीदा, पर क्या खरीदा, इसकी कोई detail नहीं है, या हम detail देना नहीं चाहते हैं, तो इस तरह के transaction को record करने के लिए voucher mode का उप्योग करेंगी, हमने आपको source documents वाली video में invoice और cash memo के बारे में बताया था, जब भी हम अपने व्यापार के लिए कोई खरीद करते हैं, तो जिससे माल खरीदते हैं उससे यानि supplier से बिल लेते हैं, जिसमें हमारा नाम पता होता है, उसी के साथ हमने क्या माल खरीदा, उसकी details होती हैं, और उस माल पर जो भी tax, जैसे GST, आदी, जो भी charge किया गया हो, उसकी भी details होती हैं, और इसी तरह prior सभी bills, item invoice format में ही होते हैं, item invoice को हम आगे समझेंगे, यदि आप चाहें तो purchase sales के transactions को voucher mode, यानि DR और CR वाले voucher में record कर सकते हैं, उसमें भी items के साथ transactions record करने के लिए options होते हैं, पर व देखने और समझने में ज्यादा आसानी तब होती हैं, जब हमारे पास suppliers के bill जिस format में आते हैं, उसे में record करें, यानि item invoice mode में ही record करें, दूसरे voucher mode में GST, जिसके बारे में हम आगे समझेंगे, उसका calculation तो automatic हो जाता है, पर उसे समझने में कठनाई आती है, जबकि invoice mode में ये पश्ट दिखाई देता है, आएए अब accounting invoice को समझ लेते हैं, उसके लिए control और H की express करें, अब हम list of modes में से accounting invoice select कर रहे हैं, देखे ऐसा करते ही purchase voucher creation screen accounting invoice mode में open हो गई है, और यहाँ उपर particulars लिखा दिखाई पढ़ रहा है, इस screen को ध्यान से देखें, इसमें कहीं भी item की details द नहीं है, वास्तों में accounting invoice जैसा की नाम से ही सपश्ट है, इसमें सिर्फ accounts यानि legis का ही उपयोग होता है, इस तरह के bill में stock items यानि inventory नहीं होती है, यदि आपको इस services के bill के transactions record करना चाहते हैं, तो आप इस तरह के accounting invoice mode का उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे, हम जिस transaction को record करना चाहते हैं, उसमें inventory है, इसलिए हम control के साथ H key प्रेस करेंगे, और यहां से item invoice select करेंगे, देखे ऐसा करते ही purchase voucher creation screen आ गई है, और इसमें ऊपर ही name of items भी लिखा हुआ है, आगे बढ़ने से पहले आपकी जानकारी के लिए एक बार बता दें, कि माल खरीबने के लिए हमारे पास cash कम था, तो तारीख एक जुलाई को व्यापार का स्वामी पांच लाख रुपए नकदी पूंजी लाया, जिसका transaction हमने receipt voucher में record कर लिया है, चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा पहला transaction है, हमने सुनील enterprises के cash memo number 111 तारीख एक जुलाई 2020 से, सोनी टीवी 20 इंच वाले 10 नक, 20 अजार रुपए प्रतिनक के हिसाब से, और सोनी टीवी 30 इंच वाले 10 नक, 30 अजार रुपए प्रतिनक के हिसाब से खरीदे, जिसका कुल विल अमाउंट 5 लाख रुपए है, सप्लायर ने हमें इसका जो cash memo दिया है, वो हम आपको दिखा रहे हैं, इसी cash memo के आधार पर हमें transaction record करना है, transaction record करने से पहले हमें बिल में कुछ महत्वपून बातें जरूर चेक कर लेनी चाहिए, पहली बात, बिल में ऊपर की और सप्लायर का नाम हो, दूसरी बात, नीचे हमारा नाम हो, कई बार cash memo की स्थिती में हमारे नाम के स्थान पर सिर्फ cash memo भी लिखा होता है, तीसरी बात, बिल नंबर होना बहुत जरूरी है, यदि बिल नंबर नहीं है, मतलब की वो बिल ही नहीं है, अगले बात, बिल पर बिल की तारीख होना जरूरी है, विशिश तोर पर ये चेक करें कि दिन, माह और वर्ष सही हो, अगले बात बिल कैश का है या क्रेडिट का, यदि कैश का है, तो कैश के बारे में बिल में कहीं लिखा होना जरूरी है, अगले बात, हमने जो भी आइटम्स खरीदे हैं, उनके नाम सपष्ट रूप से लिखे हो, हमने मोटे तोर पर सभी डीटेल्स चेक कर ली हैं, आए आगे बढ़ इक्शन हुआ है, वो तारीख टाइप कर दें, उसके बाद एंटर प्रेस करें, सप्लायर इंवोईस में हमें सप्लायर के कैश मिमो का जो नंबर है वो टाइप करना है, फिर एंटर प्रेस करें, यहां सप्लायर के कैश मिमो की तारीख टाइप करें, अब एंटर प्रेस कर party account name के आगे party का नाम select करना होगा यहाँ समझने की बात यह है कि यदि हम कोई माल खरीदे समय ही cash या bank के check से payment कर देती है तो यहाँ party account name में हमने cash या bank जिस भी माधिम से payment किया है वो account select करना होगा और यदि हमने ये माल किसी से उधार यानि credit पर लिया है तो यहां जिस supplier से उधार खरीदा है उसका account सेलेक्ट करना होगा हमने ये माल cash payment देकर खरीदा है इसलिए list of leisure accounts में से हम cash account सेलेक्ट कर रहे हैं enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे receipt details की विंडो के बाद यहां party details विंडो आ रही है इसमें supplier की details डाल दें यहां supplier की details डालना जरूरी है क्योंकि भले ही हमने माल नकद खरीदा है पर किसे खरीदा है ये तो record में होना ही चाहिए enter press करते हुए आगे बढ़ें यहां purchase leisure में purchase account सेलेक्ट करें हम name of items में आ गए हैं यहां आपको stock item का नाम सेलेक्ट करना होगा यदि आपने वो stock item नहीं बनाया हुआ है तो alter और c कीज को प्रेस करके बना लें और यदि बना हुआ है तो stock item के नाम का पहला अक्षर टाइप करें जैसे हमने sony tv 20 inches के लिए टाइप किया s ऐसा करते ही right side में list of stock items में हमारे द्वारा टाइप किये गए अक्षर से प्रारम बोने वाले सभी नाम हाइलाइट हो रहे हैं इसमें से आप item का नाम सेलेक्ट कर लें ऐसा करते ही आप quantity field में आ जाएंगे यहां आपने जो stock item सेलेक्ट किया है वो जितनी quantity में खरीदा है वो टाइप करें एंटर प्रेस करें यहां उस stock item का खरीद भाव टाइप करें फिर एंटर प्रेस करें देखिए अमाउंट फिल्ड में स्टॉक आइटम का पूरा मुल्य आ गया है एंटर प्रेस करके आगे बढ़ी इसे तरह बिल में जितने भी स्टॉक आइटम्स आपने खरीदे हैं एक एक करके सभी को सिलेक करके उनकी दिटिल्स दे दें देखिए हमने सभी आइटम्स की डिटेल्स दे दी हैं आगे बढ़ने के लिए एंटर प्रेस करें अब इस लिस्ट ओफ लेजर अकाउंट्स में से एंट ओफ लिस्ट सेलेक्ट कर लें अब नेरेशन में आप इस खरीच से संबंधे जो भी डिटेल्स देना चाहें वो टाइप कर दें और फिर एंटर प्रेस करते हुए इस वाउचर को एक्सिप्ट कर लें अभी हमने जो पर्चेस वाउचर बनाया प्राया उसके प्रिंट की जरूरत नहीं होती है पर हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं इसलिए उसका प्रिंट प्रिव्यू देख लेते हैं उसके लिए पेज़ अप की प्रेस करें देखे हमने जो वाउचर अभी सेव किया था वो दिखाई पड़ रहा है अब आप यहां टॉप मेन्यू बार में प्रिंट आप्शन देख रहे हैं उसके लिए आल्टर और पी प्रेस करें अब यहां पर करेंट सेलेक्ट करने के लिए आर प्रेस करें देखें प्रिंट विंडो आ रही है Escape की से हम वापस पहले वाली स्क्रिन पर चलते हैं और इस विंडो पर आने का एक सरल तरीका देख लेते हैं यहां Ctrl और P प्रेस करें ऐसा करते ही देखिए हम वापस Print विंडो पर आ गए हैं इसमें Print Preview के लिए या तो Preview पर क्लिक करें या I प्रेस करें अब इस बिल को Zoom करके देखने के लिए या तो यहां Zoom पर क्लिक करें या Alter और Z कींज को प्रेस करें यह देखिए पूरा बिल अच्छे से दिखाई पढ़ रहा है देखिए हमारे पास जो बिल आया था और अभी हमने जो Item Invoice मोड में Voucher बनाया है दोनों बिलकुल एक जैसे ही दिखाई पढ़ रहे हैं यह भी है कारेंट था जिसके लिए हमने Item Invoice मोड का उप्योग किया था अब बाहर आने के लिए Escape की का उप्योग करें ध्यान रखें पर्चेस वाउचर में Party Account Name हमेशा उपर रहता है और इसमें यदि हमने नगत देकर माल खरीदा है तो Cash Account यदि बैंक का चेक देकर माल खरीदा है तो Bank Account और यदि उधार यानी Credit पर माल लिया है तो माल देने वाले यानी Supplier का Account सेलेक करना होता है और इसके बाद पर्चेस लेजर आता है जिसमें हमेशा हमारी पर्चेस से संबंधे जो भी लेजर होगा वो सेलेक करना होता है आए अब दूसरा ट्रांजिक्शन देख लेते हैं हमने सुरेशन कंपनी के इंवोईस नंबर 310, 2 जुलाई 2020 से सोनी टीवी 20 इंच वाले 5 नक 21,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से और सोनी टीवी 30 इंच वाले 5 नक 31,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से खरीदे जिसका कुल बिल अमाउंट 2,60,000 रुपए है सप्लियर ने हमें इसका जो इंवोईस यानि क्रेडिट मेमो दिया है वो हम आपको दिखा रहे है इसके पहले वाले ट्रांसिक्शन में हमने जो 6 पॉइंट्स बताये थे वे पहले चेक कर लें यहाँ पहले से ही पर्चेस वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ रही है सबसे पहले F2 प्रेस करके यहाँ वाउचर की तारीक डालें इसके बाद सप्लियर इंवोईस नंबर में हम इंवोईस देखकर उसका नंबर यहाँ टाइप कर रहे हैं यहाँ इंवोईस की तारीक टाइप करें अब party account name में हमें cash, bank या जिस supplier से उधार माल खरीदा है उसका account select करना होगा हमने ये माल suration company से credit पर खरीदा है इसलिए list of ledger accounts में से हम suration company का account select कर रहे हैं यहाँ पर हम आपको एक महत्वपुन बात समझा रहे हैं माल लीजिए सुरेश इन कंपनी का लेजर सिलेक करते ही हमें ध्यान आया कि हमने सुरेश इन कंपनी का जो लेजर बनाया हुआ है वो गलती से संब्री डेटर्स ग्रुप के अंतरगत बनाया है जबकि यह हमारा सप्लाइर है हम इससे माल खरीद रहे हैं तो इसका laser sundry creditors group में होना चाहिए तो हम backspace key से party के नाम पर जाएंगे और control के साथ enterprise करेंगे ऐसा करते ही laser alteration window आ जाएगी यहां से हम इस laser में जो भी changes करना चाहें कर सकते हैं हम अंडर में sundry creditors कर रहे हैं और इस window को accept कर लेते हैं ध्यान रखें, tally में काम करते समय दीच में यदि आप किसी भी laser, group, stock item, stock group इत्यादी में कुछ alteration करना चाहते हैं तो वो control के साथ enterprise करके कर सकते हैं window को accept करते ही हम receipt details पर आ गए हैं हम इसे blank छोड़ना चाहते हैं उसके लिए या तो enterprise करते हुए आगे बढ़ें या control और A की इसको एक साथ press करें यह देखे हैं हम party details पर आ गए हैं और यहां आप देख सकते हैं कि हमने जिस supplier का laser select किया था उसका laser बनाते समय हमने जो details दी थी वो यहां पर भी दिखाई पड़ रही हैं यानि हमें कुछ details देने की जरुवत नहीं हैं enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां purchase laser के आगे purchase account select करें हम name of items में आ गए हैं यहां आपको stock item का नाम select करना होगा उसके लिए space bar press करें ऐसा करते ही right side में list of stock items आ जाएगी जिसमें stock item के नाम के साथ ही वो item अभी कितनी quantity में आपके पास stock में है यह भी लिखा होगा list में से आप item का नाम select कर लें नाम select करते ही यह हम quantity field में आ गए हैं यहां पर आपने जो stock item select किया है उसकी जितनी quantity खरीदी है वो type करें enter press करते ही देखे rate field में अपने आप rate आ रहे हैं यह वो rate हैं जो आपने इससे पहले वाली purchase में लिये थे यदि यह ठीक है तो enter press करके आगे बढ़ें और यदि यह गलत हों तो सही rate टाइप करके फिर आगे बढ़ें टेकिया amount field में stock item का पूरा मुल्य आ गया है enter press करके इसी तरह bill में जितने भी stock items आपने खरीदे हैं एक एक करके सभी को यहाँ पर select कर लें और आखिर में enter press करते हुए end of list select कर लें नेरेशन में आप इस खरीद से संबंदी जो भी details देना चाहें वो type कर दें और फिर इस voucher को accept कर लें अब हम एक और transaction तेजगती से कुछ नया सीखते हुए record कर लेते हैं हमने सुरेशन कंपनी के invoice number 410 तारीख 31 जुलाई 2020 से 30,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से एक टन वाले गोद्रेज AC पांच नग एक लाग पचास हजार रुपे में उधार खरीदे gateway of tally से accounting voucher में जाएंगे यहां से purchase voucher select करेंगे पर item invoice में जाएंगे f2 press करके तारीख डालेंगे इसके बाद supplier invoice number में हम invoice देखकर उसका number यहां type कर रहे हैं suppliers will date डालेंगे party account name डालेंगे यहां purchase leisure के आगे purchase account select करें और name of item डालेंगे यहां पर एक नई बात समझना है हमने जो stock item खरीदा है वो और उसका stock group दोनों ही हमारी company में नहीं बने हुए हैं तो यहां transaction record करते वक्त ही उन्हें कैसे बना सकते हैं चलिए देखते हैं जैसा कि आप जानते ही हैं नया stock item बनाने के लिए alter और c प्रेस करें आइटम का नाम टाइप करें अंडर में हमारे पास select करने के लिए stock group नहीं है तो उसे भी यहीं से बना सकते हैं उसके लिए फिर से alter और c keys को प्रेस करें ग्रूप का नाम दें अंडर में आप जिस भी group या primary में इस group को बनाना चाहते हैं उससे select करें और फिर एक-एक करके दोनों windows को accept कर लें फिर है quantity और rate यदि बिल में एक से ज्यादा items हों तो इसी तरह सभी को एक-एक करके select कर लें narration दालें और end में इस window को save कर लें चलिए आगे बढ़ते हैं और एक बार फिर से sales voucher के बारे में बता देते हैं जब व्यापार में खरीदे गए माल या manufacturing यानी निर्मान की स्थिती में तयार माल का विक्रे किसी customer को cash या credit पर किया जाता है तो उस transaction को sales voucher में record करते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि व्यापार का सबसे महत्पून काम है sales और प्रतीक sales के साथ हमें उसका bill भी देना होता है तो आएए देखते हैं कि sales invoice कैसे बनाते हैं अभी हमने tally में अपनी company open कर रखी है और हम gateway of tally पर हैं sales voucher के लिए V प्रेस करें अब F8 की प्रेस करें देखे ऐसा करते ही sales voucher creation window आ गई है और यह item invoice mode में है और इसकी पहचान यह है कि इसमें यहाँ पर हमें name of item लिखा हुआ दिखाई देता है आए अब हम sales का पहला transaction देख लेते हैं हमने SK traders को 1 July 2020 को Sony TV 20 inch वाले दो नग 25,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से और Sony TV 30,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बेचे जिसका कुल amount 120,000 रुपए हमें नकत प्राप्थ हो गया सबसे पहले F2 की प्रेस करके voucher की तारिख बगर लेते हैं एंटर प्रेस करें party account name के आगे party का नाम सेलेक करना होगा यहां समझने के बात यह है कि यदि हम कोई माल बेचते हैं और उसका payment cash या फिर bank के check से हाथों हाथ यानि माल देते समय ही प्राप्थ हो जाता है तो यहां party account name में हमने जिस भी तरह से payment प्राप्थ किया है यानि यदि cash प्राप्थ हुआ है तो cash account और यदि customer ने check दिया है तो वो check जिस bank में जमा करने वाले हैं उस bank का account सेलेक करना होगा ध्यान रखें यदि माल delivery के समय ही check से payment आ जाता है तो इसे भी cash sell ही माना जाता है बस फर्क इतना है कि cash हमारे हाथ में ना आते हुए check के माध्यम से सीधे bank में जमा हो जाएगा और यदि हमने ये माल किसी को उधार यानि credit पर बेचा है तो यहाँ जिस customer को माल उधार बेचा है उसका account सेलेक करना होगा हमने ये माल cash payment लेकर बेचा है इसलिए list of ledger accounts में से हम cash account सेलेक कर रहे हैं एंटर प्रेस करें यहाँ dispatch details की छोटी window आ रही है इसमें माल के dispatch यानि delivery से संबंधी details दी जा सकती है हम कोई details नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए control और A से इसे accept कर लेते हैं dispatch details के बाद party details की window आती है इसमें आप buyers details यानि जिसे आप माल बेच रहे हैं उसकी जो भी details देना चाहें दे सकते हैं अब यहां sales laser में sales account select करें हम name of items में आ गए हैं यहां हमें stock item का नाम select करना होगा stock item के नाम के लिए उसका पहला अक्षर type करें जैसे हमने sony tv 20 inches के लिए type किया s यह देखे right side में list of stock items आ रही है और उसमें हमारे दोरा type किये गए अक्षर से शुरू होने वाले सभी नाम highlight हो रहे हैं और उनके नाम के साथ ही वो item अभी कितनी quantity में हमारे पास stock में है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम item का नाम select कर रहे हैं ऐसा करते ही हम quantity field में आ जाएंगे यहां जो stock item select किया है वो जितनी quantity में बीचा है वो type करें एंटर प्रेस करें यहां उस stock item का विक्रे मुल्य यानि sales rate टाइप करें एंटर प्रेस करें यह देखें amount field में उस stock item का पूरा मुल्य आ गया है एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें इसी तरह आपने जो भी stock items sell किये हैं वे सभी एके करके यहां पर select कर लें अबंध में एंटर प्रेस करते हुए end of list सेलेक कर लें एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें narration में आप इस sales से संबंध जो भी details देना चाहें वो type कर दें और फिर एंटर प्रेस करते हुए इस voucher को accept कर लें माल के साथ हमें party को bill भी देना होगा bill का print कैसे निकालते हैं यह हम आपको आगे बताएंगे अभी सर्फ समझने के लिए कि bill किस तरह का दिखेगा हम उसका print preview देख लेते हैं उसके लिए page up की प्रेस करें देखे हमने जो voucher अभी सेव किया था वो दिखाई पड़ रहा है अब आप यहां top menu बार में print option देख रहे हैं उसके लिए alter और P की इसको प्रेस करें यहां से हमें current select करना है उसके लिए या तो यहां mouse से click करें या R प्रेस करें अब यहां print preview के लिए या तो preview पर click करें या I प्रेस करें इस बिल्ड को अच्छे से देखने के लिए या तो यहां zoom पर click करें या alter और Z प्रेस करें अब आप इस बिल्ड को scroll करके अच्छे से देख सकते हैं अब बाहर आने के लिए skip की का उप्योग करें ध्यान रखें sales voucher में party account name हमेशा उपर रहता है और इसमें यदि नकद लेकर माल बेचा है तो cash account यदि check लेकर माल बेचा है तो जिस bank में check जमा करने वाले हैं उस bank का account और यदि उधार यानि credit पर माल बेचा है तो जिस party को उधार माल बेचा है यानि customer का account select करना होता है और इसके बाद सेल्स लेजर आता है जिसमें हमेशा सेल्स से संबंधी जो भी लेजर होगा वो सिलेक करना होता है आए अब दूसरा ट्रांजिक्शन देख लेते हैं हमने मोहन ट्रेडर्स को 31 जुलाई 2020 को एक टन वाले गोदरे जैसी 6 नग 35,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से और सोनी टीवी 20 इंच वाले 2 नग 24,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से उधार बेचे जिसका कुल अमाउंट 2,58,000 हुआ गेटवे आफ टैली पर वाउचर के लिए वी प्रेस करेंगे सल्स वाउचर के लिए एफट प्रेस करेंगे आइटम इंवाइस में जाएंगे फिर एफटू की प्रेस करके वाउचर की तारिख बगर लेते हैं यहाँ पार्टी अकाउंट नेम डालेंगे यहाँ डिस्पेच डिटेल्स की छोटी विंडो आ रही है इसमें माल के डिस्पेच यानि डिलीवरी से संबंधी डिटेल्स दी जा सकती है हम कोई डिटेल नहीं देना चाहते हैं आगे बढ़ने के लिए कंट्रोल और ए से इसे एकसेप्ट कर लेते हैं डिस्पेच डिटेल्स के बाद पार्टी डिटेल्स की विंडो आती है देखे हमने जिस पार्टी का लेजर सेलेक किया था उसकी पूरी डिटेल्स आ रही हैं सेल्स लेजर इसमें सेल्स अकाउंट लेंगे और फिर नेम ओफ आइटम के हमने लिया गोद्रेज एसी एक तन देखे लिस्ट ओफ स्टॉक आइटम्स में सभी स्टॉक आइटम्स के नाम के बाद वे कितनी क्वांटिटी में स्टॉक में हैं यह भी लिखा दिखाई पढ़ रहा है हमारे पास पांच एसी ही हैं जबकि हम बिल छे ऐसी का बनाने जा रहे हैं और हमने उपलब्द स्टॉक का ध्यान नहीं दिया और स्टॉक आइटम्स सेलेक करके आगे बढ़ गए जब आप कॉंटिटी लिखकर एंटर प्रेस करेंगे तो एक नेगेटिव स्टॉक का मेसेज आएगा फिर भी आप बिल बनाना चाहते हैं तो एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें यदि आप उस आइटम का बिल नहीं बनाना चाहते हैं तो backspace की से आइटम के नाम पर जाकर उसे डिलीट कर दें और यदि उसके स्थान पर आप कोई दूसरा आइटम लेना चाहते हैं तो लिस्ट में से उसे सिलेक कर लें हम वापस गोद्रे जैसी one time सेलेक करके आगे बढ़ रही हैं यहाँ quantity में by default वही quantity आ रही है जो हमने अभी टाइप की थी हम यही रहने दे रहे हैं अब यहाँ पर rate डालेंगे यदि बिल में एक से ज्यादा items हैं तो इसी तरह सभी को एक एक करके सेलेक कर लें नारेशन डालें और अंत में इस window को एकसेप्ट कर लें कई वार ऐसा भी होता है जैसे कि हमारे पास पांच एसी पहले से स्टॉक में थे और पांच हमने आज और खरीदे हैं जिसके entry अभी हमने computer में नहीं की है यानि जिनका transaction अभी record करना बाकी है और कोई ग्रहक माल लेने आ गया तो computer में stock तो 5 AC का ही दिखेगा जबकि हमारे पास 10 AC stock में है यदि आप चाहते हैं कि भविश्य में transaction record करते समय negative stock का message ना आए तो आप F12 की प्रेस करें यहां one or negative stock balance को no करके window को accept कर लें हम ऐसा नहीं चाहते हैं इसलिए escape की प्रेस करके बाहर आ गए हैं आई इस build का भी print preview देख लेते हैं उसके लिए page up की प्रेस करें पहले हमने आपको print preview देखने का एक तरीका बताया था यहांपर दूसरा तरीका देख लेते हैं उसके लिए control और R key प्रेस करें और फिर यहां से print preview के लिए I key को प्रेस करें बिल्को अच्छे से देखने के लिए जूम पर क्लिक करें अब बाहर आने के लिए स्केप की का उप्योग करें चले एक और ट्रांजिक्शन तेजगती से कुछ नया सीखते हुए रिकॉर्ड कर लेते हैं 31 जुलाई 2020 को हमने मोहन ट्रेडर्स को सोनी टीवी 20 इंच वाले दोनग 26,000 रुपए प्रतीनग के हिसाब से बेचे जिनका कुल अमाउंट 52,000 रुपए हमें HDFC बैंक के चेक नंबर 121254 डेटिड 31 जुलाई 2020 से माल डिलिवरी के साथ ही प्राप्त हो गया गेटवे ओफ टेली से वाउचर के लिए V प्रेस करेंगे सेल्स वाउचर के लिए F8 की प्रेस करेंगे टेट के लिए F2 की प्रेस करेंगे फिर पार्टी अकाउंट नेम सेलेक्ट करेंगे जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि माल देते समय ही हमें चेक प्राप्त हो जाता है तो हम उस चेक को अपनी जिस बैंक में जमा करने वाले हैं जैसे कि हम स्टेट बैंक आफ इंडिया में जमा करने वाले हैं तो यहाँ party account name में State Bank of India को select करेंगे, फिर dispatch details दें, और फिर party details डालेंगे, आप जिसे माल बेच रहे हैं, यदि उसका ledger आपके यहाँ बना हुआ है, तो party details में buyers details देने की ज़रूरत नहीं है, list of ledger accounts आ रही होगी, उसमें से party का नाम select कर लें, हम Mohan Trader select कर रहे हैं, ऐसा करते ही उसका पूरा पता जो आपने उसका ledger बनाते समय दिया होगा, वो आ जाएगा, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें, यदि आप dispatch details तथा party details के अलावा कुछ अन्य details भी देना चाहते हैं, तो उसके लिए more details option है, इस पर माउस से क्लिक करें, या control के साथ I key प्रेस करें, ऐसा करते ही list of more details आ रही है, इसमें से आप जिस तरह की details और देना चाहते हैं, उसे select करें, हम order details को select कर रहे हैं, देखिए ऐसा करते ही order details की छोटी window आ गई है, अब आप यहाँ order से संबंधें जो भी details देना चाहें, दे सकते हैं, हम कोई details नहीं देना चाहते हैं, इसलिए escape की से वापस पहले वाली screen पर चल रहे हैं, sales ledger में sales account लेंगे, यहाँ से name of item चुने, quantity डाले, rate डाले, यहाँ वही rate आ जाएगा जिस rate में आपने पहले यह माल बिचा होगा, आप चाहें तो इसे change कर सकते हैं, यदि बिल में एक से ज्यादा items हैं, तो इसी तरह सभी को एक एक करके select कर लें, अब end of list select कर लें, bank publication दें, यहाँ पर transaction type में जिस तरह से payment हुआ है, space bar प्रेस करके list of transaction type में से उसे select करें, हम check select कर रहे हैं, instrument number में customer ने जो check दिया है उसका number type करें, instrument date में customer के check की तारीख type करें, bank के आगे customer ने जिस bank का check दिया है उस bank का नाम type करें, फिर narration type करें और control हो रहे ही किसे से accept कर लें, यदि आप चाहते हैं कि भविशी में transaction record करते समय, party details और dispatch details की window ना आए तो आप F12 की प्रेस करें, अब यहाँ से अपनी जरूरत के हिसाप से इन options को no करके window को accept कर लें, no करने पर इस तरह की window नहीं आएगी और इसके बाद भी यदि आपको काम के बीच उनकी जरूरत लगती है तो आप इन्हें more details की साहता से ला सकते हैं, इसके विपरित यदि आप चाहते हैं कि voucher बनाते समय स्वता ही इस तरह की window आए तो आप इन्हें yes करके window को accept कर लें, हम कोई changes नहीं कर रहे हैं और escape की प्रेस करके पहले वाली screen पर चलते हैं, अंत में हमनी जो 5 AC अशुक ट्रेडर से खरीदे थे जिनके entry करना रह गई थी वो अब कर लेते हैं, कर दो आप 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 आगे बढ़ने से पहले हम एक बाद फिर से debit note voucher के बारे में समझ लेते हैं जब customer द्वारा किसी भी कारण से जैसे माल खराब हो जिस quality के माल का order दिया था वैसा माल ना हो या किसी अन्य कारण से खरीदा हुआ माल पूरा या आशिक ग्रूप से supplier को वापस कर दिया जाता है तो customer के लिए ये purchase return कहलाता है और इस तरह की purchase return की transaction को record करनी के लिए customer द्वारा debit note voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह की transaction को record करते समय purchase में से कम किया जाता है इसलिए purchase return का ledger purchase accounts group के अंतरगत ही बनाया जाता है कई बार customer को खरीदे गए माल में कोई शिकायत होती है तो वो supplier को उस शिकायत के बारे में बताता है supplier उस शिकायत से सहमत होकर भरपाई के रूप में customer को कुछ छूट देने की सहमत ही प्रदान करता है तो इस तरह की छूट की राशी को भी customer द्वारा debit note voucher में record किया जाता है debit note voucher के इस उपयोग को हम आगे GST के साथ समझेंगी इसके पहले वाली वीडियोस में हमने बताया था purchase voucher और sales voucher क्या है और उनमें transactions कैसे record करते हैं हमने आपको purchase voucher वाली वीडियो में बताया था कि purchase voucher, sales voucher, debit note voucher और credit note voucher मुखिता माल यानि goods से संबंधित हैं साथ ही इन चारों vouchers में समान रूप से उपयोग होने वाली कई जानकारियां भी दी थी उन सभी बातों को अच्छे से समझने के लिए purchase voucher वाली वीडियो ज़रूर देख लें आए अब purchase return का एक transaction देख लेते हैं हमने Suresh & Company के invoice number 310 दिनांकित यानि dated 2 जुलाई 2020 से जो माल उधार खरीदा था उसमें से एक नग Sony TV 20 inches जो की हमने 21,000 रुपे प्रतिनग के हिसाब से खरीदा था ठीक से काम नहीं कर रहा था उसे हमने 31 जुलाई 2020 को debit note voucher बना कर वापस कर दिया यानि purchase return कर दिया इस transaction को record करने के लिए हमने Tally में अपनी company open कर ली है एक महत्पुन बाद ध्यान रखें कि जिस तारीख को transaction होता है Tally में उसे उसी तारीख में record किया जाता है तो हम यहीं से F2 की प्रेस करके current date बदल लेते हैं अभी हम gateway of Tally पर हैं accounting voucher के लिए V प्रेस करेंगे debit note voucher के लिए या तो alter और F5 की प्रेस करें या फिर यहां दिखाई दे रहे right side button बार में यहां पर क्लिक करें और अब यहां से debit note पर क्लिक करें देखिए debit note voucher creation screen आ गई है और जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि ये window as voucher open हुई हो तो change mode की सहायता से इसे item invoice कर ले हमें जिस तारीख में transaction record करना है वो तारीख हम पहले से ही current date में बदल चुके हैं इसलिए यहां हमें तारीख बदलने की जरुरत नहीं है आगे बढ़ते हैं यहां party account name में उस supplier का नाम select करें जिसे माल वापस करना है यहां पर एक खास बात ध्यान रखें कि यदि supplier goods written के साथ ही हमें उस माल का payment cash या check से हाथों हाथ कर देता है तो फिर party account name में party के नाम की जगर उसने जिस तरह से payment किया है उसका ledger जैसे कि यदि cash payment कर दिया है तो cash account और यदि supplier ने हाथों हाथ check दिया है तो उस bank का account select करना होगा जिसमें हम उसका दिया हुआ check deposit करने वाले हैं हम party account name में suration company का ledger select कर रहे है पार्टी account name select करते ही dispatch details के window आएगी इसमें आप जिस तरह से माल वापस कर रहे हैं उसकी details देनी होंगी अब यहाँ नीचे original invoice details में original invoice number के आगे supplier का वो bill number टाइप करना है जिस bill का माल हम वापस कर रहे हैं इसके बाद यहाँ उस bill की तारीख टाइप करें अब enter प्रेस करें देखिए party details वाली window आ रही है यदि आपको कोई changes करना हूं तो वो कर ले हमें कोई changes नहीं करना है तो हम control और a की इसको प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं यहाँ ध्यान रखें कि यदि dispatch details, original invoice details या party details वाली window नहीं आ रही हो तो आप more details की साहता से इन्हें ला सकते हैं वैसे इनके बारे में हम विस्तार से आपको sales voucher वाली वीडियो में बता चुके हैं चुकि हम माल वापस यानी purchase return कर रहे हैं तो यहाँ ledger account के सामने हमें purchase return का ledger select करना होगा जो कि बना हुआ नहीं है इसे बनानी के लिए alter और c keys को press करें अब यहाँ name में type करें purchase return और under में purchase accounts group select करें अब इस window को accept कर ले नीम of item में वो item select करें जो आप वापस कर रहे हैं यहाँ उसकी quantity type करें और यहाँ उसका rate type करें अब यदि एक से ज्यादा items वापस कर रहे हूँ तो इसी तरह आप उन्हें भी यहाँ ले लें और अंत में enterprise करते हुए end of list select कर लें इसके बाद narration में माल वापस करने का कारण type करें जिससे भविश्य में कभी जरूरत होने पर आपको यह मालूम हो सके कि आपने यह माल वापस क्यों किया था narration डालने के बाद इस voucher को accept कर लें आई अविस debit note voucher की process को shot में देख लेते हैं gateway of tally से voucher पर जाने के लिए V की प्रेस करें फिर alter और F5 की को प्रेस करके debit note voucher में चले जाएं यहां से item invoice में जाएं F2 की प्रेस करके date change करें इसके बाद party account name सेलेक करें dispatch details डालें फिर original invoice details डालें party details डालें उसके बाद leisure account सेलेक करें name of item लें उसकी quantity डालें rate डालें यदि बिल में एक से जादा items हों तो इसी तरह सभी को एक एक करके select कर लें narration डालें और अंत में window को accept कर लें आगे बढ़ने से पहले हम एक बार फिर credit note voucher के बारे में समझ लेते हैं जब किसी भी कारण से customer supplier से खरीदे गए माल को supplier को ही पूरा या अंशिक रूप से वापस कर देता है तो supplier के लिए ये sales return कहलाती है और इसके transaction को record करने के लिए supplier द्वारा credit note voucher का उपयोग किया जाता है इस तरह के transaction को record करते समय जो भी माल वापस हुआ है supplier द्वारा उसे sales में से कम किया जाता है यही कारण है कि sales return का account sales accounts group के अंतरगती बनाया जाता है इसके अलावा यदि supplier द्वारा बेचे गए माल में customer को ही शिकायत करता है और supplier उन कारणों से सहमत होकर भरपाई के रूप में customer को कुछ छूट देता है तो इस तरह की छूट को भी supplier द्वारा credit note voucher में record किया जाता है credit note voucher के इस उपयोग को हम आगे GST के साथ समझेंगे यहां आपको फिर से याद इला दें कि purchase voucher वाली वीडियो में हमने बताया था कि purchase voucher, sales voucher, debit note voucher और credit note voucher मुखिता माल यानि goods से संबंधित है साथ ही इन चारों vouchers में समान रूप से उपयोग होने वाली कई जानकारियां भी दी थी उन सभी बातों को अच्छे से समझने के लिए पहले purchase voucher वाली वीडियो ज़रूर देख लिए आए अप sales return का एक transaction देख लेते हैं हमने मोहन ट्रेडर्स को invoice number 2 dated 31 जुलाई 2020 को 2,58,000 रुपे का माल बेचा था जिसमें से सोनी टीवी 20 इंच वाला जोकी 24,000 रुपे प्रतिनक के हिसाब से बेचा था उसके एक नक की स्क्रीन खराब होने से मोहन ट्रेडर्स ने उसे 31 जुलाई को ही हमें वापस कर दिया यहां टैली में हमने अपनी company open की हुई है और हम gateway of टैली पर हैं accounting voucher के लिए V प्रेस करें फिर credit note voucher के लिए या तो alter और F6 प्रेस करें या फिर right side बटन बार में यहां पर क्लिक करें और अब यहां से credit note पर क्लिक करें देखिए credit note voucher creation screen आ गई है और जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि ये window as voucher open हुई हो तो change mode की सहता से item invoice कर लें चले आगे बढ़ते हैं F2 की प्रेस करके date बदल लेते हैं party account name में उस party का नाम select करें जिससे माल वापस आया है यानि जो sales return कर रहा है receipt details में जिस तरह से माल वापस हुआ है उसकी details दें अब यहां नीचे original invoice details में original invoice number के आगे अपना वो bill number टाइप करना है जिसका माल customer ने हमें वापस किया है उसके बाद यहां अपने बिल की तारीख टाइप करें एंटर प्रेस करें तेखे पार्टी details वाली window आ रही है यदि आपको इसमें कोई changes करना हो तो कर लें हमें कोई changes नहीं करना है इसलिए हम control और a key प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं लेजर अकाउंट में हमें sales return का लेजर सिलेक करना है यदि ये लेजर बना हुआ नहीं है तो sales accounts group के अंतरकत बना लें name of item में उस item का नाम सिलेक करें जो item वापस आया है यहाँ पर वापस आई हुई quantity टाइप करें यहाँ पर जिस rate से माल बेचा था वो rate टाइप करें यदि party ने एक से ज्यादा items वापस किये हैं तो इसी तरह सभी items को एक एक करके सिलेक कर लें और आखिर में enterprise करते हुए end of list सिलेक कर लें इसके बाद narration में माल वापस आने का current टाइप करें अब enterprise करते हुए voucher को accept कर लें आईए अब हम sales return का एक transaction तीजी से record कर लेते हैं हमने SK traders को invoice number 1 dated 1 July 2020 से 1,20,000 रुपए का जो माल नगत बेचा था उसमें से Sony TV 30 inch वाला जोकी 35,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बेचा था उसके एक नक की body crack होने से SK traders ने उसे 31 जुलाई को हमें वापस कर दिया और हमने उसे sales return के लिए State Bank of India का 35,000 रुपए का चेक दिया यह credit note voucher creation window item invoice mode में पहले से ही open है F2K प्रेस करके तारीक बदल लेते हैं पार्टी अकाउंट नेम में यदि हम उस पार्टी को बाद में payment करने वाले हैं तो उसका account select करना होता है और यदि हम माल वापसी के साथ ही cash payment कर रहे हैं तो पार्टी अकाउंट नेम में cash account select करना होता है और यदि bank से payment कर रहे हैं तो bank account select करना होता है हमने उसे हाथों हाथ चेक दिया, इसलिए यहाँ हम अपने उस bank account को select करेंगे, जिसका हमने चेक दिया Receipt Details में जिस तरह से माल वापस हुआ है, उसकी Details दें अब यहाँ नीचे Original Invoice Details में Original Invoice नंबर के आगे अपना वो बिल नंबर टाइप करें जिसका माल कस्टमर ने वापस किया है उसके बाद यहाँ पर अपने बिल की तारीख टाइप करें अब Enterprise करें देखिए Party Details फाली विंडो आ रही है यहाँ Bias Details जरूर देना चाहिए जिससे भविश्य में भी हम यह आसानी से ग्याद कर सकें कि यह माल किस से वापस आया था लेजर अकाउंट में हमें Sales Return का लेजर सेलेक करना है Name of Item में उस आइटम का नाम सेलेक करें जो वापस आया है यहाँ पर Quantity टाइप करें यहाँ पर जिस रेट से माल बेचा था वो रेट टाइप करें यदि एक से ज़्यादा आइटम्स पार्टी ने वापस किये हैं तो इसी तरह सभी को एके करके सेलेक कर लें अरंत में एंटर प्रेस करते हुए End of List सेलेक कर लें ऐसा करते ही Bank Allocations विंडो आ जाएगी आपने पार्टी को जिस तरह से पेमिंट किया है Transaction टाइप में उसका प्रकार सेलेक करना होगा उसके लिए पहले Space बार प्रेस करें अब लिस्ट में से Transaction का प्रकार सेलेक करें हम चेक सेलेक कर रहे हैं इंस्ट्रूमेंट नंबर में उस चेक का नंबर टाइप करें जो हम कस्टमर को दे रहे हैं इंस्ट्रूमेंट डेट में चेक की तारीक टाइप करें इसके बाद narration में माल वापस आने का कारण ज़रूर टाइप करें और एंटरप्रेस करते हुए वाउचर को एकसेप्ट कर लें यहां आपको एक confusion हो सकता है जिसे हम पहले ही दूर कर देते हैं हमने आपको manual accounting में बताया था कि जितने भी transactions होते हैं उन्हें जर्नल में record किया जाता है या सरवी शब्दों में कह सकते हैं जर्नल एक पुस्तक के रूप में होती है जिसमें सभी transaction तिथिवार और क्रामानुसा record किया जाते हैं और यह भी बताया था कि टैली ने computer accounting में जर्नल के इस्थान पर transactions record करने के लिए आठ अलग-अलग standard accounting vouchers बना दिये हैं जिसमें से अभी तक हम साथ vouchers के बारे में समझ चुके हैं और जो आठवा voucher है जिसके बारे में हम इस वीडियो में समझाने जा रहे हैं उसका नाम भी टैली ने जर्नल voucher रखा है यहां हमारा कहने का मतलब यह है कि manual accounting में जो जर्नल होता है टैली ने उसे आठ वाउचर में बाट दिया है और उसका जो आठवा वाउचर है उसका नाम भी जर्नल वाउचर है तो यहां पर आपको यह confusion नहीं होना चाहिए कि manual accounting का जर्नल और टैली का जर्नल वाउचर दोनो एक ही है जैसा कि हमने आपको vouchers क्या है और उनके उप्योग वाली वीडियो में बताया था टैली में जर्नल voucher में जो entries record की जाती हैं वो है opening entries, rectifying entries, transfer entries, adjustment entries, closing entries, entries regarding dishonor of checks, credit purchases and sell of things other than goods entries of goods withdrawn by the owner for personal use etc अभी सरन्भ भाशा में इतना समझ लेजिए कि जिन transactions को हम टैली की इस वीडियो सिरीज में पहले बताये गए 7 vouchers में से किसी भी voucher में record नहीं कर पाते हैं उन्हें जर्नल voucher में record किया जाता है यहां आपको एक बात और बता दें कि इस voucher में adjustment entries की जाती हैं इसलिए से adjustment voucher भी कहा जाता है अभी हम आपको इस वीडियो में कुछ subtle entries बता रहे हैं बागी सभी entries आगे हम आपको जर्नल voucher के advance पार्ट में बताएंगी क्योंकि इसके पहले हमें बहुत सी अन्य बातों की जानकारी होना भी आवश्यक है यहां एक और महतुपून बात समझ लीजिए कि जर्नल voucher में transaction को receipt voucher, payment voucher और contra voucher की तरह ही debit और credit का उप्योग करते हुए record किया जाता है यानि voucher mode में ही record किया जाता है फर्क सिर्फ इतना है कि receipt voucher और payment voucher दोनों में transactions record करते समय एक पक्ष cash या bank का होता है और contra voucher में transaction record करते समय दोनों ही पक्ष cash और bank के होते हैं जबकि जर्नल voucher में prior cash या bank account का उप्योग नहीं किया जाता है आईए अब जर्नल voucher से संबंदित कुछ transactions record कर लेते हैं हमारा पहला transaction है दो मई को royal furniture के bill number 311 से हमने 25,000 रुपए का furniture उधार खरीदा पहले हमने बताया था कि यदि कोई ऐसी वस्तू हम उधार खरीदते हैं जो पेचने के लिए नहीं है यानि हम जिसका व्यापार नहीं करते हैं तो ऐसे transactions को जर्नल voucher में record करते हैं यहां ये भी ध्यान रखें कि यदि हमने furniture नकत खरीदा होता तो इस transaction को हम सीधे payment voucher में record करते इस transaction में प्रभावित होने वाले दोनों पक्ष कौन से हैं और उनमें कौन सा debit होगा और कौन सा credit इसकी practice हम आपको पहले अच्छे से करवा चुके हैं यहां royal furniture का account credit होगा और furniture account debit होगा आए जर्नल voucher में transaction record करने के लिए आगे बढ़ते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं accounting voucher के लिए V प्रेस करेंगे यहां journal voucher की shortcut की है F7 हम इसे प्रेस कर रहे हैं देखे जर्नल voucher creation screen आ गई है date बदलने के लिए F2 प्रेस करें date change करने के बाद enter प्रेस करें particular के नीचे DR दिखाई पड़ रहा है यहां हमें जिस account को debit करना है उससे select करना होगा हम furniture account select कर रहे हैं इसके बाद यहां amount डालें enterprise करते हुए हम CR पर आ गए हैं यहां हमें CR ही चाहिए इसके enterprise करके आगे बढ़ें अब हमें जिस account को credit करना है यहां उससे select करें चूंकि royal furniture का laser बना हुआ नहीं है तो उससे बना लेते हैं त्यान रखें इसका ledger sundry creditors group में बनेगा उसका कारण यह है कि यह भी हमारी देंदारी है देखें CR में royal furniture का नाम आ रहा है साथी credit में amount भी आ गया है यहां इसका narration type करें अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लें दूसरा transaction है हमें अशुक traders से commission का 5000 रुपए का ICICI bank का जो check एक मई 2020 को प्राप्थ हुआ था जैसे हमने state bank of India में जमा किया था वो check 31 मई को bank से dishonor होकर यानि bounce होकर वापिस आ गया इस transaction को ध्यान से देखें इस तरह का transaction न तो payment है न receipt है न purchase है और नहीं sell और जैसा कि हमने आपको बताया था कि जो transaction किसी voucher में record नहीं होता उसे journal में record करते हैं सबसे पहले F2 की press करके तारीख बदल लें जान देख हमें जब check प्राप्त हुआ था तब हमने सीधे commission account को credit करके bank account को debit कर दिया था पर यहां हम commission account को debit न करते हुए सीधे उस party के account को debit करेंगे जिसने हमें check दिया था क्योंकि हम commission वापस नहीं कर रहे हैं commission तो हमें लेना ही है अब हमें यह amount उस party से लेना है इसलिए यहां हम उस party को debit कर रहे हैं अब यहां पर amount डाल दें अब आगे देखते हैं जब हमें check प्राप्त हुआ था तो हमने उसे bank में जमा किया था transaction record करते समय bank के account को debit किया था और अब bank ने हमें वो check वापस दे दिया है तो हमें bank account को credit करना होगा यानि हमारा यह transaction इस तरह से record होना है दियार में तो हमने अशुक ट्रेडर सेलेक कर लिया किन्तु CR में list of ledger account में bank का नाम नहीं आ रहा है ऐसा असलिए है क्योंकि prior journal voucher में cash या bank account का उप्योग नहीं किया जाता है यही कारण है कि tally हमें यहां यह ledgers नहीं दिखा रहा है इसके लिए आप सीधे cash या bank का नाम टाइप करें हम state bank of India टाइप कर रहे हैं देखे state टाइप करते ही list of ledger account में bank का नाम दिखाई पढ़ने लगा है इसका एक तरीका और भी है आप list of ledger account में show more पर double-click करें ऐसा करते ही cash और bank से संबंधित सभी ledgers के नाम दिखाई पढ़ने लगेंगे आप उनमें से अपनी आवशक्ता के अनुसार ledger select कर सकते हैं हम state bank of India select कर रहे हैं credit में amount अपने आप आ गया है enter press करें enter press करते ही bank allocation window आ गई है इसमें यहां हमें वापस आये यानि dishonor हुए check का number टाइप करना है यहां पर check की तारीक टाइप करनी होगी अंत में narration type करें और आप इस voucher को accept करने आईए आपको journal में record होने वाले कुछ transactions और बता देते हैं मान लिजे हमारा व्यापार कपड़ी का है और हमने अपने showroom का पुराना furniture शरद यादव को उधार बेचा तेखते हैं इस transaction को कैसे record करेंगे इस transaction को देखने से ही पता चल रहा है कि इसमें sell की गई है पर जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया हम जिन वस्तूं का व्यापार करते हैं उनके अलावा अन्य कोई सामान बेचते हैं यानि sell करते हैं तो इस तरह के transaction को sales voucher में record नहीं किया जा सकता है उसके स्थान पर यदि हम इस तरह का कोई सामान नगत बेचते हैं तो उसे directly receipt voucher में record किया जाता है और यदि हमने सुधीर दुबे को 50,000 रुपए उधार दिये थे जिसका ब्याज 1,000 रुपए हम उससे लेना है तो देखते हैं इस transaction को कैसे record करेंगे यहां ध्यान रखें कि हमें ब्याज प्राप्त नहीं हुआ है सिर्फ हमें लेना है इसलिए उसका provision कर रहे हैं आपको ध्यान होगा manual accounting में हम सबसे पहले journal में transactions record करते हैं उसके बाद क्रमशह लेजर, trial balance, trading and profit and loss account और आखिर में balance sheet बनाते हैं जबकि टैली में हमें सिर्फ लेजर, stock group और stock items बना कर vouchers के माध्यम से transaction record करना होते हैं और बाकि ये सभी काम टैली स्वयम ही हमें करके दे देता है यहां reports के अंतरगर्थ इन में से आप कुछ को देख सकते हैं इनके साथ ही टैली हमें website या व्यापार को सुचारू रूप से चलाने के लिए अनिकरी reports भी प्रदान करता है जिने हम display more reports की साहता से देख सकते हैं इनी report में से एक बहुत ही महतुपून report है day book जिसके बारे में आजम बताने जा रहे हैं जैसा कि आप सभी जानते है report से आशे होता है किसी विवरंट से हमने आपको बताया था कि manual accounting में जो entries जर्नल में की जाती है टैली ने उसे सरल बनाते हुए entries करने यानि transactions record करने के हमें journal के स्थान पर आठ अलग-अलग standard accounting vouchers दिये हैं हम इन सभी पर काम करना सीख चुके हैं अब हमने इन vouchers में जो transactions record किये हैं यदि हम उन्हें देखना चाहते हैं तो उसके लिए टैली ने हमें daybook नाम से एक report option दिया है इसमें हम day-to-day जो entries करते हैं उन्हें बहुत ही आसानी से देख सकते हैं यह option हमें तीन जगहों पर मिलता है पहला transactions heading के अंतरगत वास्तों में तो यह report है पर transaction से संबंदित होने से टैली ने इसे transactions के अंतरगत भी दिया है तूसरा reports heading के अंतरगत आने वाले display more reports में देखें यहां भी daybook हैं तीसरा यदे आप तैली में कुछ पी काम कर रहे हैं और उसी के बीच आपको daybook देखना है तो आप go to की साहता से भी देख सकते हैं देखें यहां भी daybook दिखाई पड़ रहा है देखें के मायतों को हम एक उतारन से समझ सकते हैं माल लेजिए हमारा कोई बड़ा व्यापार है जिसमें बहुत से कर्मचारी काम करते हैं जो दिन भर में टैली में अलग-अलग vouchers में कई transactions record करते हैं अब हम इन सभी transactions के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें एक-एक करके सभी vouchers खोल कर देखना समझना होगा जिसमें कि बहुत समय लग जाएगा इसका सरल तरीका यह है कि हम daybook के माध्यम से इन्हें देखें हम जिस तारीक या period के transactions देखना चाहते हैं उस तारीक या period की daybook open कर लें वहां हमें सभी transactions इक साथ मिल जाएंगे और यदि आप उन्हें भी filter करके देखना चाहें तो daybook में उसके लिए भी अनिक options दिये गए हैं यहां पर हमारी एक बात ध्यान रखें यदि आप सफल businessman या सफल accounting बना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो और इसके बाद वाली daybook की दो वीडियो बहुत ही महत्पून हैं इन्हीं ध्यान से देखें और जिस तरह से बताया जा रहा है उस तरह से practice ज़रूर करें देखने के लिए हम gateway of tally पर इसकी shortcut key के press कर रहे हैं यह देखें डेबुक open हो गई है यहां हम आपको बता दें कि हम आखिरी transaction जिस तारिक में record करते हैं by default उसी तारिक के डेबुक open होती है सरेल चिब्दों में यह कहा जा सकता है कि gateway of tally पर current date में जो भी date होगी यहां डेबुक में उसी तारिक के transactions दिखाई देंगे यदे आप किसे निश्यत तारिक के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो f2 key press करें अब तारिक type करें हम यहां पर 31 जुलाई ले रहे हैं यह देखें हमारे द्वारा select की गई तारिक के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप किसे निश्यत अवधी के सभी vouchers देखना चाहते हैं तो alter के साथ f2 key press करें अब आप जिस period के vouchers देखना चाहते हैं वो period select करें हम एक मैंसे एक जुराई का period ले रहे हैं यह देखें हमारे द्वारा select किये गए period के सभी vouchers दिखाई पढ़ रहे हैं यदे आप वर्ष के आरंब होने यानि एक अप्रेल से जिस आखरी तारीक तक आपने transactions record किये हैं उस सभी vouchers देखना चाहते हैं तो alter और f2 key को press करें यहां from में space bar press करें और फिर enter press करें यह देखें date चली गई है और इसी तरह 2 में भी space bar press करके enter press करें enter press करते ही हमने अपनी company में जितने भी vouchers बनाये हैं वो सभी दिखाई पढ़ रहे हैं आगे बढ़ने से पहले उपर वो तारीक या period सही हो ऐसा चेक कर लें यहां पर day book में आप जो vouchers देख रहे हैं उनमें जो भी transactions हुए हैं उनसे प्रभावित होने वाले दोनू लेजर्स में से एक एक लेजर ही दिखाई पढ़ रहा है यदि आप प्रभावित होने वाले दोनू लेजर्स दिखना चाहते हैं तो alter और F5 keys को प्रेस करें यह देखिए दोनू लेजर्स दिखाई पढ़ रहे हैं अब पहले किस्थिती में आने के लिए alter और F5 keys को प्रेस करें यदि आप सभी vouchers की report को पूरी details के साथ देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें configuration menu में अनेक options दिखाई पढ़ रहे हैं हम सबसे पहले show narrations को yes करके enter press कर रहे हैं और इसके बाद format of report में detailed को select कर रहे हैं अब सभी options को yes करते हुए आगे बढ़ते हैं जैसे हम display name for layers पर आते हैं इनके सब options दिखाई पढ़ने लगते हैं हम इने ऐसा ही रहने दे रहे हैं और enter press करते हुए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि इन सभी options को अच्छे से सीखने और समशनी के लिए पहले इने इक बार ध्यान से पढ़ लें और फिर इन options में से एक एक को yes या no करके और जिन options में सब options हैं उनमें से भी एक एक को select करके try करना चाहिए ऐसा करने से आपको ये ग्यात होगा कि कौन से option का report पर क्या प्रभाव पढ़ता है चलिए enterprise करके आगे बढ़ते हैं देखिए यहाँ हमें तारीख के क्रम में narration के साथ सभी vouchers की पूरी details दिखाई पढ़ रही हैं यहाँ आपको एक बाइद बता दें आप कहीं भी काम कर रहे हूं और वहां से सबसे आखरी में जाना चाहते हूं तो end की press करें यह देखिए हम इस report के आखर में आ गए हैं इसी तरह शुरुआत में आना चाहते हैं तो home की press करें टैली में हम day book तो देखी रहे हैं इसी के साथ हम आपको manual accounting की journal भी बता रहे हैं इन दोनों को देखकर आप समझ सकते हैं कि manual accounting की journal और टैली में computer accounting की day book दोनों एक ही हैं दोनों में सौधों की तिथिवार यानि day by day और दोहरा लेखा प्रणाली के सिध्धान्तू के अनुसार विवरंड के साथ विधिदर debit और credit बक्ष में entry की गई है अभी हम gateway और टाली पर हैं डे बुक के लिए के प्रेस करें देखिए यहां कुछ vouchers दिखाई दे रहे हैं हम शुरू से लेकर आखिरी transactions तक के vouchers देखना चाहते हैं तो उसके लिए alter और F2 की को प्रेस करेंगे अब यहां पर from में space bar प्रेस करके enter प्रेस करें इसी तरह 2 में भी space bar प्रेस करके enter प्रेस करें देखिए यहां सभी vouchers तारीख के क्रम में दिखाई दे रहे हैं आईए अब configuration में कुछ changes करके देखते हैं और उसके लिए F12 की प्रेस कर रहे हैं यहां configuration में हम show narrations को नो ही रहने दे रहे हैं और enter प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हैं और sorting method पर आकर हम इसे default से बदल कर amount increasing से लेक कर रहे हैं आप इन सब options में से अपनी जरुरत के हिसाब से जो चाहे सेलेक कर सकते हैं देखिए डे बुक की पिछली वीडियो में narration दिखाई पड़ रही थी जो की यहां नहीं दिखाई पड़ रही है क्योंकि हमने configuration में show narration को नो ही रहने दिया था साथ ही पहले जो vouchers हम date wise देख रहे थे उनका करम बदल कर amount के बढ़ते हुए करम में आ गया है सबसे कम राशी का voucher सबसे उपर आ रहा है और नीचे की और क्रमशह राशी बढ़ती जा रही है आगे के option समझने के लिए हम F12 की प्रेस करके वापस configuration में कुछ changes कर लेते हैं अब control और A की से इसे accept कर लेते हैं ओपन हुई daybook में यदि आप किसी एक ही टाइक के vouchers देखना चाहते हैं तो F4 की प्रेस करें अब जिस टाइक के voucher देखना चाहते हैं वो select करें हम receipt select कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उस period के सभी receipt vouchers यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका total भी दिखाई पड़ रहा है अब यदि आप फिर से सभी vouchers एक साथ देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके all items select करें और यदि कोई दूसरी type का voucher देखना चाहते हैं तो उस voucher को select करें हम cells select कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उस period के सभी cells vouchers यहां पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका total भी दिखाई पड़ रहा है यहां आप right side button bar में एक नया option show profit देख रहे हैं हम इसकी shortcut की F7 प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही यहां हमने जो items बेचे हैं उनकी transaction value, gross revenue और cost दिखाई पड़ रही है साथ ही उन items को बेचने से कितना gross profit हुआ है और उनका क्या प्रतिशत है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम वापस F7 की प्रेस करके पुरानी सिती में आ गए हैं चुकि यहां हमने cells voucher select किया हुआ है हम चाहें तो यहीं से cells register भी देख सकते हैं उसके लिए F8 की प्रेस करें कॉलम नार register alteration window आ रही है इसमें से आप जो भी option yes या no करना चाहें कर सकते हैं हम इन सभी को yes कर रहे हैं और इस window को accept कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उसका cells register आ गया है जिसमें cells का पूरा विवरण है हम cells register और इसकी उपयोगिता के बारे में आगे आपको detail में पताएंगे यदि आपको ध्यान हो तो जब हम gateway of tally पर थे तो वहां हमने दो companies open की हुई थी जिन में से एक पर हम काम कर रहे थे अब यदि हम जिस भी report पर हैं और वही report दूसरी company की भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए f3 key press करेंगे और दूसरी company का नाम select करेंगे देखिए दूसरी company की report आ रही है हम f3 key press करके वापस पहले वाली company select कर लेते हैं आए अब इस report को extract करके देखते हैं उसके लिए control के साथ h key press करें अब यहां से extract को select करें ऐसा करते ही sales vouchers में जोगी लेजर्स उप्योग हुए हैं उनके ग्रुप के नाम के साथ उनके नाम और उनके आगे उनके debit और credit amount लिखे हुए हैं हम sundry data में से एक customer पर जाकर enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही उसके सभी bills की detail आ गई है हम एक बार escape की press कर रहे हैं अब यहां वापस control के साथ H की press कर रहे हैं देखिए inventory wise extract selected है हम enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही हमें इन sales transactions में जो stock items उप्योग हुए हैं उनके ग्रुप के नाम के साथ उनके नाम और उनके details दिखाई पड़ रही हैं इस report को भी हम आगे समझेंगे यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि अभी हमने बहुत कम transactions किये हुए हैं जब हमारे पास बहुत से transactions होते हैं तब daybook में अलग-अलग configuration करके हम अलग-अलग उद्देश के लिए अलग-अलग प्रकार से बहुत ही कम समय में इन्हें देख और समझ सकते हैं हम Ctrl और H की प्रेस करेंगे अब यहां से vouchers select करके enter प्रेस कर रहे हैं देखे हम पहले वाली स्थिती में आ गए हैं आये अब exception reports को भी देख लेते हैं उसके लिए Ctrl और J की प्रेस करें अब यहां पर show more पर जाकर enter प्रेस करें और show inactive पर जाकर enter प्रेस करें देखें यहां से भी आप कई तरह की reports देख सकते हैं इनके बारे में आप आगे काम करते हुए सिखेंगे यहां हमारा इन्हें बताने का उद्देश यह है कि आपको पता रहे कि आप डेबुक में रहते हुए इस तरह की reports भी देख सकते हैं अभी हम gateway of Delhi पर है डेबुक के लिए के प्रेस करें अब वित्तिय वर्ष यारी financial year की शुरुआत से लेकर जहां तक हमने transactions किये हैं वहां तक की report देखने के लिए alter और F2 की press करेंगे अब यहां पर from में space bar press करके enter press करें और इसी तरह 2 में भी space bar press करके enter press करें देखिए यहां सभी vouchers दिखाई पड़ रहे हैं यहां F4 की सहायता से self voucher select कर लें अब F12 से कुछ configuration कर लेते हैं चलिए सबसे पहले देखते हैं कि आपने जो vouchers बनाए हैं यदि आप उन में से किसी voucher को देखना चाहते हैं या किसी voucher में कुछ बदलाव यानि alteration करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए आप वाउचर पर जाकर enter press करें देखिए हम जिस voucher पर गए थे वो उपन हो गया है यहां से आप जो भी alteration करना चाहें जैसे party का नाम, stock item, quantity या rate इत्यादी में जो भी परिवर्दन करना चाहें कर सकते हैं साथ ही यह आप कोई नया item जोड़ना चाहते हैं या कोई item delete करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं जैसे हम इसमें पहला item delete करना चाहते हैं तो उस पर जाकर delete button press करके item का नाम delete कर देंगे फिर enter press करेंगे देखे पहला item चला गया और उसकी जगह पर दूसरा item जो की नीचे था वो आ गया है अब यदि आप इसे भी बदलना चाहते हैं तो space bar press करें और दूसरा item सेलेक कर ले यदि आपको इसमें कुछ stock items और लेना हो तो वो भी आप ले सकते हैं अब हम इस voucher को control और a keys press करके accept कर लेते हैं चले अब देखते हैं कि यदि आप किसी voucher को delete करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं किसी voucher को delete करने के पहले हम आखरी voucher का number देख लेते हैं जो कि 6 है अब जिस voucher को आप delete करना चाहते हैं उस पर जाकर alter और d keys press करें जैसे यहां हम दो number के voucher पर जाकर alter और d keys को press कर रहे हैं ऐसा करते ही एक confirmation window आएगी यदि आप वाकई में delete करना चाहते हैं तो yes के लिए y या enter press करें और यदि delete नहीं करना चाहते हैं तो no के लिए and press करें हम इसे delete करना चाहते हैं इसलिए y press कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही वो voucher delete हो गया और उसके बाद कि सभी vouchers के numbers भी change हो गए हैं जो कि हम आखरी voucher का number देख कर समझ सकते हैं पहले आखरी voucher का number 6 था जो कि अब बदल कर 5 हो गया है यहां पर एक महत्वन बात समझ लें कि sales voucher के स्थान पर यदि कोई और voucher होता तो voucher number बदल जाना बड़ी समस्या नहीं होती पर sales voucher के number बदल जाना बड़ी समस्या हो सकती है क्योंकि हम इन sales bill के print अपने customers को दे चुके हैं और उनके record में हमारे जो bill number हैं और हमारे record में जो voucher यानि bill number हैं voucher delete करने से अब वे अलग-अलग हो गये हैं जो की गलत है उदारन के लिए हमने customer को जो bill number 6 का print दिया था उसका number अब हमारे यहां 5 हो गया है यानि एक हे bill के दोनों के records में अलग-अलग number हो गये हैं जो की गलत हैं यहां हमारे कहने का मतलब यह है कि delete का उपयोग जब भी करें सोच समझ कर करें खासतोर पर sales vouchers के case में टैली ने किसी sales bill को delete करने से होने वाली समस्या का एक सरल समाधान cancel भी दिया है इसका फाइदा यह है कि इसका उपयोग करने से bill numbers पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता आए इसका उपयोग आपको करके बता देते हैं उपयोग करने से पहले आखरी voucher number देख लेते हैं जो की 5 है अब voucher को cancel करने के लिए voucher पर जाकर alter और X प्रेस करें confirmation window आ रही है यहाँ yes के लिए Y प्रेस करें देखें यहाँ voucher की details चली गई है और सिर्फ cancel लिखा आ रहा है साथ ही देखें आखरी bill number 5 पहले की ही तरह अपनी जगह पर है उसमें कोई change नहीं हुआ है यानि delete के इस्थान पर cancel करने से bill number में कोई भी changes नहीं होते हैं करें और उसकी जगह दूसरा transaction record कर सकते हैं आगे समझने के लिए हम F4 प्रेस करके all item सेलेक कर रहे हैं आए अब समझते हैं add voucher की प्रक्रिया को माल लीजिए कि हमें एक मई को कोई payment प्राप्त हुआ था जिसके entry करना हम भूल गय थी तो अब हम जिस voucher के बाद उसी type का एक voucher और बनाना चाहते हैं तो हम इस voucher पर जाकर alter और एक इस को प्रेस करेंगे आप उस voucher पर जाकर alter और एक प्रेस करें जिसके बाद आप नया voucher बनाना चाहते हैं देखिए हमने receipt voucher select किया था तो यहां receipt voucher creation screen आ रही है साथ ही उसका अगला number 3 और तारीख एक मई ही आ रही है अब यहां से हम voucher बना सकते हैं हम escape की से वापस चलते हैं एड वाउचर का एक और मुख्यू प्योग है जब आप डे बुक पर होते हैं और उस समय यदि आप किसी भी तारीख में किसी भी टाइप का कोई वाउचर बनाना चाहते हैं तो आल्टर के साथ एक एक को प्रेस करें ध्यान रखें इसके लिए आपको किसी भी वाउचर पर जाने की ज़रूरत नहीं है अब आल्टर और एक की प्रेस करेंगे देखिए अकाउंटिंग वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ गई है यहाँ पहले आप जिस तरह का वाउचर बनाना चाहते हैं उसे राइट बटन बार या शॉटकिट की साहता से सिलेक करें तारीख पदलें और फिर अपना वाउचर बना लें माली जे हमने 1 सिटमबर 2020 को रमी शर्मा को सिटमबर 2020 का ओफिस का किराया 10,000 रुपए नगत दिया आए इस ट्रांजिक्शन को रिकॉर्ड कर लेते हैं देखिए अकाउंटिंग वाउचर क्रियेशन स्क्रीन आ रही है हम F5 प्रेस करके पेमिंट वाउचर ले आते हैं अब F2 की सहायता से तारीख बदल लेते हैं अब वाउचर बना लेते हैं अब इसे एकसेप्ट कर लेते हैं आए अगला शॉटकट समझ लेते हैं अभी हमने जो ऑफिस किराय पर लिया है उसका किराया प्रतिमा देना होगा और हम चाहते हैं कि इसके लिए हमें वाउचर बनाने की पूरी प्रक्रिया दोहरानी ना पड़ी तो उसके लिए हम वाउचर का डुप्लिकेट बना सकते हैं दुप्लिकेट वाउचर बनाने के लिए पहले आप जिस वाउचर का दुप्लिकेट बनाना चाहते हैं उस पर जाएं और आल्टर और टू कीज को प्रेस करें देखिए हमने जिस voucher पर जाकर alter और two keys को प्रेस किया था यहां उसका duplicate आगया है अब इसमें जो भी changes करना हो वो हम कर सकते हैं हम F2 key प्रेस करके तारीख बदल रहे हैं और enter प्रेस करते हुए narration पर आगय है narration के आखिर में यदि कुछ type करना चाहते हूं तो end की प्रेस करें और यदि प्रारम्ध में कुछ type करना चाहते हूं तो home की प्रेस करें और बीच के लिए left arrow या right arrow की का उप्योग करें यहां हम October महा का किराया दे रहे हैं तो September 2020 को बदल कर October 2020 कर रहे हैं ध्यान रखें किसी शब्द को हटाने के लिए डिलीट या backspace की का उप्योग करें अब इस voucher को accept कर लेते हैं तो इस तरह आप duplicate voucher बना कर अपना समय बचा सकते हैं चलिए अब समझ लेते हैं insert voucher की प्रक्रिया को कई पर ऐसा होता है कि हम कई सारी transactions record करते हैं तो बीच में कोई transaction record करना भूल भी जाते हैं जैसे माल लीजिए हम एक अक्टूबर के payment voucher जिसका number 6 है कि पहले एक transaction record करना भूल गए थे जो की इस प्रकार है एक अक्टूबर 2020 को हमने रमेश से एक टेबल 1000 रुपे नगत दे कर खरी दी तो आईए देखते हैं बीच में voucher कैसे insert करते हैं इसके लिए जिस voucher के पहले आप ये voucher बनाना चाहते हैं जैसे कि हम एक अक्टूबर को payment voucher number 6 की जगह पर ये voucher बनाना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और i key प्रेस करें ये देखिए payment voucher creation window आ रही है यहाँ voucher का वही नंबर आ रहा है जो voucher हमने select किया था अब हम transaction record कर लेते हैं अब इसे accept कर लेते हैं देखिए हमने जिस voucher पर जाकर alter और i keys को प्रेस किया था वो नीचे आ गया है और उसकी जगह पर नया voucher आ गया है अब यहाँ आपको एक confusion हो रहा होगा कि insert voucher और add voucher का उप्योग तो एक ही है फिर ये अलग-अलग कैसे हुए देखिए, add voucher का उप्योग हमने किसी voucher के बाद वाले नमबर पर voucher बनाने के लिए किया था जबकि insert voucher का उप्योग हमने किसी निश्यत voucher नमबर पर कोई नया voucher बनाने के लिए किया है चले आगे पढ़ते हैं और अगला option देख लेते हैं माली जे यहां दिखाई पढ़ रहे vouchers में से कुछ vouchers हम डिलीट करना चाहते हैं तो इन्हें एक एक करके डिलीट करने की बजाए एक साथ भी डिलीट कर सकते हैं इसके लिए पहले जिन वाउचर को डिलीट करना चाहते हो उन पर अप या डाउन एरो की से जाए और इस पेस बार प्रेस करके उन्हें सेलेक कर ले यह देखिए हमने चाहर वाउचर सेलेक कर लिए हैं अब आल्टर और डी प्रेस करेंगे ऐसा करते ही पुछा जाएगा कि क्या आप सिलेक किये गए वाउचर को डिलीट करना चाहते हैं यदि हाँ तो वाउचर करें वाउचर करते ही सिलेक किये गए सभी वाउचर डिलीट हो जाएंगे हमें ये vouchers delete नहीं करना है इसलिए हम end प्रेस कर रही है कई बार ऐसा भी होता है कि आप गलती से कोई voucher select कर लेते हैं जैसे कि अभी हमने इन चार vouchers में से इस voucher को गलती से select कर लिया था और अब हम इसे deselect करना चाहते हैं तो इस voucher पर जाकर space bar प्रेस करें ये देखिए selection हट कया है और यदि आप select किये गए सभी vouchers को एक साथ deselect करना चाहते हैं तो इस cap की प्रेस करें ऐसा करते ही selection हट जाएगा यदि किसी कारण से आप सभी vouchers को एक साथ से लेक करना चाहते हैं तो control और space bar प्रेस करें ये देखिए सभी vouchers select हो गए हैं और यदि आप इने deselect करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर से control और space bar प्रेस करें तो दूस्तों इस वीडियो में हमने आपको कुछ shortcuts बताएं हैं उनको एक बात फिर से short में बता देते हैं किसी voucher को alter करने के लिए उस पर जाकर enter प्रेस करें वो voucher open हो जाएगा आप अपनी जरूरत की अनुसार उसमें changes करके उसे accept कर लें किसी voucher को delete करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और depress करें और फिर enter प्रेस करें किसी voucher को cancel करने के लिए उस voucher पर जाकर alter और x प्रेस करें और फिर enter प्रेस करें किसी पर voucher के बाद उसी प्रकार का अगले नंबर का voucher बनाने के लिए उस पर जाकर alter और a keys प्रेस करें या फिर किसी भी प्रकार का नया voucher लाने के लिए यानि add voucher के लिए alter और a प्रेस करें किसी voucher का duplicate बनाने के लिए उस voucher पर जाकर alter और 2 प्रेस करें किसी इनिश्यिट वाउचर नमबर के स्थान पर उसी नमबर का उसी टाइप का नया वाउचर बनाने के लिए यानि इंसर्ट वाउचर के लिए उस वाउचर पर जाकर और आई प्रेस करें किसी वाउचर को सिलेक्ट करने के लिए उस पर जाकर स्पेस बार प्रेस करें selected vouchers को deselect करने के लिए पुना उस पर जाकर space bar प्रेस करें और यदि आपने बहुत से vouchers select किये हुए हैं तो उन्हें एक साथ deselect करने के लिए skip की प्रेस करें दिखाई पढ़ रहे सभी vouchers को एक साथ सिलेक करने के लिए control और space bar प्रेस करें सिलेक्टेद vouchers को एक साथ deselect करने के लिए फिर से control और space bar प्रेस करें या skip की प्रेस करें इसी तरह के कुछ शॉटकट्स और भी हैं जो हम आपको अगली वीडियो लेजर्स को कैसे देखे में बताएंगे जैसा कि हमने आपको manual accounting की process के बीच बताया था कि account यानी खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति विशेश, वस्तू, सिवा या आयवे इत्यादी से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तीथीवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे खाता यानी account कहते हैं किसी भी खाते के दो पक्ष होते हैं debit side यानी नामपक्ष और credit side यानी जमापक्ष debit side left की तरफ होता है और credit side right की तरफ होता है यहाँ पर हम आपको याद दिला दें कि टैली में खाता यानी account को ही ledger कहते हैं अभी तक हम टैली में company बनाना, ledgers बनाना, stock groups बनाना, stock items बनाना, vouchers में transactions record करना और अनले कई महतून बातों के बारे में आपको जानकारी दे चुके हैं इन सब के दोरान ही हमने आपको बताया था कि टैली में हमें सिर्फ ledger बनाकर vouchers की सहायता से transactions record करना होते हैं इसके बाद manual accounting के बाकी सभी काम जैसे ledger posting, trial balance, trading and profit and loss account और balance sheet टैली हमें खुद ही बनाकर दे देता है यानि यह सभी काम टैली में automatically reflect हो जाते हैं अब सवाल यह है कि टैली में हमने जिन transactions को vouchers में record किया है उनकी automatic posting तो ledgers में हो गई पर वो transactions संबंधित ledger में कैसे देखे जा सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ledger को कैसे देखते हैं आगे पढ़ने से पहले हम आपको यह भी याद दिला दें कि इसके पहले वाली वीडियो में हमने reports के अंतरगत आने वाली बहुत ही महतुकून report day book के बारे में बताया था और यह भी बताया था कि इस report पर तीन तरीकों से पहुँचा जा सकता है उसी तरह ledger को देखने के भी दो तरीके है पहला reports heading के अंतरगत डिस्प्ले more reports में जाए यहां से accounts books पर जाए यहां ledger दिखाई पढ़ रहा है चलिए वापस चलते हैं तो चलिए दूसरा तरीका भी देख लेते हैं जो कि मुख्य रूप से तब काम आता है जब हम tally में कहीं और काम कर रहे होते हैं और इसी बीच हमें कोई ledger देखना हो तो उसके लिए go to पर जाए देखिए यहां common reports के अंतरगत यह ledger vouchers के नाम से दिखाई दे रहा है चलिए वापस gateway of tally पर चलते हैं अब पहले बताय हुए तरीके से एक बार वापस ledger पर चलते हैं और कोई ledger open करके देख लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं display more reports के लिए d press करेंगे अब account books के लिए a प्रेस करें अब यहां दिखाई पढ़ रहे लेजर के लिए l प्रेस करें list of ledgers आ रही है आप जिस ledger को देखना चाहते हैं name of ledger के नीचे वो नाम टाइप करें यहां पर हम cache टाइप कर रहे हैं यह देखे cache highlight हो रहा है अब enter प्रेस कर दें ऐसा करते ही left side में आपने जो ledger select किया था उसका नाम दिखाई पड़ेगा और right side में उसकी तारी या period दिखाई पड़ेगा अब आप जिस अवधी के लिए यह ledger देखना चाहते हैं F2 प्रेस करके वो period टाइप करें हम एक मई से 31 जुलाई तक का period ले रहे हैं यहाँ एक बात ध्यान रखें लेजर में period चेंज करने के लिए आप F2 या alter के साथ F2 दोनों shortcuts में से किसी का भी उप्योग कर सकते हैं यहाँ पर कुछ बातों को ध्यान से समझें नीचे की और आप जो opening balance देख रहे हैं वो हमने जो period select किया है उसकी शुरुवात का है जैसे यहाँ यह एक मई का है current total में आप जो भी amount देख रहे हैं वो इस लेजर में selected period में जो भी amount debit और credit हुए हैं उनका total है और closing balance में आप जो amount देख रहे हैं वो आपने जो period select किया है उसके आखिर का होता है जैसे यहाँ पर यह 31 जुलाई का है यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें report देखने के पहले हमेशा उपर period ज़रूर चेक कर लें कि हमने जो period लिया है report उसी period की है या नहीं क्योंकि कई बार हमसे period change करने में गलती हो जाती है यहाँ पर हम आपको period बदलने के कुछ shortcut बता रहे हैं पर उसके पहले दो बातें समझना जरूरी है पहली हम shortcut के सहायता से जो भी तारीख लेंगे वो current financial year के लिए होगी जैसे अभी हम 2020-21 यानि 1 April 2020 से 31 March 2021 के बीच काम कर रहे हैं तो यहाँ जो भी तारीख आएगी वो इसी अवधी के बीच की होगी दूसरी बात चुकि हम tally के educational version पर काम कर रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर सीमित तारीखों का ही उप्योग कर सकते हैं और वो हैं 1, 2 और 31 माल लिजे हम 2 April 2020 से 1 October 2020 तक का लेजर देखना चाहते हैं F2 प्रेस करके From में 2 April के लिए 2A टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे और 2 में 1 October के लिए 1 O टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे देखिए ऐसा करते ही 2 April 2020 से 1 October 2020 की रिपोर्ट आ गई है अमाल लिजे हम April से लेकर मार्च तक सभी माह की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए बगेर तारीख के सिर्फ माह टाइप करना होगा जैसे हम फ्रॉम में अप्रेल के लिए A और 2 में मार्च के लिए M टाइप कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही अप्रेल से मार्च तक यानि पूरे फ़नेशल इयर की रिपोर्ट आ गई है इसमें एक कन्फूजन हो सकता है कि यदि हम ऐसे महिनों के रिपोर्ट देखना चाहते हैं जिनका शुरुआती अक्षर एक जैसा है जैसे जन्वरी, जून और जुलाई ये सब ही J से शुरू होते हैं तो इनके लिए क्या टाइप करेंगे तो हम आपको बता देते हैं कि जन्वरी के लिए J जून के लिए J-U-N और जुलाई के लिए J-U टाइप करेंगे और इसे तरह मार्च के लिए M और मई के लिए M-A-Y टाइप करना होगा यदि आपकी कंपनी पिछले कई वर्षों से बनी हुई है और आप किसी पिछले फनेंशियल येर का लेजर देखना चाहते हैं तो आपको तारीख के साथ फनेंशियल येर भी टाइप करना होगा जैसे कि हम फनेशियल येर 2017-18 का लेजर देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके 1 अप्रेल 2017 से 31 मार्च 2018 टाइप कर रहे हैं ये देखे हमारे टाइप किये गए पिरियर्ट के रिपोर्ट आ चुकी है अब चुक्कि इस अवधी में हमारी कंपनी थी ही नहीं इसलिए यहां रिपोर्ट में कुछ नहीं आ रहा है हम फिर से पिरियर्ट चेंज कर लेते हैं यहां पर हम आपको बता दें कि मैनियूल अकाउंटिंग के बीच हमने आपको जर्णल से अकाउंट्स में पोस्टिंग करना बताया था और पोस्टिंग के बाद अकाउंट्स किस तरह के दिखते हैं यह भी बताया था उसी का एक नमूना हम आपको यहां भी बता रहे हैं देखिए, Manual Accounting में Account यानि Ledger इस तरह का दिखाई पड़ता है और Tally में Ledger इस तरह से दिखाई देता है। दोनों ही Ledgers में उनसे संबंदित सभी Lendin यानि Transactions तिथिवार रखे गए हैं। दोनों में दो पक्षें, एक Debit और एक Credit। दोनों ही Ledgers में आप देख सकते हैं कि उनने किस प्रकार के Lendin हुए हैं, कुल कितना रुपिया आया है, कितना गया है, और अब उस अकाउंट में क्या Balance है। दोनों में सिर्फ थोड़ा ही फर्क है और वो है प्रेजेंटिशन का। सबसे पहले हम कैश का लेजर ओपन कर लेते हैं, अब F2 की प्रेस करके period चेंज कर लेते हैं, अब लेजर को कॉन्फिगर करने के लिए F12 प्रेस कर रहे हैं, Configuration menu में अनेक Options दिखाई पढ़ रहे हैं, इन इध्यान से पढ़ें और उसके बाद अच्छे से सीखने, समझने के लिए इन Options में से एक-एक को Yes या No करके और जिन Options में सब Options हैं, उनमें से भी एक-एक को सेलेक करके ट्राइ करना चाहिए। ऐसे करने से आपको यह ग्यात होगा कि कौन से Option का Report पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है। अभी हम Show Narrations को Yes कर रहे हैं। और इसके बाद Format of Report में Detailed की रहने दे रहे हैं। और बाकि सभी Options को Yes कर रहे हैं। सबसे आखिर में आप Show Running Balance लिखा देख रहे हैं। हम इसको भी Yes कर रहे हैं। इस Option को Yes करने से लेजर में हर Voucher Entry के बाद लेजर का जो Balance होता है वो दिखाई पड़ता है। चलिए अब इस Configuration को Accept कर लेते हैं। देखिए अभी हमने जो भी चिंजिस किये थे उनका प्रभाव आप यहां देख सकते हैं। अब यदि आप कोई दूसरा लेजर देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करें। और लिस्ट ओफ लेजर में से वो लेजर सेलेक करें। हम सेल से कम सेलेक कर रहे हैं। यह देखिए सेल्स का लेजर आ गया है। चिंजिस करना चाहते हैं तो जैसा कि हमने डेवुक वाली वीडियो में बताया था आप उस प्रकार से वो चिंजिस कर सकते हैं। अब हम Escape की किस आयता से बाहर आ रहे हैं यहां right side button बार में आप बहुत से options देख सकते हैं आए इनके बारे में भी जान लेते हैं अपने ध्यान दिया होगा कि हमने gateway of tally पर दो companies open की थी यदे आप किसी भी कारण से दूसरी company का भी sales leisure देखना चाहते हैं F3 प्रेस करके दूसरी company सेलेक कर लें यह देखें दूसरी company का sales leisure दिखाई दे रहा है हम फिर से F3 प्रेस करके पहले वाली company पर वापस चलते हैं अभी हम जो report देख रहे हैं यह प्रति दिन के हिसाब से है यदि आप इसकी मन्थली समरी चाहते हैं तो F6 प्रेस करें यह देखें समरी महिनों के अनुसार आ रही है अब इससे बाहर आने के लिए escape की प्रेस करें अब यदि आप इस leisure को register फॉर्म में देखना चाहते हैं त F8 प्रेस करें और जो प्रोसेस हमने आपको डेख में बताई थी वह दोहरा लें यहां पर हम आपको एक महत्पुन बात और बता दें कि हमने डेख पार्ट 3 वाली वीडियो में जो शॉटकट्स बताए थे जिनके लिस्ट हम यहां पर भी दे रहे हैं वह सभी यहां भी उस जरुरत की अनुसार उसमें चिंजिस करके उसे एकसेप्ट कर लें किसी वाउचर को डिलीट करने के लिए उस वाउचर पर जाकर ऑल्टर और डी प्रेस करें और फिर एंटर प्रेस करें किसी वाउचर को कैंसल करने के लिए उस वाउचर पर जाकर ऑल्टर और एक्स प्रे पर जब हम लेजर में किसी voucher को cancel करते हैं तो वह लेजर में से चला जाता है, यानी दिखाई नहीं पड़ता है, यदि आप उसे देखना चाहते हैं, तो daybook में जाकर देख सकते हैं, किसे भी voucher के बाद उसी प्रकार का अगले नंबर का वाउचर बनाने के लिए, उस पर जाक का डुप्लिकेट बनाने के लिए उस वाउचर पर जाकर और टू प्रेस करें किसी निश्यत वाउचर नंबर के स्थान पर उसी नंबर का उसी टाइप का नया वाउचर बनाने के लिए यानि इंसर्ट वाउचर के लिए उस वाउचर पर जाकर और आई प्रेस करें किसी वाउचर को D सेलेक्ट करने के लिए पुना उस पर जाकर सपेस बार प्रेस करें और यदि आप कने बहुत से वाउचर स wilt किये हुए हैं तो उन्हें两लश करने के लिए स्केपव की प्रेस करें दिखाई पढ़ रहे सभी vouchers को एक साथ सिलेक करने के लिए control और space bar प्रेस करें Selected vouchers को एक साथ deselect करने के लिए फिर से control और space bar प्रेस करें या skip की प्रेस करें कुछ shortcuts इसे भी हैं जो हमने आपको डे बुक में नहीं बताये थे वो यहां बता रहे हैं त्यान रखें यह लेजर की तरह ही डे बुक में भी समान रूप से उप्योगी हैं सेल्स एकाउंट में आप तीन तरह के वाउचर्स देख रहे हैं एक कैश दूसरा बैंक और तीसरे टाइप के वाउचर्स हैं हमारे कस्टमर्स के नाम की अब यदि हम इन में से किसी एकी तरह के वाउचर्स देखना चाहते हैं तो बागी वाउचर्स यहां से हटाना होंगे जिस वाउचर को हटाना चाहते हैं उस पर जाकर उसे रिमूव करने के लिए कंट्रल और आर्स प्रेस करें ऐसे करते ही वो वाउचर स्क्रीन से हट जाएगा त्यान रखें यह वाउचर डिलीट नहीं हुआ है सिर्फ हाइड हो गया है यानि अभी यह चुप गया है इसी तरह हम दूसरे वाउचर भी हाइड कर देंगे देखिए अब यहां सिर्फ कैश के वाउचर से दिखाई पड़ रहे हैं और नीचे यहां उनकी टोटल भी दिखाई पड़ रही है अब यदि आप हाइड किये गए वाउचर को एक-एक करके वापस लाना चाहते हैं तो कंट्रोल और यू प्रेस करके ला सकते हैं और यदि आप सभी हाइड किये गए वाउचर को एक साथ वापस लाना चाहते हैं तो आल्टर और यू कीश को प्रेस करें इसके पहले डे बुक वाली वीडियो में हम आपको एड वाउचर का उप्योग बता चुके हैं वो यहां भी काफी काम आता है जैसे हमारा कस्टमर बालाजी ट्रेडर्स आया और उसने पूछा कि मुझे कितना रुप्या आपको देना है अब यदि हम चाहें तो एफ और प उसमें हमें कुछ काम करना बाकी है तो हम गोटू में जाकर लेजर वाउचर के द्वारा बालाजी ट्रेडर्स का लेजर उपन कर लेते हैं लेजर उपन करने के बाद वर्ष के प्राड़म से लेकर हमने जहां तक ट्रांसिक्शन्स रिकॉड किये हैं उस तारीख तक के पी फिर बैलेंस देखकर हमने कस्टमर से कहा कि पांच लाक रुपए लेना है उसने कहा ये नकद रुपए लो और रसीद बना दो तो चलिए हम यहीं पर रसीद बना देते हैं उसके लिए पहले और और एक इस को प्रेस करेंगे Accounting Voucher Creation स्क्रीन आ रही है Receipt Voucher के लिए F6 प्रेस करें F2 प्रेस करके आज की Date डाल दें CR में Party Name सिलग करें असा करते ही Current Balance में हमें कस्टमर से जो अमांट लेना है वो दिखाई पढ़ रहा है amount डाले amount डालकर जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं देखिए पहले जो balance दिखाई पड़ रहा था वो अब change हो गया है DR में हम cash select कर रहे हैं अब narration डाले और accept करने अभी हमने जो transaction record किया है अगर वो पार्टी के leisure में दिखाई पड़ रहा हो तो ठेक और यदि दिखाई नहीं पड़ रहा हो तो leisure का period चेंज करके आखिरे transaction तक का period select कर ले ऐसा करते ही हमने जो receipt voucher बनाया होगा वो दिखाई पड़ने लगेगा उस पर जाकर enter press करें यह दिखिए हमने जो voucher बनाया था वो दिखाई पड़ रहा है अब यदि आपको customer को receipt का print देना हैं तो वो print option की सहयता से निकाल सकते हैं इसी तरह मान लेजिए अब हम rent account में यह देखना चाहते हैं कि हमने अपने office का rent कब तक का दिया हुआ है और उसके साथ ही हम अगले माहा के rent की entry भी करना चाहते हैं तो इसके लिए पहले हम F4 प्रेस करके rent account सेलेक कर लेते हैं फिर alter और F2 प्रेस करके वर्ष के शुरुआत से लेकर आखिरी transaction तक के लिए from और 2 में जो तारीख है उसे space पर और enter प्रेस करके तारीख हटा देंगे अब आखिरी voucher पर जाकर alter और 2 प्रेस करेंगे इसे ये होगा कि हमारे आखिरी voucher के duplicate आजाएगी जिससे हमें 2 लाग होंगे पहला यहां हमने जो आखिरी रेंट दिया है वो दिखाई पड़ रहा है और दूसरा हमें duplicate voucher मिल गया है जिसमें हम जरूरी changes करके नया voucher बना लेंगे यह हमने जरूरी changes कर दिये हैं अब इसे accept कर लेते हैं इसे तिरह हम लेजर पर रहते हुए किसी भी voucher का duplicate बना कर उसका उपयोग कर सकते हैं और अपना समय बचा सकते हैं यहाँ पर हम आपको यादेला दें कि हमने sales account का लेजर उपन किया हुआ था और हम उस पर कुछ काम करने वाले थे पर इसे बीच कुछ दूसरे काम आ गए जिने हमने बगेर sales account बंद किये go to की सहायता से दूसरे लेजर उपन करके कर लिया है अब हम वापस escape की प्रेस करके sales account पर चलते हैं और उसमें जो भी काम बागी था वो कर लेते हैं जिस तरह से हमारे transaction का प्रभाव लेजर पर पड़ता है उसी तरह जब हम sales, purchase, sales return या purchase return के transaction stock items यानि inventory के साथ vouchers में record करते हैं तो उनका प्रभाव लेजर के साथ साथ stock items यानि inventory पर भी पड़ता है और इस प्रभाव को हम inventory books के अंतरगत stock items समरी में देख सकते हैं हम inventory से संबंधे दो वीडियो बना रहे हैं जिसमें से ये पहली वीडियो है यदि आप stock items के साथ transactions record करते हैं तो ये दोनों वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है इन्हें ज़रूर देखें Stock items की report के द्वारा हमने अपनी company में जितनी भी stock items बनाए हैं उनमें से किसी भी stock item की पूरी जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं जैसे की stock items का opening balance क्या था किस से कितना माल खरीदा किस भाव में खरीदा किस को कितना माल बेचा किस भाव में बेचा अभी हमारे पास कितना माल शेश है इत्यादी तो आईए शिरू करते हैं आज का अध्याए अभी हम Gateway of Tally पर हैं यहां से हमें Reports के अंतरगत Display More Reports पर जाना होगा उसके लिए D-Press करेंगे अब Inventory Books के लिए I-Press करेंगे अब Stock Items के लिए फिर से I-Press करेंगे देखें यहां पर एक List दिखाई पड़ रही है जिसमें हमने जितने भी Stock Items बनाए हैं उन सभी के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जिस Stock Items के डिटिल्स चाहते हैं उसके नाम का पहला अक्षर टाइप करें जैसे हमने Onida TV 20 Inches के लिए O टाइप किया ऐसा करते ही इस अक्षर से शुरू होने वाले जितने भी नाम होंगे वो सभी हाईलाइट हो जाएंगे अब अब या Down Arrow की से उस पर जाकर एंटरप्रेस करें एंटरप्रेस करते ही Stock Item मंतली समरी की स्क्रीन आ गई है इसमें सबसे उपर के और आप Stock Items का नाम और Report का पीरियट देख सकते हैं यदि पीरियट चेंज करना हो तो F2 की सहता से कर सकते हैं Particular में सबसे उपर Opening Balance है यदि हमने Stock Item Create करते समय कोई Opening Balance डाला होगा या पिछले साल का कोई Opening Balance होगा तो यहाँ पर उसकी Quantity और Value दिखाई पड़ेगी और इसके बाद महिनों के हिसाब से पूरे Financial Year की Report दिखाई पड़ रही है आप जिस मा की Report देखना चाहते हैं उस पर जाकर Enter Press करें देखे हमने जिस मा को चुना उस मा की पूरे Report आ रही है यदि आप किसी अन्य Period की Day-Wise Report देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके वो Period टाइप करना होगा जैसे यहाँ हम F2 प्रेस करके 1 मई से 31 अक्टोबर टाइप कर रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा Select किये गए Period की Report आ गई है हमेशा ये खास बात ध्यान रखें जब भी आपको ए रिपोर्ट ओपन करें सबसे पहले उसकी तारीख या Period अवश्य चेक करें यहाँ भी Particulars में सबसे उपर Opening Balance है उसके बाद Party का नाम या Cash या Bank यानि जिस भी माध्यम से Transactions हुए हैं उसका नाम दिखाई पड़ रहा है उसके बाद Voucher का Type है और फिर Voucher Number है इसके बाद हमने जो भी माल खरीदा वो Inward वाले कॉलम में है जो भी माल बेचा है वो Outward वाले कॉलम में है और हमारे पास जो माल बचा है यानि कि जो Closing Stock है वो Closing Balance वाले कॉलम में दिखाई दे रहा है और ये सब Details Quantity और Value के साथ है यहाँ पर किसी भी Stock Item के Closing Balance से आशे होता है Opening Balance प्लस Purchase माइनस Cell is equal to Closing Balance जैसे हाँ Quantity में Opening Balance 10 है प्लस Total Purchase है 7 दोनों का जोड हुआ सत्रह इसमें से Total Cell 6 को घटा देंगे तो Closing Balance आ गया 11 यदि आप इन सभी की Item Wise Details देखना चाहते हैं तो Alter और F5 प्रेस करें और यदि किसी Voucher को Open करके देखना चाहते हैं तो उस पर जाकर Enter Press करें देखें हमने इस Voucher से जो माल बेचा था उसकी Details दिखाई पड़ रही है यदि आप इसमें कुछ Alteration करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं इसके बारे में हमने Day Book के Part 3 में विस्तार से समझाया है अब यदि आप किसी दूसरे Stock Item की Details देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके उस Stock Item को Select करें ये देखें सिलेक किये गए आइटम की पूरी Detail दिखाई दे रही है यहां आप देख सकते हैं हमने जो Purchase Return की थी जिसके लिए हमने Debit Note Voucher बनाया था वो Inwards में Minus के निशान के साथ दिखाई पड़ रही है Minus में वो इसलिए दिखाई पड़ रही है क्योंकि जब हम Purchase Return करते हैं यानि खरीदा हुआ माल वापस करते हैं तो वो Purchase में से कम होता है से कम करने के लिए उसके आगे Minus का निशान लगा होता है इसी तरह जब कस्टमर ने जो हमें Sales Return की थी जिसके लिए हमने Credit Note Voucher बनाया था वो Outwards में Minus के निशान के साथ दिखाई पड़ रही है यहां हम आपसे कुछ बाते कहना चाहेंगे पहली बात इसके पहले Day Book और Leisure वाली वीडियोज में हमने आपको Transactions से संबंधी जो Shortcuts बताए थे वो सब यहां भी काम करते हैं इसलिए आप Day Book और Leisure की वीडियोज को ज़रूर देखें और यहां पर भी उन Shortcuts का उपयोग करें दूसरी बात राइट बटन बार में जितनी भी Shortcuts कीज दी हुई हैं उन सभी का उपयोग करके उनके Results को समझने का प्रयाज जरूर करें यह सभी आपको भविश में बहुत काम आएंगी तीसरी बात यहां आप F12 प्रेस करके Configuration Menu में जितने भी Options दिखाई पड़ रहे हैं उन्हें अच्छे से समझने के लिए एक-एक Option को Yes और No करके उनके Effects ज़रूर देखें यदि आप Tally में कुछ काम कर रहे हैं और इस बीच उस काम को बंद किये बगएर किसी Stock Item की Report देखना चाहते हैं तो उसके लिए Go To पर माउस से क्लिक करें और यहां दिखाई पड़ रहे Show More पर जाकर Enter Press करें फिर टाइप करें Stock ऐसा करते ही एक List आजाएगी जिसमें Stock Item मंतली समरी दिखाई पड़ेगी उस पर जाकर Enter Press करें अब जिस Stock Item के Report देखना चाहते हों उस पर जाकर Enter Press करें आज हम जो Report समझाने जा रहे हैं यह हमें Tally में तीन जगर मिलती है पहला तो Gateway of Tally पर Report के अंतरगरत आप Stock समरी देख सकते हैं दूसरा Display More Reports के लिए D प्रेस करें अब Inventory Books के लिए I प्रेस करें यह देखिए यहाँ पर यह Stock Group समरी के नाम से है और तीसरा Go To के लिए Alter और G प्रेस करें देखिए यहाँ पर भी Stock समरी दिखाई पड़ रही है हम Stock समरी के लिए S प्रेस कर रहे हैं देखिए यहाँ पर Stock समरी आ गई है इसमें राइट साइड में सबसे उपर कंपनी का नाम दिखाई दे रहा है और उसके नीचे पीरियर दिखाई पड़ रहा है इसके बाद Particular में हमारी कंपनी में जितने भी Primary यानि मुख्य Stock Groups बने हैं उन सभी के नाम दिखाई पड़ रहे हैं और Left Side में उन सभी Stock Groups या उनके Sub Groups में जितने भी Stock items बने हुए हैं उनके Total Closing Balance की Quantity, Rate और Value दिखाई पड़ रही है इस रिपोर्ट से हमें आसानी से ये पता चल रहा है कि अभी हमारे पास किस तरह के कितने प्रोड़क्ट्स हैं जैसे अभी हमारे पास कुल 5 ACs, 5 Laptops, 46 TVs और 3 Washing Machines हैं अब यदि आप ये देखना चाहते हैं कि इन Groups के अंतरगत कौन कौन से Sub Groups हैं ये ये भी कह सकते हैं कि कौन सी कंपनी के कितने कितने प्रोड़क्ट्स हैं तो यहाँ Arrow के निशान पर क्लिक करें अब डिटेल पर क्लिक करें या फिर Alter और F5 प्रेस करें ये देखिए सभी प्रोड़क्ट्स की Group और Sub Group की समरी आ रही है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास कौन कौन सी कंपनी के कितने कितने टीवी हैं और सभी मिलाकर कुल कितने टीवी हैं ये सब यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है यदि आप सभी Stock Groups में बने हुए Stock Items एक साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ Stock Item Wise पर प्लिक करें या F5 प्रेस करें देखिए ऐसा करते ही सभी Stock Items के नाम और उनके Closing Balance दिखाई पड़ रहे हैं हम वापस F5 प्रेस करके पहले वाली स्थिति में आ जाते हैं अब यदि आप सभी Main Groups, Sub Groups और Stock Items को डीटेल के साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए F12 प्रेस करके कुछ Configuration करना होगा हम F12 प्रेस कर रहे हैं Configuration Menu में अनिक Options दिखाई पड़ रहे हैं इनी ध्यान से पढ़ें और उसके बाद अच्छे से सीखने समझने के लिए इन Options में से एक एक को Yes या No करके और जिन Options में सब Options हैं उनमें से भी एक एक को सेलेक करके ट्राय करना चाहिए ऐसा करने से आपको ये पता चलेगा कि कौन से Option का Report पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है चले इन में से अभी के लिए हम आपको कुछ महतुकून Options बता देते हैं यदि हम Show Opening Balance को Yes कर देते हैं तो हमें Stock Item का Opening Balance एक नए कॉलम में दिखाई देगा यदि हम Show Goods Inverts को Yes कर देते हैं तो जितना भी माल आया होगा वह Inverts नाम के नए कॉलम में दिखाई देगा यदि Show Goods Outwards को Yes कर देते हैं तो जितना भी माल गया होगा वो Outwards के नाम से एक नए कॉलम में दिखाई देगा हम इन तीनों को Yes कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं Show Stock Items with Zero Quantity or Balance इस option को हम Yes ही रहने देंगे इससे यह होगा कि ऐसे सभी Stock Items की Report भी दिखाई देगी जिनकी Quantity अभी Zero है यानि वो Stock Item हमारे Stock में नहीं होंगे तो भी वो Report में दिखाई देंगे Enterpress करते हुए आगे बढ़ेंगे यहां आप Type of Grouping देख रहे हैं इस option में दो सब options दिखाई दे रहे हैं एक है Stock Group Wise और दूसरा है Stock Item Wise यदि Stock को Group Wise देखना है तो पहला वाला option सिलेक्ट कर लें और यदि Stock को Items के अनुसार देखना है तो दूसरे वाले option को सिलेक्ट कर लें हम Stock Group Wise option को ही सिलेक्टेड रहने दे रहे हैं अगला option है Format of Report हम रिपोर्ट को विस्तरत रूप में देखना चाहते हैं इसलिए यहां पर डिटेल ही रहने देंगे इसके बाद है Expand All Levels in Detailed Format इसका मतलब है कि सभी लेवल्स को Detailed Format में Expand कर दें यानि सभी इस तर को विस्तरत रूप में दिखाएं हम इसे Yes कर रहे हैं अभी हमने जिन भी options में बदलाव किये हैं उन्हें Save करने के लिए Control के साथ A प्रेस करेंगे देखे सभी Main Groups, Sub Groups और Stock Items के साथ उनके Opening Balance, Inwards, Outwards और Closing Balance एक ही इस्थान पर दिखाई पड़ रहे हैं अब यदि आप यहां दिखाई पड़ रहे Stock Items में से किसी एक Stock Item की पूरी डिटेल्स देखना चाहते हैं जैसा कि हमने पिछली वीडियो में Stock Items के रिपोर्ट में दिखाया था तो उस Stock के नाम पर जाकर एंटर प्रेस करें देखें, Stock Item की मंतली रिपोर्ट आ रही है और यहां आप Stock Item का नाम भी देख सकते हैं यदि आप Quarterly या Daily रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F6 के सामने दिखाई दे रहे एरो के निशान पर क्लिक करें और अपने आवश्रक्ता के अनुसार Quarterly या Daily सिलेक करें यदि आप यहीं से किसी और Stock Item की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करें और जिस भी Stock Item की रिपोर्ट देखना चाहते हैं उसे सिलेक करें यह देखिए दूसरे Stock Item की रिपोर्ट आ गई है इसमें नीचे की और महिनों के हिसाब से कॉलम्स दिखाई पड़ रहे हैं जिसमें लाल कलर वाले पर्चिस के लिए और नीले कलर वाले सेल्स के लिए हैं इन्हें देखकर आप किसी भी महिने में पर्चिस और सेल्स का कमपारेजन कर सकते हैं अब यह कमपारेजन आप कैसे कर सकते हैं इस बारे में थोड़ा सा बता देते हैं आप मई महा के लिए जो दो कॉलम्स देख रहे हैं उनमें से लाल वाला बड़ा और नीला वाला लाल वाली से छोटा है इसका मतलब है कि मई के महिने में पर्चिस ज़्यादा हुई है और सेल कम देखिए जून के दोनों कॉलम्स पराबर हैं मतलब जून में पर्चिस और सेल दोनों बराबर हुई है इसी तरह से आप सभी माह का comparison कर सकते हैं यदि आप किसी माह के report देखना चाहते हैं जैसे कि हम मई माह के report देखना चाहते हैं तो उस पर जाकर enter press करेंगे यदि देखे मई महिने की report आ गई है यहाँ यदि आप देखना चाहते हैं कि हमें किसी sell bill में बेचे गए items पर कितना gross profit हुआ है तो यहाँ show profit जिसकी shortcut F7 है प्रेस करें देखिए sell bills के आगे जो माल बेचा गया है उसका लागत मुल्य उस माल पर जो gross profit हुआ है वो और उसका प्रतिशत दिखाई पढ़ रहा है आगे अब आपको दूसरा तरीका भी बता देते हैं अभी हम gateway of tally पर है display more reports के लिए d press करें अब inventory books के लिए i press करें और stock group summary के लिए s press करें यदि आप सभी primary groups की stock summary देखना चाहते हैं तो primary select करें और यदि किसी एक group की stock summary देखना चाहते हैं तो उसे select करें हम tv select कर रहे हैं अब alter और f5 प्रेस करें देखे right side में उपर हमारे दौरा select किये गए group का नाम आ रहा है और particular में सभी subgroups के नाम और उनके अंतरगेद बने stock items के नाम और उनका closing balance आ रहे हैं यदि आप जाहें तो यहां भी f12 प्रेस करके configuration कर सकते हैं अब जो अगला option हम समझाने जा रहे हैं उसकी साहता से आप किसी भी 2 या 2 से अधिक stock items का किसे भी निश्य तवधी का comparison कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको वो item सेलेक करना होगा जिससे आप दूसरे item का comparison करना चाहते हैं हम Onida TV 20 inches पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं यह देखे Onida TV 20 inches की report आ रही है अब new column के लिए alter और C पर प्रेस करेंगे यदि आप from और 2 को blank छोड़ देते हैं तो यह शुरुआत से लेकर जहां तक आपने काम किया होगा वहां तक की report आएगी और यदि आप कोई निश्य तवधी चाहते हैं तो वो from और 2 में type करें हम एक मई से 31 अगस्त type कर रहे हैं यहां हम name of item में Onida TV 20 inches ही रहने दे रहे हैं अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे देखें यहां पर पहली report by default आ रही है जिसमें company के शुरुआत से आखरी transaction की तारिख तक की report है हम keyboard के right arrow को press कर रहे हैं यह देखें दूसरी report उस period की है जो हमने select किया था और यह दोनो report Onida TV 20 inches की है अब हमें alter और c press करके दूसरा item select करना होगा यहां हम फिर से तारीख एक में से 31 अगस्त type कर रहे हैं और item में Sony TV 20 inches ले रहे हैं अब enter press करेंगे देखें हमारे बास एक report और आ गई है जो की हमारे द्वारा select किये गए period की Sony TV 20 inches की है अब हम keyboard के left और right arrow की सहायता से एक दूसरे item की खरीदी बिकरी का आपस में comparison कर सकते हैं यदे आप किसी report को खटाना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और d press करें मान लेजे यहां से हम by default वाली report हटाना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और d press करेंगे यह देखिए column delete हो गया है अब यदे आप इस comparison में एक item और लेना चाहते हैं तो alter और c press करें अब पहले की ही तरह एक नया item select करें हम LG TV 20 inches select कर रहे हैं देखिए अब हमारे पास comparison के लिए 3 items हैं यदे आप किसी column में कुछ changes करना चाहते हैं तो उस पर जाकर alter और a press करें हम Sony TV 20 inches पर जाकर alter और a press कर रहे हैं और यहां Sony TV 20 inches के स्थान पर गोद्रेज AC 1 ton select कर रहे हैं देखिए Sony TV 20 inches के स्थान पर गोद्रेज AC 1 ton की report आ गई है अब हम फिर से पहले वाली city में चलते हैं अब समझते हैं auto column option को उसके लिए alter और end press करें यहां auto column में column details में से अपनी अवशक्ता के अनुसार जो भी आप चाहें select कर सकते हैं हम समझने के लिए monthly select कर रहे हैं देखिए यहां सभी stock items की 12 माह की monthly summary आ रही है इन्हें आप keyboard पर right arrow key या left arrow key की सायता से देख सकते हैं और आपस में सभी माह का एक दूसरे से comparison कर सकते हैं कर दूसरे से comparison कर सकते हैं सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि टैली में किसी भी नई कंपनी को बनाते समय opening balance की क्या-क्या स्थितियां हो सकती हैं पहली है जब हम कोई नया व्यापार या website शुरू करते हैं तो लेजर्स बनाते समय उनका कोई opening balance नहीं होता है opening balances सिर्फ पहले से चल रहे व्यापार या website के ही होते हैं दूसरे स्थिति यदि आप manual accounting कर रहे हैं और वित्तिय वर्ष के बीच में ही टैली में accounting प्रारंप कर देते हैं तो पहले आपको manual account के सभी layers यानि जितने भी liabilities, assets, income और expenses के layers हैं उनके balance की एक सूची बनाना होगी इसी सूची को trial balance कहते हैं फिर उन सभी balance को टैली में laser बनाते समय opening balance में डालना होगा तीसरे इस्थिति यदे आप किसी वित्तिय वर्ष की समापती तक manual accounting कर रहे हैं और अगले वर्ष के आरंब से computer accounting शुरू करते हैं तो सिर्फ liabilities और assets के balance होते हैं income और expenses के कोई balance नहीं होते हैं आई ऐसे अच्छे से समझ लेते हैं जब आप किसी company की manual accounting कर रहे होते हैं और किसी वित्तिय वर्ष के समापत होने पर नए वित्तिय वर्ष से computer accounting शुरू करते हैं तो जैसा कि हमने आपको पहले manual accounting की process के बीच बताया था कि trial balance की सहयता से trading and profit and loss account बनाया जाता है और उसमें income और expenses के सभी खातों को transfer कर दिया जाता है जिसके कारण ये खाते यानि कि income और expenses के खाते समापत हो जाते हैं और यही कारण है कि वित्तिय वर्ष के अंत में जो भी balance sheet बनती है उसमें सर्फ liabilities और assets के layers के balance ही रहते हैं ये balance समापत हुए वर्ष के लिए closing balance होते हैं और इन्हें ही यानि liabilities और assets के layers के balance ही अगले साल के opening balance के रूप में टैली में नई company बनाकर laser बनाते समय opening balance में डालने होते हैं यहाँ पर हम आपको बता दें कि यदि आप अच्छे से accounting सीखना चाहते हैं तो हमारी इस video series की शुरू की 10 videos जिसमें पहली video इस series का परिचा है और उसके बाद की 9 videos जिनमें basic terminology of accounting यानि manual accounting के बारे में basic जानकारी दी गई है वो ज़रूर देखें आएए अब आगे बढ़ते हैं हमारी एक company है जिसमें हम वित्तिय वर्ष 2020-21 में 30 September 2020 तक manually हिसाब किताब रखते थे और इसी वित्तिय वर्ष के बीच में 1 October 2020 से हम अपने हिसाब को computer में tele software द्वारा maintain करना चाहते हैं इसके लिए हमने 30 September 2020 को manual accounting के सभी accounts यानि ledgers के जो भी balance है वो सब एक स्थान पर लिख लिए हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था कि इस तरह के balance जब एक स्थान पर रखे जाते हैं तो वो उस दिन का trial balance कहलाता है trial balance के नीचे ही हमने हमारे पास 30 September 2020 को जो stock है उसकी details भी दी है यह stock 30 September 2020 का closing stock कहलाएगा और इस stock की total value भी यहां हमने trial balance में लिख दी है 30 September 2020 का trial balance एक October 2020 को computer accounting के लिए opening trial balance माना जाएगा और इन सभी balances को हमें tally में company बना कर ledgers बनाते समय ओपनिंग balance के रूप में डालना होगा इसी तरह 30 September 2020 का closing stock एक October 2020 को computer accounting के लिए opening stock माना जाएगा और stock items बनाते समय सभी stock को quantity और rate सहित opening balance में डालना होगा तभी हम उस company में आगे काम कर सकेंगे आपको काम करने में सुविधा हो इसके लिए हम इस opening trial balance के सभी लेजर्स को और stock items को उनकी प्रकृती यानि nature के अनुसार groups और subgroups के साथ दिखा रहे हैं इसका PDF हम नीचे description में भी दे रहे हैं जिस पर आपको हमारे बताय अनुसार स्वर विवेक से काम करना है और उसका जो result है उसका भी हमने PDF दिया है सबसे पहले हम electronics house के नाम से company बना रहे हैं इसमें financial year beginning from में 1 अप्रेल 2020 रखेंगे और books beginning from में 1 अक्टूबर 2020 लेंगे क्योंकि हम 1 अक्टूबर से computer accounting शुरू कर रहे हैं company create होते ही company created successfully की pop-up screen आ रही है जिसमें company के features भी दिखाई दे रहे हैं चुकि अभी हमने आपको bill wise entry और GST के बारे में कुछ भी नहीं सिखाया है इसलिए इन options को no करेंगे अब इस screen को accept कर लेते हैं देखिए trial balance में lasers के नाम उनका balance और वे किस groups से संबंधित हैं ये दिखाई पड़ रहा है अभी हम दो ledgers cash और opening stock को छोड़ कर बाकि सभी ledgers opening balance डालते हुए बना रहे हैं सबसे पहले हम capital account बना रहे हैं देखिए जब हमने capital account का opening balance टाइप करके enterprise किया तो उसके आगे अपने आप credit आगया है इसका कारण ये है कि यहां under में हमने capital account group सेलेक किया है जो कि liabilities के अंतर गता आता है और ये टैली को पता है और आपको भी मालूम होना चाहिए कि liabilities और income के खातों के balance prior credit होते हैं इसी तरह assets और expenses के खातों के balance prior debit होते हैं यही कारण है कि जब आप under में group सेलेक करते हैं तो उसके अनुसार ही नीचे opening balance में debit credit अपने आप आ जाता है आप चाहे तो इन्हें बदल भी सकते हैं चलिए अब एक खास बात समझ लेते हैं देखिए उपर right side में corner पर total opening balance लिखा हुआ है जब हम किसी भी खाते में opening balance type करेंगे और enter press करेंगे तो उसका प्रभाव यहाँ दिखाई पड़ेगा जैसा कि अभी हमने capital account में opening balance डाल कर enter press किया तो वो यहाँ भी credit में दिखाई दे रहा है ध्यान रखिए हम जो भी ledger नई company में बनाते जाएंगे ध्यान रखने के लिए हमारे opening trial balance में उसका color red करते जाएंगे अब हम mobile का भी एक ledger बना लेते हैं देखिए जैसे ही हमने opening balance डाल कर enter press किया यहाँ पर अपने आप DR आ रहा है क्योंकि हमने under में fixed assets group select किया है जो कि assets के अंतरगत आता है और जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि assets के balance prior debit होते हैं देखिए जैसे हमने लेजर में opening balance डाल कर enter press किया debit balance होने के कारण यहाँ उपर total opening balance में भी वही amount debit में भी आ गया है इसी तरह हम जब भी कोई laser बनाकर opening balance डालेंगे उसका प्रभाव यहाँ दिखता रहेगा साथ ही debit और credit दोनों का difference इनके नीचे दिखता रहेगा और जब दोनों का balance बराबर हो जाएगा तो difference शून्य हो जाएगा ज्यान रखें debit credit दोनों पक्ष बराबर होने यानी difference शून्य होने पर ही हिसाब सही माना जाता है इसे तरह हमने दो लेजर्स opening stock और cash को छोड़ कर बाकी सभी लेजर्स बना लिये हैं आप भी इसी तरह opening stock और cash को छोड़ कर बाकी सभी लेजर्स single laser या multiple laser creation की सहता से बना ले चलिए अब आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप जानते ही हैं कि cash का लेजर टैली में पहले से बना हुआ होता है उसे बनाना नहीं पड़ता तो अब हम alter की सहायता से cash के लेजर में alteration करके opening balance डाल देते हैं और enter press करके आगे बढ़ते हैं देखे cash का opening balance डालने के बाद भी यहां उपर 5,34,000 का credit difference आ रहा है यहां पर हम आपको एक बात बता दें कि हम opening stock को छोड़ कर बागी सभी लेजर बना चुके हैं चलिए अब यह जो difference दिखाई पड़ रहा है इसे reports के अंतरगत trial balance पर चल कर भी देख लेते हैं trial balance को हम आगे detail में बताएंगे अभी जितना जुरूरी है उतना समझ लेते हैं trial balance देखने के लिए gateway of tally पर D key प्रेस करें फिर T प्रेस करें फिर F2 प्रेस करें अब जिस तारिक का opening balance आप देखना चाहते हैं वो तारिक डालें जैसे कि यहां हमने इस company में 1 October से काम शुरू किया है तो हम from और 2 में 1 October डाल रहे हैं alter और F5 keys को प्रेस करें अब F12 key को प्रेस करें शो ओपनिंग बैलन्स को यस कर दें क्योंकि अभी हमने जो opening balance डाले हैं हम उन्हें देखना चाहते हैं और show closing balance को no कर दें और इस window को accept कर लें देखे एक October की पूरी details आ रही हैं और इसमें भी difference in opening balances के अंतरगत वही amount दिखाई पड़ रहा है जो हमने cash का ledger alter करते समय टोटल opening balance में दिखा था इस trial balance को अच्छे से देखने के लिए यहां जिन subgroups के अंदर ledgers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं उन पर जाकर shift के साथ enter press करें यह देखिए सभी groups, subgroup और ledgers के साथ उनके opening balance भी दिखाई पड़ रहे हैं जब trial balance में इस तरह का difference आता है तो उसके कुछ कारण होते हैं जैसे हमारे पास opening trial balance में जो ledgers हैं उनमें से कोई ledger हम tally में बनाना भूल गए हैं या किसी ledger के opening balance में हमने गलत amount डाल दिया है या किसी ledger में opening balance डालने के बाद debit या credit से लेक करने में कोई गलती हो गई है या भेर हमने company में inventory के खाते यानि stock items नहीं बनाए हैं क्या बना कर उनमें balance नहीं डाला है या गलत balance डाल दिया है यदि आपके opening trial balance में इस तरह का difference आ रहा है तो आप इन steps का अनुसरन करते हुए उसे ढूण सकते हैं अभी हमारे इस difference का कारण ये है कि हमने company में inventory के खाते यानि stock items बना कर उनमें balance नहीं डाला है तो आईए हम stock items के साथ ही stock के subgroups, groups और units बना कर उनमें opening stock डाल लेते हैं हम आपको stock items, stock groups और units बनाना पहले ही सिखा चुके हैं देखिए हमने सभी stock items उनके subgroups और groups बना लिये हैं साथ ही उनका opening stock भी डाल दिया है अब इसे हम except कर लेते हैं यह देखिए, accept करते ही chart of accounts आ रहा है जिसमें सभी groups, subgroups और उनके अंतरगत बने stock items दिखाई दे रहे हैं यहां समझने की बात यह है कि opening trial balance में यह जो opening stock का amount दिख रहा है उसे हमने tally में कहीं भी नहीं डाला है क्योंकि जैसे ही हम tally में सभी stock items बनाकर उनका opening balance डालते हैं यह amount हमारे tally के trial balance में अपने आप calculate होकर आ जाता है वास्तों में यह सभी stock items के opening balance का total है चलिए वापस से opening trial balance देख लेते हैं देखिए यहां opening stock में वही amount आ गया है जो हमारे stock items का था और अब यहां कोई difference भी नहीं है मतलब हमने सभी ledgers और stock items सही ढंक से बना लिये हैं अब हम इस company में आगे काम कर सकेंगे हम आपको कुछ transactions दे रहे हैं जिनने आपको नई बनाई company में record करना है हम इस video के नीचे description में दो PDF दे रहे हैं एक PDF में वो सभी transactions हैं जो हम यहां दिखा रहे हैं और दूसरा PDF दे बुक का है पहले आप सभी transactions record करने फिर उसके बाद हम आपको आगे दे बुक के PDF का उप्योग बताएंगे यहां हम आपके सुमिधा के लिए हर transaction के बाद उस voucher का नाम भी दे रहे हैं जिसमें वो transaction record करना है transactions record करते समय उनमें narration जरूर दे क्योंकि narration से ही हमें उस transaction के बारे में जानकारी प्राप्त होती है अरूर प्राप्यों कर sack झाली का लोब है लिपक झाली का लिए ज्वार डिएा इन मैनिवल अकाउंटिंग में लेजर पोस्टिंग के बाद ट्राइल बिलेंस तयार किया जाता है जबकि टैली हमें खुद ही ट्राइल बिलेंस बना कर दे देता है आज हम आपको टैली के द्वारा बनाई जाने वाली ट्राइल बिलेंस की जानकारी दे रहे हैं पर आगे बढ़ने से पहले एक बार ट्राइल बिलेंस की परिभाशा फिर से देख लेते हैं Trial Balance, सभी accounts यानि Lager's से ग्याद किये गए debit और credit पकशों के योग के पश्चाप निकाले गए अंतर की एक सूची है. सरहल शब्दों में कह सकते हैं कि Trial Balance में आप सभी accounts यानि Lager's के Closing Balances एक साथ देख सकते हैं. यहां एक सवाल उठता है कि इसकी उप्योगिता क्या है इसके मुख्यतर दो उप्योग है पहला इसकी साहता से आपको अपनी कंपनी के सभी लेजर्स की समरी एक जगह पर प्राप्त हो जाती है जिसका अधिन करके आप कंपनी की स्थिति ग्याद कर सकते हैं और दूसरा इसी के आधार पर कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तयार किया जाता है यह हम आपको बाद वाली वीडियो में बताएंगे ट्रैल बैलेंस को अच्छे से समझनी के लिए पहले हम कुछ तयारी कर लेते हैं जैसे कि कुछ लेजर्स को खोल कर उनका ओपनिंग बैलेंस उन लेजर्स को लेकर जो ट्रांजेक्शन्स हुए हैं उनका लेजर के डेविट और क्रेडिट अमाउंट पर क्या प्रभाव लेकर हैं हम लेजर्स देखनी के लिए डी मुछिंट करेंगे अब ऐफ प्रईकर उब एल करेंगे यहां से लिजर्स का नाम सेलेक़् करें हम सबसे पहले केश सेलेक़् कर रहे हैं देखिए कैश का लेजर आ रहा है हम F2 प्रेस करके एक अप्रिल 2020 से 31 मार्च 2021 तक का पीरियट यानि पूरा फैनेशल एर से लेक कर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका उपनिंग बैलेंस 6,800, करेंट टोटल डेबिट अमाउंट 4,16,500, करेंट टोटल क्रेडिट अमाउंट 3,57,673 और क्लोजिंग बैलेंस 65,627 है हमने ये सभी चार्ट में लिख लिया है इसे तरह हमने दो और लेजर्स की डिटेल्स भी यहाँ पर लिख ली है यहाँ हमने बीच में एक कॉलम खाली रखा है इसमें ने ट्रांसेक्शन अमाउंट लिख लेते हैं Net Transaction Amount से तातपर्य है कि लेजर में जो भी Total Amount Debit और Credit हुआ है, ये उन दोनों का Difference होता है. जैसे कि यहाँ Cash के लेजर में Current Total Debit Amount 4,16,500 और Current Total Credit Amount 3,57,67 है और इन दोनों का Difference 58,827 है. ये इसका Net Transaction Amount क्या लाएगा? चलिए अब Trial Balance देख लेते हैं. उसके लिए दो तरीके हैं. पहला, Reports Heading के अंतरगर, Display More Reports पर जाएं, और यहाँ से Trial Balance को सेलेक करें. दूसरा तरीका है, Go To पर जाएं. देखिए, यहाँ भी Trial Balance दिखाई पड़ रहा है. इसका उपयोग खास तरपे हम तब करते हैं, जब हम Tally में कोई दूसरा काम कर रहे हैं, और उसी बीच हमें Trial Balance देखना है. तो उस काम को बंद किये बिना ही, आप यहाँ से Trial Balance देख सकते हैं. हम Escape की प्रेस करके वापस चलते हैं, अब हम Gateway of Tally पर हैं. डिस्प्ले बोर रिपोर्ट के लिए D-P्रेस करें, फिर यहाँ Trial Balance के लिए D-P्रेस करें. इसमें Right Side में Period लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है, बाइडिफॉल्ट यहाँ वर्ष के प्रारंब होने की तारीक से, जिस तारीक में आपने Company में आखिरी Transaction Record किया होता है, वो तारीक आती है. F2 की प्रेस करके आप अपनी जरूरत के अनुसार Period बिदल सकते हैं. ध्यान रखें, आप जब भी कोई Report देखें, सबसे पहले उसका Period ज़रूर चेक कर लें. Particulars में सभी मुख्य Groups के नाम आ रहे हैं, और Right Side में उन सभी Groups के Debit या Credit, जो भी Closing Balances हैं, वो दिखाई पड़ रहे हैं. इस Report को Detail में देखने के लिए Alter और F5 की प्रेस करें, ये Detailed Report आ रही है. पर इस Report में हमें सब Groups के अंतरगत बने Legers नहीं दिखाई दे रहे हैं, जै Cash in Hand और Bank Accounts. यदि आप इनकी Details भी देखना चाहते हैं, तो उन Groups के नाम पर जाकर Shift और Enter प्रेस करें. देखिए, ऐसा करते ही हमारे सब Groups के अंदर जो भी Legers बने हुए थे, उनके नाम और Closing Balance दिखाई देने लगे हैं. Trial Balance का एक बड़ा फाइदा ये भी है, कि हमें एक ये इस्थान पर एक साथ ये भी मालूम पढ़ जाता है, कि हमें किस Supplier को कितना देना हैं, और किस Customer से कितना लेना हैं. यहाँ पर एक बात ध्यान रखें, जिन Legers का Balance जीरो होता है, उनके नाम Trial Balance में दिखाई नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि नाम से ही सपष्ट है Trial Balance. जब Balance है नहीं है, तो यहाँ पर नाम क्यों दिखाई देगा बला? चलिए आगे बढ़ते हैं और एक और खास बात समझ लेते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया था कि Trial Balance में Legers के जो Closing Balances होते हैं, वो दिखाई पढ़ते हैं, और यह बात हमने जो तीन Legers की समरी तयार की है, उसके Closing Balances को देखकर आप समझ सकते हैं, इससे आपको सपष्ट ह हो ही गया होगा कि Trial Balance सभी Legers के Closing Balance की एक समरी है, यहां हम आपको Manual Accounting में हमने जो Trial Balance बना कर बताया था, वो भी दिखा देते हैं, देखे, दोनों में Presentation का थोड़ा फरक है, बाकि सब एक जिसा है, अब यदे आप बगैर ग्रुप्स के सिर्फ सभी Legers देखना चाहते हैं, तो F5 की प्रेस करें, यह देखे, ऐसा करते ही हमारी वो सभी Legers जिनने Closing Balance है दिखाई पड़ रहे हैं, फिर से पहले वाली इस्तिति में आने के लिए एक बाद फिर F5 की प्रेस करें, अब यदि आप Trial Balance में दिखाई पड़ रहे किसी Leger की मंतली समरी देखना चाहते हैं, तो उस Leger पर जाकर, एंटर प्रेस करें, इसके बारे में हम डिटेल में आपको Leger Reports में पहले ही बता चुके हैं, हम स्केप की प्रेस करके वापस Trial Balance पर चलते हैं, चलिए अब पात करते हैं Tally की, Tally हमें Trial Balance में सिर्फ Closing Balances देखने की ही सुविधा नहीं देता, बलकि अन्य कई Details भी हमें इस Report से मिलती हैं, आईए दिखते हैं कैसे, उसके लिए हम F12 प्रेस करके Configuration पर चलते हैं, यहां एक एक Option के नाम को ध्यान से पढ़ें, Show Opening Balance को Yes करें, इससे हमें 4 Opening Balance दिखाई पढ़ेंगे, जो हमने Company में Legions बनाते समय डाले थे, इसके बाद Show Transactions से तातपरे ये हैं कि हमने जो Transactions रिकॉर्ड किये हैं, उनका जो भी Total Debit और Credit Amount है वो दिखाई पढ़े, हम इसे Yes कर रहे हैं, Net Transactions Only अभी 9 हैं, इसे हम 9 ही रहने दे रहे हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ Type of Grouping में GroupWise ही रहने दें, और Format of Report में Detailed ही रहने दें, अब Expand All Levels in Detailed Format को Yes कर दें, इससे हमें सभी इस तर तक की Report डीटेल में प्राप्त होगी, और अब इस Window को Accept कर लेते हैं, यह देखिए, पहले यहाँ सभी Legers के सिर्फ Closing Balance ही आ रहे थे, और अब यहाँ Opening Balance, जो Transactions हुए हैं, उनके Debit और Credit Amount, और अंत में सभी के Closing Balance भी दिखाई पड़ रहे हैं, यहाँ पर हम आपको यादेला दें कि यह वही Opening Balance हैं, जो हमने Legers बनाते समय डाले थे, और इसी तरह हमने उस Company में जो Transactions Record किये थे, उनी के Debit और Credit Amount हैं, यह देखिए, हमने जो 3 Legers की समरी बनाई थी, यह उसी तरह की सभी Legers की समरी हैं, इस तरह आप Trial Balance की साहता से एक ही जगर पर सभी Legers की समरी प्राप्त करके उनका अध्यन करके अपनी Company की स्थिती को अच्छे से समझ सकते हैं, अब यदि आप Transactions के अलग-अलग Debit और Credit Amount की जगर सिर्फ Net Transaction Amount देखना चाहते हैं, तो F12 प्रेस करके Net Transactions Only को Yes करके इस Window को Accept कर लें, देखें यहां Transactions के Debit और Credit Amount की जगर सिर्फ Net Transactions Amount है दिखाई पड़ रहा है, चलिए इसको भी हमने जो तीन Legers की समरी बनाई थी उससे मिला लेते हैं, Configuration में किस Option का क्या प्रभाव पड़ता है, इसे अच्छे से समझनी के लिए आप एकेक Option को Yes और No करके और जिन Options में सब Options हैं, उनमें से भी हर Option को Select करके ज़रूर ट्राइ करें, तभी आप उनके सही उप्योग समझ पाएंगे। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हम एक PDF दे रहे हैं, यदि आपने इस वीडियो के पहले वाली दो वीडियो के आधार पर Company बना कर उसमें काम किया हो, तो आप तैली में अपने Trial Balance को Open करके, हमारे दिये गए Trial Balance के PDF से निला लें। ऐसा करने से यदि आपने Ledgers या उनके Groups बनाने में कोई भूल की होगी, तो आपको पता चल जाएगा और आप उसे ठीक कर सकेंगे। जब हम किसी भी Profession में होते हैं या कोई Business करते हैं, तो उसका उद्देश्य होता है मुनाफ़ा यानि लाब कमाना, और इसी उद्देश्य से हिसाब किताब भी रखा जाता है। हिसाब किताब रखने से ही हमें पता चलता है कि व्यापार या व्यवसाय में Profit हो रहा है या Loss. आपको याद होगा कि हमने Manual Accounting समझाते समय, Trial Balance और Trading and Profit and Loss Account वाली आठवी और नौवी वीडियो में बताया था, कि सभी अकाउंट्स को उनकी प्रकृति के हिसाब से Liabilities, Assets, Income और Expenses में बाटा जाता है, और वर्ष समापती पर व्यवसाय में Profit हुआ या Loss ये निकालने के लिए हमें Trial Balance में से Income और Expenses से समबंधित हमारे जितने भी अकाउंट्स हैं, उनके Balances Trading and Profit and Loss Account में ट्रांसफर करना होते हैं, पर जैसा कि हमने आपको बताया था, हमें Tally Prime में इस तरह का कोई काम नहीं करना होता है, Tally Prime हमें स्वयम ही Profit and Loss Account बना कर दे देता है, हमने आपको ये भी बताया था कि Manual Accounting में Trading Account और Profit and Loss Account दो अलग-अलग accounts होते हैं, जबकि Tally इन दोनों को एक साथ इकठा दिखाता है, और Tally में इसका नाम सिर्फ Profit and Loss Account है, तो चल आगे बढ़ते हैं और Tally Prime में Profit and Loss Account के बारे में समझ लेते हैं, Tally में इसे देखने के दो तरीके हैं, पहला अभी हम Gateway of Tally पर हैं, यहाँ आप Reports के अंतरगत Profit and Loss Account देख रहे हैं, और दूसरा यदि आप Tally में काम कर रहे हैं और उसे बंद किये बगर Profit and Loss Account देखना चा हम Profit and Loss Account के लिए P Press कर रहे हैं, सबसे पहले ध्यान रखें, आप जब भी कोई Report ओपन करें, उसका Period जरूर चेक करें, देखें यहाँ पर हमारे Financial Year के प्रारंप की तारीक से लेकर, जिस तारीक में हमने आखिरी Transactions Record किये हैं, जो की 31 March है, वहाँ तक का Period दिखाई दे रहा है वैसे तो Profit and Loss Account प्राया Financial Year के प्रारंप यानि एक अप्रेल से वर्ष के अंत यानि 31 March तक के लिए बनाया जाता है, पर टेली हमें सुविधा देता है कि हम F2 प्रेस करके किसी भी Period का Profit and Loss Account देख सकते हैं यहां हमें पूरे Financial Year का Period ही चाहिए था, जो की पहले से ही आ रहा है देखिए इसमें पूरे वर्ष की GroupWise Report आ रही है Alt और F5 प्रेस करके हम इसे Detailed कर लेते हैं देखिए ऐसा करते ही हमारे Groups के अंदर जो भी Legions बने हुए थे, वो दिखाई पड़ रहे हैं नीचे की और हमारे द्वारा सेलेक किये गए Period का Net Profit आ रहा है टेली के इस Report को अच्छे से समझने के लिए हम इसे Manual Accounting की तरह ही Trading Account और Profit and Loss Account के रूप में देखना चाहते हैं तो उसके लिए F12 प्रेस करके यहां Configuration में Show Gross Profit Option को Yes कर रहे हैं और इस Window को Accept कर रहे हैं देखिए ऐसा करते ही अब यह Account दो भाग में दिखाई पड़ रहा है Trading Account और Profit and Loss Account आईए अब देखते हैं कि यह दोनों खाते क्या हैं और इन दोनों खातों में से किस खाते में Income और Expenses से संबंधित कौन से Accounts Transfer किये जाते हैं और उसे हमें क्या पता चलता है व्यापार खाता यानि Trading Account वो खाता है जो व्यापार के सकल लाब यानि Gross Profit या सकल हानी यानि Gross Loss को मालूम करने के लिए बनाया जाता है इस खाते में व्यापार में हुई खरीद, विक्री, प्रारंबिक स्टॉक, अंतिम स्टॉक और सभी प्रत्यक्ष व्याए शामिल किये जाते हैं जैसा कि आप यहाँ देख भी रहे हैं इसमें यदि Credit Side का Total Debit Side के Total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा Gross Profit कहलाता है और यदि Debit Side का Total Credit Side के Total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा Gross Loss कहलाता है देखिए यहाँ Credit Side का Total Debit Side के Total से अधिक है मतलब यहाँ हमें Gross Profit हुआ है यह जो Gross Profit या Gross Loss हमें Trading Account से प्राप्त होता है आगे उसे profit and loss account में ले जाया जाता है इसे समझ लेते हैं देखिए यहाँ पर credit side की total 20,62,000 है और debit side की total 19,66,103 है और इन दोनों का difference 94,897 है अब या तो आप इस difference को सीधे नीचे लिखकर काम करें या फिर accounting के principle के हिसाब से यहाँ difference लिखकर दोनों पक्षों को बराबर कर ले और फिर इस difference यानि gross profit को opposite side में लिखकर यहाँ पर आगे काम करें चलिए अब हम profit and loss account पर काम कर लेते हैं पर उससे पहले हमें इसकी परिभाशा समझनी होगी व्यापार खाता बनाने के पाद लाभानी खाता बनाया जाता है और इससे व्यापार के शुद्ध लाभ या शुद्ध हानी को निकाला जाता है इसमें व्यापार खाते में हमने जो income और expenses के अकाउंट ले लिये हैं उनको छोड़कर शेश सभी खाते लिये जाते हैं यानी indirect income और indirect expenses के सभी खाते इसमें लिये जाते हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख भी रहे हैं इसमें यदि credit side का total debit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा net profit कहलाता है और यदि इसके स्थान पर debit side का total credit side के total से अधिक होता है तो उसका मतलब होता है कि हमें net loss हुआ है देखें यहां credit side का total debit side के total से अधिक है इसका मतलब यहां हमें net profit हुआ है यहां हम Gross Profit, Gross Loss, Net Profit और Net Loss को सरल तरीके से समझ लेते हैं माल लीजे हमारा लकडी के दर्वाजे बनाने का एक कारखाना है जिसमें हम एक दर्वाजा बनाने का कच्चा माल यानि लकडी 2000 रुपए में खरीदते हैं उस लकडी को सप्लाइर से खरीद कर हमारे कारखाने तक लाने में रिक्षा भाड़ा 200 रुपए और फिर लकडी से दर्वाजा बनाने के लिए 1000 रुपए मजदूरी देते हैं इस तरह से बेचने लायक दर्वाजा बनाने में हमें कुल 3200 रुपए की लागत आई अब इस दर्वाजे को हमने 5000 रुपए में बेच दिया तो विक्रे मूले में से लागत कम करने पर जो लाब होता है उसे ग्रॉस प्रॉफिट यानि सकल लाब कहते हैं जो कि यहाँ पर 1800 रुपए है इसके विप्रीट जब हमारी लागत 6000 होती और हम उसे बेचते 5000 रुपए में तो हमें 1000 रुपए का जो नुकसान होता उसे ग्रॉस लास यानि सकल हानी कहते अमाली जे हमने दर्वाजा तो 5000 रुपए में बेच दिया पर वो किसी एजन्ट के माध्यम से बेचा जिसके लिए हमें उस एजन्ट को कमीशन के 500 रुपए देना होंगे अब नेट प्रॉफिट निकालने के लिए हमें ग्रॉस प्रॉफिट 1800 रुपए में से माल बेचने पर जो भी खर्च हुए होंगे जैसे यहां कमीशन हमने 500 रुपए दिया है तो ये कम करना होगा इस प्रकार 1800 रुपए में से 500 रुपए कम करने पर हमारे पास बचे 1300 रुपए ये हमारा नेट प्रॉफिट यानि शुद्धलाब कहलाएगा पर मान लेजिए हमें ग्रॉफिट तो 1800 रुपए का हुआ पर हमने दर्वाजा बेचने के लिए 2000 रुपए का मिशन दे दिया तो हमें जो 200 रुपए का नुकसान हुआ है वो हमारा नेट लॉज यानि शुद्धानी कहलाएगा चलिए अब वापस टैली पर चलते हैं और कॉन्फिगरेशन स्क्रीन को एक्सेप्ट कर लें यह देखिए ऐसा करते ही सेल्स लेजर के आधार पर सभी लेजर का परसिंटेज भी आ रहा है यदि आप इसका व्यू बदलना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें और यहां दिखाई पड़ रहे शो वर्टिकल प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट को यस करके इस विंडो को एक्सेप्ट कर लें देखिए प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट वर्टिकल फॉर्मिट में आ गया है वापस होरिजोंटल फॉर्मिट के लिए F12 प्रेस करें अब शो वर्टिकल प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट को नो करें और शो ग्रॉस प्रॉफिट को यस करके इस विंडो को एक्सेप्ट कर लें यह देखिए हम वापस से पहले वाली स्थिति में आ गए हैं इस तरह से अभी जो भी हमने बताया उसका सारांश यह है कि ट्रायल बैलेंस से इंकम और एक्सपेंसिस की सभी खाते प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट में आ जाते हैं और profit and loss account से हमें जो profit या loss प्राप्त होता है, उसे capital account में transfer कर दिया जाता है, जो कि हम आपको balance sheet वाली अगली वीडियो में बताएंगे. तो इस तरह हमारा profit and loss account बनाने का उद्देश पूरा हो जाता है. अब यदि आप ये देखना चाहते हैं कि किस माह में कितना profit या loss हुआ है, तो उसके लिए alter और end प्रेस करें, और column details में से monthly select करें. ये देखें पूरे 12 महीनों की अलग-अलग report आ रही है, चूँकि हमने एक October से काम प्षुरू किया था, इसलिए हम October महा से report देख रहे हैं. देखें यहां हर माह में उससे संबंदित सभी ledgers की details आ रही हैं, और जैसा कि आप देख रहे हैं, इस माह हमें 4780 रुपए profit हुआ है. अब हम alter और end प्रेस करके yearly सेलेक्ट कर रहे हैं. इस वीडियो में हमने profit and loss अकाउंट को बहुत ही सरल तरीके से समझा दिया है. अब हम end में आपको तीन महत्वपुन बात और बता देते हैं. पहली, अभी हमने tally में जो profit and loss अकाउंट देखा, उसमें income और expenses के कुछ ही ledgers दिखाई पड़ रहे हैं. पर जब आप वाकई में काम करते हैं, तो यहां income और expenses के और भी कई ledgers हो सकते हैं. जैसे कि rent income, interest income, depreciation, traveling expenses, convince expenses, telephone expenses, इत्यादी. दूसरी बात यह, कि वाकई में काम करते समय, profit and loss अकाउंट बनाने के पहले, कई सारी adjustment entries करना होती हैं, जिसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं. मान लिजे हमने 1 December 2020 को अपनी motorcycle का बीमा करवाया. अब जो बीमा करवाया गया, वो तो एक वर्ष यानी 1 December 2020 से लेके, अगले वर्ष 30 November 2021 तक के लिए है. जबकि हम जो profit and loss अकाउंट बनाएंगे, उसमें हमें 31 March 2021 तक के ही खर्च लेने हैं. क्योंकि हमारा financial year 31 March को समाप्थ होता है, तो इसके लिए हमें इस बीमा प्रीमियम के दो टुकडे करना होंगे. पहला 1 December 2020 से 31 March 2021 तक और दूसरा 1 April 2021 से 30 November 2021 तक. अब पहले टुकडे को हम इस वर्ष का खर्च मानेंगे और दूसरे टुकडे का प्रोवीजन करके उसे अगले वर्ष में ले जाएंगे. इस तरह की कई adjustment entries होती है, जिसके बारे में हम एक अलग वीडियो में बताएंगे. तीसरी बात ये कि कई बार आप देखेंगे कि कई स्थान पर टैली में profit and loss अकाउंट की जगर income and expenses अकाउंट लिखा होता है. आईए इसे समझ लेते हैं. कई लोग अपना salary और unincome का हिसाब टैली में रखते हैं. या जो service provider का काम करते हैं, यानि जिने inventory यानि stock maintain की जरूरत नहीं होती, वे इसका नाम बदल लेते हैं. कैसे बदल लेते हैं? आईए, देख लेते हैं. अभी हम gateway of टैली पर हैं. Master के अंतरगरत alter के लिए A press करें. यहाँ ledger select करें. List of ledgers में से profit and loss account select करें. लेजर alteration screen आ रही है. यहाँ नीचे use income and expenses account को yes करके इस screen को accept कर लें. skip की प्रेस करके बाहर आ जाएं. देखिए यहाँ profit and loss account का नाम बदल कर income and expenses account हो गया है. चूँकि हम stock maintain करते हैं, हम वापस अभी बताई प्रक्रिया दोहरा कर इसका नाम वापस profit and loss account कर लेते हैं. यहाँ हमने profit and loss account ओपन कर लिया है. देखिए इसमें हमें जो net profit प्राप्थ हुआ है, पहले उसे capital account में transfer करना होगा. इसके बाद ही हम balance sheet पर काम कर सकेंगे. ध्यान रखें जब profit होता है तो उसे capital में जोड़ा जाता है जिससे capital बढ़ती है. नेट profit को capital में जोड़ने के लिए capital account को credit करते हैं और profit and loss account को debit करते हैं. और जब loss होता है तो net loss को capital में से कम किया जाता है जिससे capital कम होती है. उसके लिए capital account को debit करते हैं और profit and loss account को credit करते हैं. चलिए हम net profit को capital account में transfer करने के entry कर लेते हैं voucher के लिए V press करें ध्यान रखें ये entry journal voucher में record की जाती है उसके लिए F7 press करें यहां आपको एक बात और बता दें कि ये entry prior 31 March में ही की जाती है ये देखें date 31 March आ रही है चलिए आगे बढ़ते हैं जैसा कि अभी हमने देखा था profit हुआ है तो उसे transfer करने के लिए profit and loss account को debit करना होगा और capital account को credit करना होगा अब नीचे narration में type कर रहे हैं being net profit transfer to capital account और इस screen को accept कर लेते हैं अब हम इस transaction का प्रभाव capital account open करके देख लेते हैं देखिए 44,327 रुपे profit होने से हमारे capital account का balance बढ़कर अब 8,78,327 हो गया है जिस तरह tally हमें trial balance और profit and loss account खुदी बना कर दे देता है उसी तरह balance sheet भी tally खुदी बना कर दे देता है वैसे हम आपको manual accounting की process के बीच balance sheet के बारे में हमारी video number 10 में बता चुके हैं फिर भी जो ज़रूरी है उसे फिर से समझ लेते हैं trial balance में हमने liabilities, assets, income और expenses के सभी ledgers के closing balance देखे ते जिसमें से income और expenses के सभी ledgers के balance trading and profit and loss account में चले गए हैं और उससे हमें जो profit हुआ था उसे हमने capital account में transfer कर दिया है इस तरह से हमारे income और expenses के सभी ledgers समाप्त हो गए हैं अब हमारे पास सिर्फ assets और liabilities के खाते बचे हैं और इनी के आधार पर balance sheet बनाई जाती है चले अब आपको यह बता देते हैं कि tally prime में balance sheet कैसे देखते हैं इसके दो तरीके हैं पहला gateway of tally में आप reports के अंतरकत balance sheet देख रहे हैं और दूसरा यदि आप tally में कोई काम कर रहे हैं और balance sheet देखना चाहते हैं तो go to पर click करें देखें यहां भी balance sheet दिखाई पड़ रही है हम gateway of tally पर balance sheet के लिए b press कर रहे हैं यह देखे balance sheet आ रही है देखें इसमें उपर period दिखाई नहीं पड़ता उसके स्थान पर एक तारीक दिखाई पड़ती है वास्तव में इसका period वर्ष के प्रारंभ से जिस तारीक में हमने आखरी transactions record किये होंगे जो कि यहाँ पर 31 March 2021 है वो दिखाई पड़ रहा है ध्यान रखें जब भी कोई report open करें तो सबसे पहले उसका period ज़रूर चेक करें हम period चेक करने के लिए f2 press कर रहे हैं यह देखें यहाँ from में वर्ष प्रारंभ की तारीक 1 April 2020 आ रही है और उपर 31 March 2021 दिखाई पड़ रही है यानि पूरे वर्ष का period आ रहा है और यही period हमें चाहिए detailed balance sheet देखने के लिए alter और f5 press करें अब जिन subgroups में layers दिखाई नहीं पड़ रहे हैं यदे आप उनके detail देखना चाहते हैं तो उन पर जाकर enter press करें यह देखें इस subgroups में जितने भी layers बने हैं वो दिखाई पड़ रहे हैं skip की press करके हम वापस पहले वाली स्थिति में चलते हैं आगे बढ़ने से पहले हम एक बार balance sheet की परिभाशा भी देख लेते हैं balance sheet एक निश्यत तारीख को तयार किया जाने वाला ऐसा statement है जिसमें एक तरफ व्यवसाई की पूंजी यानि capital और liabilities को और दूसरी तरफ assets को एक निश्यत प्रारूप और क्रम में दशाया जाता है इसे prior वर्ष समाप्ति पर बनाया जाता है इसकी कुछ मुखे बाते भी समझ लेते हैं जैसे की अभी तक हम जहां भी काम कर रहे थे वहाँ debit और credit ऊपर लिखा होता था पर balance sheet में इस तरह नहीं लिखा जाता है इसमें left side में liabilities के सभी खाते और right side में assets के सभी खाते एक निश्यत क्रम में लिखे जाते हैं इस balance sheet से हमें हमारी पूरी आर्थिक इस्तिती की जानकारी प्राप्त हो रही है जैसे हमें क्या देना है क्या लेना है और नीजे के और आप profit and loss account लिखा देख रहे हैं उसके नीचे current period का profit दिखाई पढ़ रहा है और उसी के नीचे transferred भी लिखा है इसका मतलब है कि हमने profit को capital account में transfer भी कर दिया है यहां हमें कितना profit हुआ ये तो मालुम पढ़ ही रहा है साथ ही ये भी मालुम पढ़ रहा है कि इस profit के बाद वर्तमान में हमारी पूंजी बढ़कर अब कितनी है यदि आप इसे vertical format में देखना चाहते हैं तो change view पर क्लिक करें ये vertical दिखाई पढ़ रहा है एंटर प्रेस करें ये देखिए vertical format आ गया है फिर से पहले वाली इस्थिति में जाने के लिए control और edge कीज को प्रेस करें देखिए horizontal लिखा आ रहा है एंटर प्रेस करें आये अब हम आपको manual accounting के balance sheet भी बता देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि दोनों में सिर्फ presentation का थोड़ा सा फरक है अंत में हम आपको एक मुख्य बात बताना चाहेंगे कि जब हम tally पर accounting करते हैं तो tally हमारे transactions को analyze करके हमें बहुत सारी reports बना कर देता है जिन से हमें व्यापार से संबंधित विभिन जानकारी प्राप्त होती है इन्ही reports में से कुछ के बारे में एक चार्ट के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं सभी प्रकार के financial reports को हम दो भाग में बाच सकते हैं पहली final accounts reports और दूसरी management information system reports final accounts reports व्यापार या व्यवसाई की आर्थिक स्थिती बताती है इनका उप्योग कई स्थानों पर किया जाता है जैसे इनी के आधार पर हमें financial institute जैसे bank इत्यादी हमें loan देते हैं इनी के आधार पर हम income tax का return भरते हैं इसके अंतरगत तीन reports आती है trial balance, profit and loss account और balance sheet हम इन तीनों के बारे में आपको बता चुके हैं अब बात करते हैं management information system reports यानी MIS reports की इसके अंतरगत 5 reports आती है stock summary, day book, cash and bank book, purchase register and sales register तथा journal register इन में से हम आपको stock summary और day book के बारे में बता चुके हैं और बागी reports के बारे में आगे बताएंगे जैसा कि इस report के नाम से ही सपश्ट है ये management यानी व्यापार और website चलाने वालों के लिए उपयोगी होती है जैसे मालिक, manager, इत्यादी के लिए आपको याद होगा कि हमने day book में बताया था कि व्यापार का स्वामी यदि ये जानना चाहता है कि हमारे व्यापार में किसी भी निश्चित तारीक को क्या काम हुआ तो इसके लिए उसे उस तारीक के सभी vouchers खोल कर देखने की जरूरत नहीं है वो day book खोल कर शिगरत आजिये जानकारी प्राप्त कर सकता है इसी तरह स्टॉक समरी से ये पता चलता है कि कौन सा माल ज्यादा बिखता है और किस मेहने में ज्यादा बिखता है कौन सा माल कम बिखता है और इसे आधार पर ज्यादा बिखने वाला माल सही समय पर कम मुली पर एकटा खरीदा जा सकता है इसी तरह कम बिखने वाले माल का स्टॉक कम कर सकते हैं इस तरह से ये रिपोर्ट्स समय और पैसा दोनों बचाने के लिए बहुत उप्योगी है